हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद है बहुत अच्छे होंगे, मस्त होंगे। तो स्वागत है आज के सेशन में आपका। और आज के सेशन में हम डिस्कस करेंगे Bio-Chem 24 यानी second last biochem paper. Topic है इकोसिस्टम। CLC का Bio-Chem एक यूनिक कॉन्सेप्ट, NEET के लिए ब्रह्मास्त्र, जिसके थ्रू आपने अपनी बायो को पूरा रिवाइज किया और हम सेकेंड लास्ट टेस्ट में आ चुके हैं। और बच्चों आपने लाइन टू लाइन एनसीईआरटी को पढ़ा, तो ध्यान दीजिएगा अब हमारा Bio-Chem कंप्लीट हो जाएगा। कुछ बैचेज में जो सिलेबस है वो भी कंप्लीट हो जाएगा 30 अप्रैल तक, कुछ 5-7 मई तक। उसके बाद हमारा फिजिक्स इको, तो फिजिक्स इको के दौरान आप अपना फिजिक्स को रिवाइज करोगे, लेकिन भूलना मत, थोड़ा थोड़ा दोनों सब्जेक्ट को पढ़ना, ज्यादा फिजिक्स को पढ़ना है। उसके पश्चात आप साथ जानते हैं कि 15 मई से CLC आपके लिए लेकर आ रहा है DCM, daily test cum major test, यानी टॉपिक वाइज डेली टेस्ट होगा। हर संडे को NEET के अकॉर्डिंग, उसके टाइम के अकॉर्डिंग फुल सिलेबस का आपका मेजर टेस्ट होगा। उस दौरान जब आप एक डेली एक पेपर को या डेली एक चैप्टर को, एनसीईआरटी के टॉपिक को आप line to line, concept wise, diagrammatic wise आप फर्स्ट क्लास तैयार करेंगे। कोई डाउट्स होंगे आपके तो आप टीचर के पास आएंगे एक पर्टिकुलर टाइम, क्योंकि आप 4-5 घंटे जब स्टडी करके आएंगे तो Best वे में आप पूछ पाएंगे और अपने डाउट्स दूर करेंगे और अपने कॉन्फिडेंस को आप इंक्रीज करेंगे। और आप जानते हैं जब डेली टेस्ट देंगे फिर 2-4 मेजर, यानी लगभग दूसरा तीसरा मेजर होगा, तब तक 15-20 दिन गुजर जाएंगे, तो टॉपिक्स के साथ आपका कॉन्फिडेंस भी इंक्रीज होगा, आप खुश रहेंगे, मस्त रहेंगे। और उम्मीद 100% आपके पेरेंट्स को और हमको और आप पर विश्वास है कि आपका कॉन्फिडेंस इंक्रीज होगा और आप इंडिया की टॉप रैंक में अपना स्थान बना पाएंगे, क्योंकि आप CLC के साथ हैं। तो प्यारे बच्चों आइए आज के इस ऑनलाइन सेशन के अंदर हम डिस्कस करते हैं ये इकोसिस्टम का पेपर। तो देखिएगा क्वेश्चन नंबर जो आपका फर्स्ट है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट डियर क्या कहता है कि which one is correct about phosphorus cycle. Phosphorus चक्कर के बारे में कौन सा एक सही है? आप समझ सकते हैं कि बायोजियोकेमिकल साइकिल होते हैं, न्यूट्रिएंट साइकिलिंग या biogeochemical cycle. Bio it mean living, plant animal, geo it mean earth, earth crust rock है, और केमिकल मतलब एलिमेंट। तो ये जितने भी आपके अकार्बनिक खनिज हैं या फिर स्पेशली आप जानते हैं कि इनऑर्गेनिक मिनरल्स हैं, तो ये साइक्लिंग शो करते हैं, यानी सॉइल से प्लांट अपटेक करेंगे, plant biomass, then animal, then जो भी डेथ होगी उनका डिकम्पोजिशन होगा और वापस सॉइल के अंदर इनऑर्गेनिक के फॉर्म में रिलीज होंगे डिकम्पोजर के थ्रू, डिकम्पोजिशन प्रोसेस के थ्रू। तो इसमें नाइट्रोजन है, कार्बन है, ऑक्सीजन है, ये सब आपके हैं गैसियस साइकिल, क्लियर। लेकिन फॉस्फोरस, स्पेशली फॉस्फोरस और सल्फर आपके सेडिमेंट्री साइकिल हैं। फॉस्फोरस के जो रिजर्वेयर हैं, फॉस्फोरस के जो भंडारक हैं, वो होती है रॉक।
ठीक है। और NEET 2013 का एक क्वेश्चन भी है, रॉक की विदरिंग होती है तो फॉस्फेट फॉर्म में ये सोइल में रिलीज होता है विदरिंग प्रोसेस के थ्रू, और प्लांट अपटेक करते हैं फॉस्फेट के रूप में। Then plant biomass, animal biomass, ये सब आपको बताया हुआ है, क्लियर। और जब प्लांट एनिमल की डेथ होती है तो जो डेट्रिटस है, लिटर फॉल होता है, डेट्रिटस है, अपरद है, उसमें फॉस्फेट सोल्यूबल बैक्टीरिया डिकम्पोज करके वापस उसको सोइल में ले आते हैं। तो जनरली आप कहते हो कि भी जो गैसेस साइकिल होते हैं उनका रेजर्वायर जो भंडारक होता है एटमॉस्फेयर होता है जनरली, और आप जानते हैं कि जो सेडिमेंट्री साइकिल होते हैं उनके रेजर्वायर भंडारक आपका रॉक्स होती हैं। ध्यान दीजिएगा, atmospheric input of phosphorus through rainfall is much higher than carbon. Carbon की तुलना में वर्षा के द्वारा वायुमंडल में फास्फोरस प्रवेश निवेश बहुत ज्यादा होता है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट हो जाएगा क्योंकि कार्बन का ज्यादा होता है। कार्बन के जो लार्जेस्ट सिंक हैं that is ocean, 71% वहां महासागरों में घुलित अवस्था में है, तो वही एटमॉस्फेरिक CO2 को मेंटेन करते हैं, क्लियर। तो ये आपका स्टेटमेंट रॉन्ग हो जाएगा। Gaseous exchange of phosphorus between organism and environment are negligible, जीव और पर्यावरण के मध्य फास्फोरस का गैसीय विनिमय नगण्य होता है, तो ये आपका स्टेटमेंट करेक्ट है क्योंकि कार्बन का गैसियस विनिमय ज्यादा है, जैसे प्लांट CO2 form में अपटेक करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं, और जब रेस्पिरेशन करते हैं CO2 release करते हैं, तो गैसियस एक्सचेंज जो है वो कार्बन का ज्यादा है, फास्फोरस का गैसियस एक्सचेंज बहुत कम होता है, क्लियर। तो ये आपका करेक्ट है। It is gaseous cycle, नहीं भाई, जो फास्फोरस है वो सेडिमेंट्री साइकिल है, क्लियर। आप समझ सकते हैं कि अवसादी चक्र है, तो गैसियस साइकिल नहीं है। आप देख सकते हैं the cycle place in only abiotic factor of environment, कि यह चक्र केवल पर्यावरण के अजैविक कारकों के मध्य, क्यों भाई जैविक तो आएगा, bio geochemical cycle, plant biomass बनेगा, एनिमल बायोमास बनेगा, तो ये स्टेटमेंट भी आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया, क्लियर। तो यहाँ स्टेटमेंट फर्स्ट रॉन्ग हो गया, स्टेटमेंट थर्ड रॉन्ग हो गया, स्टेटमेंट फोर रॉन्ग हो गया। इस अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन का जो आंसर है वो सेकंड होगा क्योंकि आपसे करेक्ट पूछा है, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड। तो क्वेश्चन नंबर जो बेटा सेकंड है, usually which type of vegetation is present in climax community, सामान्यतः चरम समुदाय में किस प्रकार की वनस्पति उपस्थित होती है। तो देखिएगा जब सक्सेशन होता है, सक्सेशन किसी भी प्लेस पे बिल्कुल आप जानते हो कि प्रेडिक्टेबल और ग्रेजुअली चेंजेस हैं, सीक्वेंशियल सीरीज और सीक्वेंस में चेंजेस होते हैं स्लो स्लो। और फर्स्ट ऑफ ऑल आप जानते हैं एकदम बेर रॉक है या फिर न्यूली फॉर्म पॉन्ड है, नवनिर्मित तालाब है, नग्न चट्टान है, तो फर्स्ट प्लांट वो जहां पर अपीयर होते हैं आपके होते हैं पायनियर कम्युनिटी। जैसे जीरो सिरे के अंदर lichen is pioneer community and in newly form pond phytoplankton is pioneer. तो आप समझ सकते हैं कि फर्स्ट जो कम्युनिटी आती है किसी भी बेर एरिया पे, that is pioneer. फिर आप कहते हैं कि भाई सीरीज और सिक्वेंशियल, तो ये आपके चेंजेस होते रहते हैं। These are seral stages, these are seral stages, clear, जो मध्य क्रमक अवस्थाएं हैं। Then final a community establish, this is climax community, तो ये फिर क्लाइमैक्स आपका आता है, क्लियर। और क्लाइमैक्स कम्युनिटी जो है वो एनवायरनमेंट के साथ आप जाने इक्विलिब्रियम में साम्य अवस्था में अधिक रहता है और नॉर्मली चेंजेस पे उसमें डिस्ट्रॉय नहीं होता है। और क्लाइमैक्स ऑलवेज मीजोफाइट्स होता है, climax always mesophytes. If succession plus at xeric condition and xerosere, अगर जीरो सिरे भी होगा तो फाइनल आपका क्या आएगा, मीजोफाइट्स ही आएगा, और हाइड्रोसिरे होगा तो भी म्यूजिक की ओर अग्रसर होगा। तो आप समझ सकते हैं कि इसका आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड, यानी मीजोफाइट्स। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्लियर, ये सक्सेशन से रिलेटेड है तो बहुत अच्छे क्वेश्चन है बेटा, और सक्सेशन से एक क्वेश्चन NEET एग्जाम में आपके आता ही आता है। क्लियर। तो the given diagram is related to which state of succession, दिया गया चित्र अनुक्रमण की किस अवस्था से है। फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये सक्सेशन न्यूली फॉर्म पॉन्ड में स्टार्ट हुआ होगा, क्लियर, बिल्कुल नवनिर्मित तालाब में, और वहां पर पायनियर के रूप में फाइटोप्लैंक्टन, then phytoplankton के बाद फाइटोप्लैंक्टन की डेथ और जू प्लैंक्टन वहां पर आए तो जू प्लैंक्टन फाइटोप्लैंक्टन कुछ डेथ हुई, तो आप समझ सकते हैं कि सबमर्ज्ड जो वेलेस्नेरिया होता है, सबमर्ज प्लांट स्टेज आती है, सबमर्ज के बाद रीड स्वैम्प आता है, रीड स्वैम्प के बाद आपका आता है मार्स मिडो। यस, यानी फर्स्ट ऑफ ऑल आपका फाइटोप्लैंक्टन पादप प्लवक, उसके पश्चात आप जानते हैं कि सबमर्ज्ड जलनिमग्न, और उसके पश्चात रीड स्वैम्प नड अनुप आपके हो गए, फिर आपका मार्स मिडो हो गया। तो देखिएगा कि ये जो आपको स्थिति दे रखी है रीड स्वैम्प की, आप एनसीईआरटी के अंदर पेज पर वहां पर देखें तो आपको इजी वे के अंदर मिल जाएगा कि आपका रीड स्वैम्प है। क्लियर। तो यहाँ देखिए बेटा कि जो थर्ड क्वेश्चन आपका आंसर will be second, और ये पायनियर नहीं है, पायनियर फाइटोप्लैंक्टन होते हैं। सबमर्ज्ड जो सेकंड वेलेस्नेरिया होता है वो भी नहीं है, कंप्लीट सबमर्ज्ड होता है, सबमर्ज फ्री फ्लोटिंग भी नहीं है। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि answer will be second. Clear. Next आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर फोर। तो consider the following statement and select the option which include all the correct ones only. निम्नलिखित कथनों को पढ़ें व ऐसे विकल्प का चुनाव करें जिनमें केवल सभी सही हो। क्लियर। तो ये भी सक्सेशन से रिलेटेड, यानी सक्सेशन टॉपिक को आप एनसीईआरटी का जो पेज है वहां से आप लाइन टू लाइन एनसीईआरटी पढ़ें। बच्चों ये पूरा अप्रोच एनसीईआरटी अकॉर्डिंग लिया गया है और आप मस्त तरीके से एनसीईआरटी पढ़ेंगे, इन पेपर्स को देंगे। कभी कभी स्कोर कम भी होगा तो घबराए नहीं, घबराएं बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि आप वो हमारे बच्चे हैं जिनमें अच्छे से कॉन्फिडेंस है और आप ये क्वेश्चंस आपको मिल गए तो आप जो भी क्वेश्चन गलत होता है वापस जाकर एनसीईआरटी में देखें। और जब आप मेन डीसीएम देंगे, डेली टेस्ट देंगे 15 मई से, तो आप टॉपिक को रिवाइज करेंगे तो 100 क्वेश्चन साथ में रखकर आप थ्योरी पर ध्यान देते हुए पढ़ें। उस दौरान आपके कॉन्सेप्ट और ज़्यादा क्लियर होगा, आपके अच्छी ग्राफ्स आएगी और आप जानते हैं कि आप अपने नॉलेज को एनहेंस कर पाएंगे, आपके कॉन्फिडेंस एनहेंस होगा तो आप एक गुड रैंक को सिक्योर कर पाएंगे। 100% है मेरे राजा बेटा रानी बेटे, आप 100% 2022 के एग्जाम में अच्छा करेंगे। ध्यान दीजिएगा, Succession is parallel with the change in the physical environment. अनुक्रमण भौतिक पर्यावरण में बदलाव के समांतर होता है। 100% है कि भाई सक्सेशन और एनवायरमेंटल कंडीशन में जो चेंजेस पैरेलल चलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल जैसे पायनियर प्लांट्स हैं, बिल्कुल बेर रॉक पे या ड्राई रॉक्स पे आए तो फर्स्ट ऑफ ऑल उन्हें ऑर्गेनिक एसिड सिक्रेट किए, रॉक का विदरिंग हुआ, फिर कुछ लाइकेन की भी डेथ हुई तो डिकम्पोजर ने ऑर्गेनिक को इनऑर्गेनिक में ह्यूमस फॉर्मेशन या सॉइल फॉर्मेशन इंक्रीज हुआ और आप समझ सकते हैं कि ऐसे ग्रेजुअली स्टेजेस आगे आगे बढ़ती गई, सीरीज और सिक्वेंशियल। तो वहां बहुत अच्छी लाइन दे रखी है। फिर देखिएगा, as succession proceed the number and type of animal and decomposer also changes. अनुक्रमण के साथ साथ जंतुओं एवं अपघटकों की संख्या एवं प्रकार भी बदलते हैं, बिल्कुल सही है। जैसे जैसे अपन प्लांट सक्सेशन में सीरीज और सीक्वेंस में सीरियल स्टेजेस में चलते हैं तो डाइवर्सिटी, बायोमास ये सब इंक्रीज होते हैं, साइज भी इंक्रीज होता है। जैसे प्लांट का टाइप बदलेगा तो वहां एनिमल का टाइप भी बदलेगा और एनिमल और प्लांट का टाइप बदलेगा तो डिकम्पोजर का टाइप भी वहां पर बदलेगा। बिल्कुल करेक्ट आपका स्टेटमेंट है, क्लियर। फिर आपको दे रखा है देखो कि littoral zone has high diversity, वनांचल क्षेत्र में उच्च विविधता होती है, ये भी 100% करेक्ट है। तो देखिएगा कि लिटोरल जोन क्या होता है, जैसे अपन किसी एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करें तो यहाँ ओपन वाटर होता है, बट फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ जो एज होता है, यहाँ पर जो आप जानते हो कि रूटेड प्लांट्स होते हैं और कुछ मार्सी रीजन होते हैं, उसको आप कहते हैं littoral zone. Littoral zone transition between two ecosystem, it mean is ecotone, और इकोटोन पे डाइवर्सिटी हाई होती है, क्लियर। तो ये भी करेक्ट है। फिर आपको दे रखा है keystone species are abundantly found in a community, एक समुदाय में कुंजशील जातियां बहुतायत से पाई जाती है, ये बात गलत हो जाएगी। Keystone species important for ecosystem existence, किसी भी पारितंत्र के अस्तित्व, किसी भी इकोसिस्टम की स्टेबिलिटी और एग्जिस्टेंस में बड़ा रोल होता है की स्टोन का, क्लियर। जैसे कि किसी फॉरेस्ट में टाइगर लोइन, ये की स्टोन है। ऐसे आप जानते हो ट्रॉपिक रेन फॉरेस्ट में बनियान ट्री है या फिर फिग ट्री, अंजीर के जो होते हैं, ये आप समझ सकते हो कि की स्टोन है, बट इनका नंबर बहुत कम है, इनका डोमिनेंस या आप समझ सकते हैं इनका इंपॉर्टेंट रोल है, इनका रोल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, बट इनका नंबर क्या है, कम होता है। तो ये स्टेटमेंट आपका क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। आपसे कहा है कि भाई ऐसे आपको ऑप्शन का सिलेक्शन आपको करना है जिसमें सारे आपके क्या हों, करेक्ट हों। तो आप जानते हैं क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर हो जाएगा फोर। It mean आप समझ सकते हैं कि ए बी सी, तो आंसर आपका क्या हो गया, फोर हो गया। क्लियर। तो अपन नेक्स्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव, और फाइव देखिएगा, द गिवन पिरामिड रिप्रेजेंट, दिया गया पिरामिड दर्शाता है। तो यहां पर आपको प्राइमरी प्रोड्यूसर दे रखा है, तो यहां फोर की बात कर रखी है, प्राइमरी कंज्यूमर ट्वेंटी वन कर रखा है। आप समझ सकते हैं कि pyramid of number in grassland, grassland में पिरामिड ऑफ नंबर अपराइट होता है। जनरली ग्रासलैंड में पिरामिड ऑफ नंबर भी है, पिरामिड ऑफ बायोमास या एनर्जी, तीनों ही आपके अपराइट होते हैं। क्लियर। आप अच्छे से जानते हैं बेटा कि इकोलॉजिकल पिरामिड एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन है जहां पर अपन ऑर्गेनिज्म को अकॉर्डिंग their number, biomass और एनर्जी के अकॉर्डिंग अपन अरेंज करते हैं। ऑलवेज अपन प्रोड्यूसर को बेस पे और टॉप कंज्यूमर को या टॉप कार्निवोर्स को अपन अपन वहां टॉप पे रखते हैं। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि जनरली पिरामिड अपराइट होते हैं, बट अगर आप नंबर का पिरामिड देखेंगे तो ग्रास लैंड में, एक्वेटिक इकोसिस्टम में और अपराइट होगा, बट आप समझ सकते हो कि अगर आप नंबर का पिरामिड ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम में देखेंगे तो वहां इन्वर्टेड हो सकता है या फ्यूजीफॉर्म स्पिंडल फॉर्म में हो सकता है। क्लियर। इसी प्रकार आप देखिएगा कि अपन कहें कि वहां पॉन्ड इकोसिस्टम में, लेकिन पॉन्ड इकोसिस्टम बायोमास का अपन और एक्वेटिक इकोसिस्टम में बायोमास, लेकिन जनरली वहां भी लार्ज ओशियन है, ओशियंस और स्मॉल लेक या पॉन्ड में वहां पर स्पिंडल होगा। अब देखिएगा कि अगर यहाँ ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम का होता, ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम का अगर आप पढ़ते तो यहाँ ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम के अंदर यहाँ नंबर कितना देते, वन, और फिर आपका ये होता ट्री पर डिपेंडेड आपके ट्री पर इंसेक्ट, इस इंसेक्ट पे आप स्मॉल बर्ड। क्लियर। अब देखिएगा कि ये pyramid of number in grassland ecosystem, ठीक है, तो ये आप जान सकते हैं कि क्वेश्चन का आंसर नहीं हो सकता। Pyramid of biomass in tree ecosystem, tree dominant में नंबर का हो जाता बट यहां पर बायोमास दे दिया तो फिर नहीं हो सकता। Pyramid of biomass in a lake ecosystem, बिल्कुल थर्ड आंसर यहां पर करेक्ट हो जाएगा, क्योंकि पिरामिड ऑफ बायोमास ओशियंस में इन्वर्टेड उल्टा होता है, ओशियंस में महासागर में समुद्र में तो उल्टा होता है। क्लियर। लेकिन एक छोटे तालाब या झील की बात करें तो वहां पर आप समझ सकते हैं कि फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास तो कम है, एक्वेटिक में फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास या स्टैंडिंग क्रॉप कम ही होती है और ये अपने से लार्ज बायोमास या लार्ज स्टैंडिंग क्रॉप वालों को सपोर्ट करते हैं। क्लियर। लेकिन फिर स्मॉल लेक होने से वहां फिशेज की संख्या कम होगी, तो फिर आप समझ सकते हैं कि ये पीसी, पीपीपीसी और आपका स्मॉल फिश और ये स्पिंडल शेप हो जाएगा, लार्ज फिश हो नहीं सकती। क्लियर। तो ये आप समझ सकते हैं कि भाई pyramid of biomass in lake ecosystem, ये करेक्ट आंसर है। Pyramid of biomass forest, forest में बायोमास का अपराइट होगा, वहां फॉरेस्ट में नंबर का अगर अपन लें और फॉरेस्ट में भी डेंस फॉरेस्ट की कंडीशन अलग होगी, आगे बताऊंगा मैं आपको, ट्री डोमिनेंट की अलग होगी। क्लियर। तो इस क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो गया, थर्ड हो गया। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स, तो a stable ecosystem does not show, एक स्थायी पारितंत्र नहीं दर्शाता। तो ध्यान दीजिएगा, stable annual net community productivity, स्थिर वार्षिक कुल समुदाय उत्पादकता। तो भाई जो स्टेबल इकोसिस्टम होता है ईयर बाय ईयर, वो जो नेट कम्युनिटी होती है या नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी होती है वो स्टेबल ही होती है, ये तो करेक्ट है। High resistance to alien species, यानी जो एलियन है या फिर आप जानते हो कि जो विदेशी जातियां हैं उनके प्रति वो प्रतिरोधकता रेजिस्टेंस शो करता है, क्लियर। और ग्रेजुअल डिक्रीजिंग बायोमास प्रोडक्शन, तो ये रॉन्ग हो जाएगा कि जैव भार उत्पादन में क्रमिक लगातार कमी शो नहीं करेगा, ईयर बाय ईयर उसका जो बायोमास है प्रोडक्शन वो स्टेबल है, कांस्टेंट है, क्लियर। आप समझ सकते हैं efficient use of resource due to high biodiversity, उच्च जैव विविधता के कारण संसाधनों दक्षकारी उपयोग, बिल्कुल करेक्ट है, इफिशियंट यूज होगा रिसोर्सेज का क्योंकि हाई बायोडाइवर्सिटी है और जितनी ज्यादा डाइवर्सिटी होती है तो more diversity, more relation, more interaction, more relation, more stability, clear. तो आप समझ सकते हैं कि जो क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स है उसका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड, क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन, और क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, choose the feature of ecosystem not necessary to carry out functional of ecosystem. पारितंत्र के लक्षण का चयन कीजिए जो पारितंत्र के कार्य के लिए आवश्यक नहीं है। आप समझ सकते हैं इकोसिस्टम में एक स्ट्रक्चरल पार्ट होता है। स्ट्रक्चरल पार्ट में आप समझ सकते हैं कि जैसे कि जो लिविंग बायोमास होता है, प्लांट है, एनिमल्स हैं, क्लियर, यानी प्रोड्यूसर, कंज्यूमर, ये सब। इसके पश्चात आप समझ सकते हैं कि जब आ, उनकी डेथ हो जाए तो जो डेड बायोमास से डिकम्पोजर मिनरल को रीच करते स्टैंडिंग स्टेट होता है, सॉइल कंपोजिशन है, these are structural aspect. Vertical stratification है, ट्रॉपिक रेन फॉरेस्ट के अंदर आप देखते हो स्तर विन्यास, उष्णकटिबंधीय वर्षा वनों के अंदर, तो वो सब स्पीसीज कॉम्पोजिशन जो भी है वो स्ट्रक्चरल है। बट फंक्शन क्या है आपके, प्रोडक्टिविटी, उसके पश्चात energy flow, decomposition, nutrient cycling, और दो फंक्शन आपके इसेंशियल है इकोसिस्टम के लिए, दो फंक्शन इसेंशियल है, एनर्जी फ्लो, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग, और दो कंपोनेंट इसेंशियल है, वो होंगे तो इकोसिस्टम रन कर सकता है, चाहे मैक्रो कंज्यूमर नहीं हो, प्रोड्यूसर एंड डिकम्पोजर, क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि फ्लो ऑफ एनर्जी है, साइक्लिंग ऑफ न्यूट्रिएंट है, डिकम्पोजिशन, ये सब है। पर एलियन स्पीसीज इन्वेजन यानी एलियन प्रजातियों का आक्रमण, विदेशी जातियों का आक्रमण, इससे कोई मतलब नहीं है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number eight, rate of decomposition will be slow if the detritus poses, अपघटन की दर धीमी होगी यदि अपरद में हो। यस, आप अच्छे से जानते हो कि rate of decomposition mainly depend on chemical nature of detritus, अपरद की रासायनिक प्रकृति पर वो डिपेंड करता है। आप समझ सकते हैं कि if detritus contain rich amount of lignin, Then decomposition rate बहुत स्लो होगी। भाई लिग्निन एरिया होंगे तो स्लो होगी। और नाइट्रोजन कंटेंट और जो शुगर्स यानी वाटर सोल्यूबल शुगर अगर ज्यादा होंगी तो हाई होगी। क्लियर। और उसके बाद एनवायरमेंटल फैक्टर होते हैं कि ह्यूमिड कंडीशन होगी, हाई टेम्परेचर और ह्यूमिडिटी, हाई ह्यूमिडिटी, तो वाटर कंटेंट भी अच्छा होगा, मॉइस्चर होगी तो रेट ज़्यादा होगी, और एरोबिक कंडीशन में हाई होगी। बट आप समझ सकते हो कि अगर मॉइस्चर नहीं हो, टेम्परेचर और मॉइस्चर नहीं हो, ड्राई कंडीशन हो तो भी स्लो होगा। और आप समझ सकते हैं कि भाई एनारोबिक कंडीशन हो तो भी क्या होगा, स्लो होगा। बट यहाँ पर आपको दिया है कि low content of nitrogen, generally अपन देखते हैं कि हाँ हाई कंटेंट अगर नाइट्रोजन है तो रेट हाई होगी, बट लो होगा तो ऐसा नहीं कि बहुत स्लो होगी। फिर हाई कंटेंट ऑफ शुगर पे तो ज्यादा होगी। अब आप समझ सकते हैं कि हाई कंटेंट ऑफ लिग्निन, तो आप कंफ्यूज हो सकते हैं भी नाइट्रोजन की भी आगे ऐसे दे रखा है कि नाइट्रोजन की अगर हाई कंटेंट होगा तो फास्ट, अगर लो कंटेंट होगा तो स्लो। बट आप समझ सकते हैं कि यहाँ वो कह रहा है कि भाई जनरली अगर रेट ऑफ डिकम्पोजिशन को ज्यादा करना तो शुगर कंटेंट या नाइट्रोजन की हाई अमाउंट होनी चाहिए, बट उससे ज्यादा यहाँ पर जो परफेक्ट आंसर आपका होगा हाई कंटेंट ऑफ लिग्निन, कि अगर भाई लिग्निन सबसे ज्यादा है, आप जानते हो कि जो सेकेंडरी ग्रोथ होती है और सेकेंडरी ग्रोथ में भी सेकेंडरी जाइलम वुड होता है, उसमें भी सैप वुड और हार्ट वुड, तो जो हार्ट वुड है वो कंप्लीटली डेड है, नॉन फंक्शनल है, उसमें वाटर कंटेंट भी नहीं है और वो सैप जाइलम सैप को कंडक्ट भी नहीं करता है, नॉन फंक्शनल है, हंड्रेड परसेंट डेड है, तो वो हंड्रेड परसेंट आपका डेड है हार्टवुड। क्लियर। तो उसमें हाई लिग्निन कंटेंट है, सबसे स्लो उसका डिकम्पोजिशन होता है। जो ट्री स्टंप होते हैं, मतलब ट्री स्टंप या ट्री लॉग जो ठूंठ होते हैं वृक्ष के, वहां पर लिग्निन का कंटेंट सबसे ज्यादा, उसमें हार्टवुड का सबसे स्लो डिकम्पोजिशन होता है। तो ये आपका आंसर, परफेक्ट आंसर यहाँ पर क्या होगा, थर्ड। क्लियर। फोर्थ में वन और टू दे दिया, अब ये तो हाई है इसलिए पॉसिबल ही नहीं है। क्लियर। तो आप समझ रहे हैं कि यहाँ पर आंसर आपका हो गया थर्ड। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number nine, the species that invade a barren area is called, प्रजाति जो खाली क्षेत्र पर आक्रमण करती है। तो मैंने आपसे कहा था कि भाई सक्सेशन के दौरान किसी भी बेर एरिया पे, चाहे वो बेर रॉक हो, न्यूली फॉर्म पॉन्ड हो, या ज्वालामुखी का तुरंत ठंडा वाला वोलेनिक इरप्शन हो, आप समझ सकते हैं कि फर्स्ट कम्युनिटी जो अपीयर होती है उसे आप कहते हैं पायोनियर्स। और ये भी मैंने बता दिया कि जैसे कि बेर रॉक के लिए या जीरोफाइटिक जीरो सिरे के अंदर पायनियर आपके होते हैं लाइकेन, और हाइड्रोसिरे के अंदर आपका पायनियर होता है फाइटोप्लैंक्टन। क्लियर। तो आप कहते हैं कि the species that invade a barren area is called, तो पायनियर स्पीसीज, यानी आपका जो नाइन क्वेश्चन है उसका आंसर है थर्ड। क्लियर। बाकी आप जानते हैं एज स्पीसीज और क्लाइमैक्स तो लास्ट आपका होता है। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर Ten, if the amount of light energy conserved at producer level of an ecosystem is 10,000 joule, then the energy reach to the top carnivores will be. यदि एक पारितंत्र में उत्पादक स्तर पे, प्रोड्यूसर लेवल पे प्रकाश ऊर्जा इतनी आपकी सुरक्षित है, it mean आप जानते हो कि जीपीपी में से आर जो भी कंज्यूम हुआ रेस्पिरेशन में, बाद में आपका जो अवेलेबल फूड है एनपीपी वो है 10,000 जूल है, तो शीर्ष मांसाहारियों को क्या होगा? तो अकॉर्डिंग रूल ऑफ 10% भी यहाँ सोलर रेडिएशन से नहीं दिया, यहाँ पर पीपी प्राइमरी प्रोड्यूसर, तो प्राइमरी प्रोड्यूसर पे है 10,000 जूल क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि पीसी इन ट्रॉफिक लेवल T2, तो according rule of ecological 10%, according rule of ecological 10%, तो इकोलॉजिकल रूल ऑफ 10% जो है लिंडमान ने दिया, तो ट्रॉफिक लेवल में across trophic level transfer of energy according 10% law in 90% का आपका लॉस और ओनली 10% नेक्स्ट ट्रॉफिक लेवल में, नेक्स्ट जो ग्रेजुअल आपका ट्रॉफिक लेवल उसमें आपका जाता है सीक्वेंस ऑर्डर में, तो T1 से T2 10% rule होगा, तो यहाँ पर होगा 1000 जूल, then SC, तो SC पर आपका होगा 100 जूल, और then TC यानी टॉप कार्निवोरस या टॉप कंज्यूमर, तो यहाँ T3 यहाँ T4, तो यहाँ होगा 10, तो टेन, टेन थाउजेंड का ten percent one thousand, one thousand का टेन परसेंट हंड्रेड और हंड्रेड का टेन परसेंट टेन। तो according this question answer will be third. तो टेन क्वेश्चन का आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं बेटा, ध्यान दीजिएगा कि question number 11, which substance are formed through humus. Humus में किन पदार्थों का निर्माण होता है या ह्यूमस क्या है? तो आप जानते हैं ह्यूमस एक कोलाइडल सबस्टेंस है, और ह्यूमस जो कोलाइडल सबस्टेंस है, कोलाइडल उसकी नेचर होती है, और आप जानते हो कि ह्यूमस हाईली एसिडिक और एमोर्फस है, तो आप जानते हो कि कोलाइडल बेसिक नहीं, एसिडिक डार्क कलर्ड, तो एसिडिक डार्क कलर्ड आपका आंसर हो जाएगा। एमोर्फस लाइट कलर्ड नहीं होगा, लाइट कलर्ड कोलाइडल, तो बाकी में मैचिंग सही नहीं हो रही है, हंड्रेड परसेंट आपका है, एसिडिक डार्क कलर्ड है, एमोर्फस है, कोलाइडल है, बट यहां पर जो परफेक्ट आंसर है एसिडिक डार्क कलर्ड आपका हो जाएगा, answer will be second. Clear. तो नेक्स्ट अपन देखते हैं, हाँ, तो देखिए बेटा क्वेश्चन नंबर 12 है, choose incorrect option in reference of amount of living material present in different trophic level at given time. विभिन्न पोषक स्तरों पर एक समय में उपस्थित जीवित पदार्थ की मात्रा के संबंध में गलत कथन आपको चुनना है। क्लियर, इनकरेक्ट ऑप्शन आपको लेना है। We can be measured as number, संख्या के रूप में मापन किया जा सकता है, ये तो करेक्ट है। भाई देखो स्टैंडिंग क्रॉप होती है ना, एनसीईआरटी ने करेक्ट आपको स्टेटमेंट दे रखा है कि generally standing crop a living biomass in a particular area, एक पर्टिकुलर एरिया में, पर्टिकुलर इकोसिस्टम में या पर्टिकुलर ट्रॉफिक लेवल पे लिविंग बायोमास। अब लिविंग बायोमास में आप समझ सकते हैं कि लिविंग ऑर्गेनिक मैटर, और लिविंग ऑर्गेनिक मैटर में जो फ्रेश होता है यानी बायोमास होता है, तो फ्रेश वेट भी हो सकता है और ड्राई वेट भी हो सकता है, बट लिविंग ऑर्गेनिक मैटर, ठीक है। और अपन नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म को भी यहाँ पर कंसिडर्ड कर सकते हैं। ये लाइन आपने एनसीईआरटी ने लिखी, बहुत अच्छा ये क्वेश्चन बनता है। अब आप समझ सकते हैं can be measured as number, correct है। Is equivalent to standing crop, तो जो लिविंग बायोमास है स्टैंडिंग क्रॉप करेक्ट है। Is always represent as dry weight only, सदैव केवल शुष्क भार, तो ये रॉन्ग हो गए। जनरली आप जानते हो कि ड्राई वेट मोर अप्रोप्राइट, ज्यादा उचित तरीका है, बट ऑलवेज नहीं, फ्रेश वेट और नंबर के वे में भी आप लिख सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। Express both as biomass and number, हाँ बायोमास और नंबर दोनों के रूप में एक्सप्रेस किया जा सकता है। बायोमास, लिविंग बायोमास, उसमें फ्रेश वेट, ड्राई वेट भी और नंबर के फॉर्म में भी अपन कर सकते हैं। हाँ इसमें केवल डेड बायोमास अगर हो गया, अगर डेथ हो गई तो वो स्टैंडिंग क्रॉप से आउट हो जाएगा, उसको अपन स्टैंडिंग क्रॉप में कंसिडर्ड नहीं करेंगे। किसको, डेड बायोमास को। इसलिए टोटल ऑर्गेनिक मैटर को कंसिडर नहीं करेंगे, ओनली लिविंग ऑर्गेनिक मैटर को। यस, ऐसा क्वेश्चन और भी होंगे, बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका है। तो इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर है कि ऑलवेज के कारण आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड हो गया। तो ट्वेल्व क्वेश्चन का आपका आंसर क्या भाई, थर्ड है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number thirteen, for which of the following ecosystem pyramid of number can be both spindle shaped and inverted. निम्न में से किस पारितंत्र की संख्या के दोनों पिरामिड तर्करूपी तथा उल्टे हो सकते हैं? भाई किस इकोसिस्टम में अगर अपन पिरामिड ऑफ नंबर लें तो वो इन्वर्टेड भी हो सकते हैं या आपका स्पिंडल भी। तो यहां देखिएगा कि ग्रासलैंड, ग्रासलैंड में पिरामिड ऑफ नंबर, तो जनरली आप देखते हैं कि ग्रासलैंड में अपराइट होता है ग्रास, फिर आप जानते हैं जैसे कि डियर है, लॉयन है, या फिर अपन डियर, वॉल्फ और लॉयन, तो grass, deer, wolf, lion, clear. आप समझ सकते हैं कि पॉन्ड इकोसिस्टम में, तो पॉन्ड इकोसिस्टम में पिरामिड ऑफ नंबर है, तो पॉन्ड इकोसिस्टम में pyramid of number always upright होता है। Pyramid of number, phytoplankton, zooplankton, small fish, large fish. आप जानते हैं फाइटोप्लैंक्टन का नंबर तो बहुत होता है। हाँ, अगर अपन ओशियंस में या एक्वेटिक इकोसिस्टम में पिरामिड ऑफ बायोमास लें तो द स्टैंडिंग क्रॉप और biomass of phytoplankton is lower than zooplankton. वो अपने से अधिक बायोमास, मच बायोमास को सपोर्ट करते हैं, उस एक्वेटिक लाइफ को सपोर्ट करते हैं, क्योंकि उनका बायोटिक पोटेंशियल हाई होता है, उनकी रिप्रोडक्शन रेट हाई होती है और अपना नंबर इंक्रीज करके उनका लाइफ स्पैन शॉर्ट होता है। क्लियर? तो आपको ध्यान लगाना है, देखना कि आपके दिमाग में कंसेप्ट सेट करें। फर्स्ट ऑफ ऑल आपसे पूछा जाए कि पिरामिड ऑफ एनर्जी, तो पिरामिड ऑफ एनर्जी आपको चाहे ग्रासलैंड की बात करें, एक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करें, फॉरेस्ट की, डेजर्ट की, कहीं की भी बात करें, pyramid of energy always और ऑलवेज अपराइट। फिर आपकी बात होगी पिरामिड ऑफ नंबर, तो pyramid of number upright in grassland, pyramid of number upright in aquatic system, चाहे ओशियन हो और चाहे लेक हो, but pyramid of number In forest, if dense forest तो upright, but in tree dominant ecosystem, तो ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम देते हैं ट्री के ऊपर की फूड चेन देगा, तो ट्री, ट्री पर बर्ड, पैरासाइट तो इन्वर्टेड, और ट्री, ट्री पे इंसेक्ट, इंसेक्ट पे डिपेंड स्मॉल बर्ड, और स्मॉल बर्ड पर लार्ज बर्ड, तो आपका स्पिंडल होगा। Clear? But pyramid of number in tree dominant ecosystem, एक सिंगल ट्री की फूड चेन को आप कंसिडर करेंगे तो ट्री डोमिनेंट में अगर फूड चेन इस वे में होगी कि जैसे कि आप जानते हैं कि ट्री तो single tree, clear, single tree, clear. उसके बाद आप समझ सकते हैं कि ट्री के ऊपर बर्ड और बर्ड पर पैरासाइट, तो वो तो इन्वर्टेड हो गया, क्लियर। लेकिन ट्री डोमिनेंट में अगर आप ये फूड चेन कंसिडर करें कि ट्री सिंगल, फिर ट्री पर इंसेक्ट, ये आपको एनसीईआरटी ने क्वेश्चन मार्क दे रखा है, ट्री पे इंसेक्ट, इंसेक्ट को फीड करने वाले स्मॉल बर्ड और स्मॉल बर्ड पर डिपेंडेड लार्ज बर्ड, तो ये स्पिंडल हो जाएगा, क्लियर। और अपन ऐसे ही कंसिडर करते हैं कि पिरामिड ऑफ बायोमास, तो pyramid of biomass in grassland upright, pyramid of biomass अगर अपन ट्री का ले लेंगे पिरामिड ऑफ बायोमास, तो ट्री का पिरामिड बायोमास का अपराइट आएगा, क्लियर। क्यों ट्री का जितना बायोमास है, लिविंग बायोमास, उतना आपका बर्ड का या पैरासाइट का नहीं हो सकता है, क्लियर। हाँ, पिरामिड ऑफ बायोमास में अगर अपन ओशियंस का लें तो फाइटोप्लैंक्टन की standing crop lower than zooplankton, zooplankton से लो होती, क्लियर। तो वहां अगर अपन ओशियंस में बायोमास का इन्वर्टेड और स्मॉल लेक या पॉन्ड में स्पिंडल, क्लियर। बट आपसे यहां पूछा है पिरामिड ऑफ नंबर, और पिरामिड ऑफ नंबर और ऐसा इकोसिस्टम आप बताएं जब बोथ स्पिंडल एंड इन्वर्टेड, तो फिर ग्रासलैंड नहीं होगा, पॉन्ड नहीं होगा, ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम हो जाएगा। और आप मोर देन वन ऑप्शन से आप घबराना नहीं, क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम में पॉसिबल है, इसका आपका फूड चेन एनसीईआरटी ने लिख रखा है, क्लियर बच्चों। ऐसे क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट है, केवीपीआई में भी एक क्वेश्चन आया है। तो मेरे प्यारे बच्चों, बिल्कुल राजा बेटा रानी बेटी बिल्कुल तैयार रहें आप ऐसे कंसेप्ट को सीखने के लिए। और जब आप डीसीएम के दौरान आप अपना टॉपिक पढ़ के आएंगे तो कोई भी डाउट आप हमसे पूछ सकते हैं, कोई भी टॉपिक हम आपको फटाफट समझा देंगे, लेकिन उससे पहले मेहनत करके आनी होगी पांच घंटे, क्लियर। तो आप अगर आप लास्ट के इन हावर्स में आप अपने पूरे एफर्ट्स को लगा देंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी जीत होगी, ये पक्का विश्वास है, हारना हमारा नाम ही नहीं, क्लियर। तो ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर जो आपका है फोर्टीन, और the major conduct of energy in land and aquatic ecosystem is, स्थलीय तथा जलीय पारितंत्र में ऊर्जा प्रवाह का मुख्य स्रोत क्रमशः क्या है। तो मैं आपको बता दूं, जनरली अपन कहते हैं कि भाई टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम है, स्थलीय पारितंत्र है, तो बहुत ज्यादा बायोमास के ट्रीज होते हैं तो आप जानते हो dead remain of plant, leaf है, ब्रांच है, खूब ज्यादा होता है, और डेड रिमेन ऑफ एनिमल्स, तो डेट्रिटस खूब है। तो जनरली टेरेस्ट्रियल रीजन के अंदर detritus food chain major conduct of energy, but in aquatic GFC is the major conduct of energy. तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। Major conduct of energy in land and aquatic respectively, यानी स्थलीय और जलीय पारितंत्र में ऊर्जा प्रवाह का मुख्य स्रोत क्रमशः है, तो क्रमशः आपका डीएफसी और जीएफसी। आप जानते हो लैंड एरिया में या टेरेस्ट्रियल के अंदर आपका डीएफसी डेट्रिटस फूड चेन, और एक्वेटिक में आपका क्या GFC grazing food chain. Yes, तो क्वेश्चन नंबर जो आपका है 14 है, और 14 में आपका आंसर क्या हो गया, थर्ड। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 15, biogeochemical cycle is nature is, प्रकृति में जैव भू रासायनिक चक्र है, तो exchange of material and nutrient in between organism environment बिल्कुल करेक्ट है। लिविंग ऑर्गेनिज्म, प्लांट, एनिमल और एनवायरनमेंट में एक्सचेंज होता है, clear. Negligible exchange of material and nutrient in between atmosphere and hydrosphere, वायुमंडल तथा जलमंडल के मध्य पदार्थों और पोषकों का नगण्य विनिमय है, क्लियर। फिर आपको पता है storage of material and nutrient, storage है ही नहीं, flow water soluble organic matter नहीं, ये भी नहीं, ये भी नहीं। आपका जो आंसर है 15 क्वेश्चन का वो फर्स्ट आपका आंसर हो जाएगा, करेक्ट है, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 16, which of the following is correct sequence in reference of hydrosere. निम्न में से जलारंभी अनुक्रमण के संदर्भ में सही क्रम है। ध्यान दीजिएगा आपके एनसीईआरटी के अंदर हाइड्रोसिरे के जो स्टेप्स बता रखे हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल आपको ले रखा है पायनियर, और पायनियर के फॉर्म में फाइटोप्लैंक्टोनिक स्टेज, प्लैंक्टोनिक स्टेज, जो बिल्कुल माइक्रोस्कोपिक आपके फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है, डायटम, डेस्मिड, बीजी, फाइटोप्लैंक्टन। Then आप कहते हैं कि नेक्स्ट आप जो स्टेज लेते हैं कि जब फाइटोप्लैंक्टन, फिर जू प्लैंक्टन, जू प्लैंक्टन जो डिफरेंट एनिमल्स के लार्वा हैं, तो फिर फाइटो प्लस जू प्लैंक्टन की डेथ हुई, डेथ हुई, डिकम्पोजर आए, ऑर्गेनिक रिमेन है ना जो उस तालाब के बॉटम में, उस पॉन्ड के बॉटम में रिमेन हुए, तो फिर वहां पर आपका आया सबमर्ज्ड, और सबमर्ज में आपका Vallisneria, hydrilla, Vallisneria, clear. Then free floating, और फ्री फ्लोटिंग में आप समझ सकते हैं कि आइकोर्निया है, पिस्टिया है, क्लियर। Then आप जानते हैं कि reed swamp stage, reed swamp stage में रेननकुलस बटरकप, then आप कहते हैं मार्स मिडो, कत्सारदल मार्स मिडो स्टेज आ जाती है, और मार्स मिडो के बाद आप समझ सकते हैं कि जो सर्ब स्टेज है, स्क्रब या सर्ब स्टेज है, देन फाइनली फॉरेस्ट जो मीजोफाइट्स हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि यहाँ पर जो सही है, फर्स्ट ऑफ ऑल देखिएगा डायटम एज ए प्लैंक्टोनिक, तो phytoplankton as pioneer, Vallisneria submerged जल निमग्न वेलेस्नेरिया बिल्कुल करेक्ट है। साल्विनिया दे दिया जाए या फिर आइकोर्निया ये दे दिया जाए, तो साल्विनिया एक फ्री फ्लोटिंग है, स्टेज है, तो आप जानते हैं कि साल्विनिया हो गया। फिर मडी प्लांट, तो रीड स्वैम्प के बाद आप जानते हो कि मार्स मिडो एंड ऑक। तो ऑक यहाँ पर क्या होता है कि ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट है। ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट में जो टेम्परेट फॉरेस्ट होते हैं, ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट होते हैं, तो ब्रॉड लीफ फॉरेस्ट में ऑक डोमिनेंट स्पीसीज है। ये मीजोफाइट्स फॉरेस्ट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। सेकंड में देखिए डायटम, बट ये नहीं हो सकता है ना। फिर आप जानते हो कि साइनोबैक्टीरिया, ये क्या बट एजोला, ये पॉसिबल नहीं है। और आइकोर्निया दे दिया, फिर मडी प्लांट हो गया, आइकोर्निया पहले दे दिया, फिर डायटम बाद में, ये पॉसिबल नहीं है। तो इस क्वेश्चन का जो आपका आंसर होगा वो क्या होगा भाई, फर्स्ट होगा 16 क्वेश्चन का। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 17, consider the following, निम्न पर अपना विचार करना है। देखिएगा मैं आपको बता दूं, ये कंप्लीट ही जो सेडिमेंट्री साइकिल है, फॉस्फोरस साइकिल है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फॉस्फोरस का रिजर्वायर या फॉस्फोरस का जो भंडारक है, रिजर्वायर है, that is rock. ये क्वेश्चन NEET 2013 का है। तो ये रॉक मिनरल, ये है रिजर्वायर, और ये रिजर्वायर है, भंडारक है, नेचुरल सोर्स है, तभी तो आप समझ सकते हैं कि सेडिमेंट्री है। अब इस रॉक की क्या होगी, विदरिंग, तो विदरिंग प्रोसेस होगी प्यारे बच्चों, विदरिंग प्रक्रम, अपक्षय प्रक्रम। और जैसे ही आप जानते हो विदरिंग प्रोसेस होगी तो रॉक की विदरिंग होगी, तो सॉइल सॉल्यूशन में ये फॉस्फेट फॉर्म में होगा। अब प्लांट फॉस्फेट फॉर्म में अपटेक कर लेते हैं इसको, प्लांट अपटेक कर लिया, प्लांट बायोमास हो गया, एनिमल बायोमास हो गया। अब एनिमल की कुछ की डेथ हुई, यहाँ पर डेथ अपन ले लेते हैं, या लीटर फॉल, यहाँ लीटर फॉल की बात हो गई, यानी प्लांट के डेड रिमेन लीफ फ्री, तो ये डेट्रिटस हो गया, डेड ऑर्गेनिक मैटर, अपरद, डेट्रिटस। अब डेट्रिटस पे यहाँ पे होते हैं फॉस्फेट सोल्यूबल बैक्टीरिया, तो phosphate soluble bacteria organic matter से इनऑर्गेनिक को रिलीज करेंगे, फॉस्फेट सोल्यूबल बैक्टीरिया आपके होते हैं ऑर्गेनोट्रॉप्स। क्लियर। तो यहाँ देखिएगा कि जनरली आपको एबीसी दे रखा है, और एबीसी के अंदर आपसे जो ऑप्शन दिए हैं उसमें पूछा है कि भी एबीसी है तो ए अपरदाहारी नहीं, आप समझ सकते हैं कि ए तो ए तो आपका लीटर फॉल है, क्लियर, तो कूड़ा करकट वो आ सकता है, लीटर फॉल हो सकता है। फिर आप देखते हैं कि भाई जो बी है, बी यहां पर क्या है, विदरिंग प्रोसेस, तो विदरिंग से जो फॉस्फेट सॉइल में रिलीज हुआ है तो वो बी है, क्लियर। और आप फिर देख सकते हैं बेटा कि जो आप समझ सकते हैं कि सी यहां पर हो गया तो ए हो गया, फिर या सी, तो सी वो बैक्टीरिया फॉस्फेट सोल्यूबल बैक्टीरिया। इसके अकॉर्डिंग आपका क्वेश्चन का third answer A litter fall, B जो आप समझ सकते हैं कि विदरिंग इनपुट जो है, और उसके बाद आपका ऑर्गेनोट्रॉप्स जो आपके फॉस्फेट सोल्यूबल आपके बैक्टीरिया हैं, क्लियर। तो ये इसका पॉसिबल आंसर है। बाकी पॉसिबल आंसर देखो, फर्स्ट हो नहीं सकता है, सेकंड में आप समझ सकते हैं कि सेकंड आंसर क्या दे रखा है आपको, लीटर, फिर बी आपको दे रखा है विदरिंग इनपुट और सी ऑर्गेनोट्रॉप। हाँ तो आपका सेकंड आंसर इसका होगा, सॉरी सेकंड आंसर होगा, क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, सेकंड। क्लियर। तो आप समझ सकते हैं कि जो आपका 17 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या है भाई, सेकंड आंसर होगा। थर्ड वो ऑर्गेनो कीमोट्रॉप नहीं हो सकता, कीमोट्रॉप नहीं होगा। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 18, what percentage of energy stored in producer will reach secondary consumer. यानी जो प्रोड्यूसर में जितनी भी एनर्जी स्टोर हुई है, it mean NPP available biomass. अब आप जानते हैं कि प्रोड्यूसर पीपी से प्राइमरी कंज्यूमर पे जो भी स्टोर है उसका 10% ट्रांसफर होगा, यानी लोअर ट्रॉफिक लेवल से हाई ट्रॉफिक लेवल में 10% ट्रांसफर होता है according rule of ecological 10%, निचले से ऊपरी पोषण स्तर में केवल 10%। तो यहाँ जो भी है अमाउंट है उसका 10%। क्लियर। फिर आप जानते हो पीसी से एससी सेकेंडरी कंज्यूमर आपको दिया है, तो जो भी इसके पास आया स्टोर उसका 10%। क्लियर। कंसिडर अपन ऐसे करें कि यहाँ 100 है, 100 जूल है, तो उसका 10% कितना हो गया 10 और उसका 1 आपका हो गया। क्लियर। तो अकॉर्डिंग this question आपका आंसर क्या होगा 1%, क्योंकि आप जानते हैं कि जो भी उसका है तो भाई आपसे प्रोड्यूसर से अगर कंज्यूमर पूछता है 10%, बट आगे आपका सेकेंडरी दे दिया तो फिर उसका 10% आपका क्या हो, 10 का 10% क्या हो गया 1% आपका हो गया। क्लियर। तो आप समझ रहे हैं कि इस फॉर्म में आपका आंसर ये हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा तो 18 का आपका आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट देखिए 19 question, climax stage is achieved quickly in secondary succession as compare to primary succession as secondary succession, कि प्राथमिक अनुक्रमण की अपेक्षा चरम समुदाय द्वितीयक अनुक्रमण तीव्रता से आता है। क्यों भाई? भाई it occur in bare area, क्या ये बंजर क्षेत्र में? नहीं भाई, जो 100% बेर होता है, बेरन एरिया क्या होता है बेटा, no any organic matter there, वहां किसी भी प्रकार का ऑर्गेनिक मैटर नहीं है। जैसे एकदम बेर रॉक है, नग्न चट्टान है, तो no any organic matter. Newly form pond है, नवनिर्मित तालाब है, तो नो एनी ऑर्गेनिक मैटर, तो वो बेर होता है। अगर वहां पर तो आप जानते हो क्या स्टार्ट होता है, प्राइमरी सक्सेशन। और जहां किसी भी टाइप का ऑर्गेनिक मैटर नहीं होता है, कोई भी नो एनी ऑर्गेनिक मैटर, तो वहां पर स्टार्ट होता है प्राइमरी सक्सेशन। तो ये पॉसिबल नहीं है। अकर आफ्टर प्राइमरी सक्सेशन, ऐसा ही पॉसिबल प्राइमरी सक्सेशन होने के बाद होगा, ऐसा नहीं है। Occur on area where previously build organic matter is present, ऐसे क्षेत्र पे पाया जाता है जहां पूर्व में स्थित कार्बनिक पदार्थ उपस्थित हो, बिल्कुल करेक्ट है। आंसर आपका क्या होगा, थर्ड। और ऑटोट्रॉप आर पायनियर, स्वपोषी पुरोगामी होते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, है ना। तो आप समझ सकते हैं कि भाई आपका जो 19 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या होगा, थर्ड। बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। डिपेंड क्या करता है, प्राइमरी और सेकेंडरी सक्सेशन किस बात पे डिपेंड करता है? अगर कोई बेरन एरिया है, किसी भी टाइप का ऑर्गेनिक मैटर नहीं है, तो वहां पर प्राइमरी सक्सेशन होगा और स्लो होगा क्योंकि पहले सोइल फॉर्म होगी। और सेकेंडरी सक्सेशन में तो सोइल ऑलरेडी है, बस जो कम्युनिटी है किसी कारणवश एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटी या नेचुरल डिस्टर्बेंस से वो डिस्ट्रॉय वहां पर हो गई, तो आपको तुरंत वहां पर जो आगे से स्टेजेस आएंगी और कंप्लीट होगा 100 टू 100 ईयर में। बट आप जानते हो प्राइमरी सक्सेशन 1000 ईयर्स में कंप्लीट होता है। क्लियर। तो यहाँ बहुत अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर twenty, biomass at first trophic level is, प्रथम पोषण स्तर पर जैव भार। तो आप जानते हो कि यूनिट एरिया में यूनिट टाइम में जो प्लांट टोटल ऑर्गेनिक मैटर का प्रोडक्शन करते हैं that is GPP, और ग्रॉस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जीपीपी वो आप जानते हो कि बायोमास माइनस are, तो आपका अवेलेबल बायोमास जो स्टोर्ड होता है अवेलेबल बायोमास वो क्या है, एनपीपी। तो यहां पर आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड, यानी जो 20 क्वेश्चन है उसका आंसर क्या हो गया भाई, second. Biomass at first trophic level is प्रथम पोषण स्तर पर जैव भार। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि question number 21, water soluble inorganic nutrient go down into the soil horizon by the process of. जल में घुलनशील अकार्बनिक पोषक पदार्थ की परतों में नीचे की ओर चले जाते हैं। भाई डिकम्पोजिशन में जब डेट्रिटस पर डेट्रीवोर्स को फ्रेगमेंटेशन करते हैं तो स्मॉल फ्रेगमेंट ब्रेक होता है, हालांकि वो तो ऑर्गेनिक है, क्लियर, लेकिन पहले से भी तो वहां डिकम्पोजिशन हो गया है। अब वहां पहले से डिकम्पोजिशन हो गया तो कुछ सोल्यूबल इनऑर्गेनिक और कभी कभी सम अमाउंट ऑफ ऑर्गेनिक जो वाटर में सोल्यूबल है वो आप जानते हो परकोलेटेड हो जाती है सोइल के होरिजन में, बहुत अनअवेलेबल हो जाती है, नीचे के आपकी उसमें चली जाती है, प्रिसिपिटेशन उसका हो जाता है। ऐसा एनसीईआरटी ने बहुत अच्छी लाइन आपको लिख रखी है। तो इस प्रोसेस को आप कहते हैं लीचिंग। क्या कहते हैं भाई, लीचिंग, है ना, निक्षालन, उस प्रक्रिया को अपन कहते हैं। गहरी परतों में वो चले जाते हैं और अनु मतलब अनअवेलेबल हो जाते हैं। ठीक है, नेक्स्ट देखिएगा question number twenty two, which is the correct sequence in the food a grassland. घास स्थल पर भोजन श्रृंखला का सही क्रम है। तो स्टूडेंट आप ध्यान दीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। ग्रासलैंड, वॉल्फ, डियर, ये पॉसिबल नहीं हो सकता कि ग्रासलैंड को वॉल्फ, वॉल्फ ये तो कार्निवोरस है। फिर बैक्टीरिया, ग्रास, ये भी पॉसिबल नहीं है। Grass, insect, bird, snake, third आपका हो जाएगा, क्योंकि ग्रास, ग्रास में जो इंसेक्ट मोस्टली आपके फाइटोफैगस होते हैं, 25% इंसेक्ट, तो फाइटोफैगस इंसेक्ट जस्ट लाइक आप जानते हैं कि ग्रास होपर, टिड्डा, क्लियर। फिर आप कहते हैं कि बर्ड, तो कुछ बर्ड हैं जो इंसेक्ट ईटिंग करते हैं, क्लियर, और जो कार्निवोरस बर्ड हो गए। फिर स्नैक, बर्ड के एग को, बर्ड को आपका स्नैक हो गया, तो ये करेक्ट सीक्वेंस है। इसमें देखो ग्रास पे पहले स्नैक दे दिया, तो स्नैक तो आप जानते हैं कि कार्निवोरस होता है, क्लियर। तो आपका ये ग्रास, तो ग्रास यहाँ पर हो जाएगा primary producer, represent trophic level first. Then आप कहते हैं कि भाई इंसेक्ट, तो फाइटोफैगस इंसेक्ट पादपभक्षी कीट, तो प्राइमरी कंज्यूमर टी टू। Then आप समझ सकते हैं कि जो ग्रास इंसेक्ट का बर्ड, तो बर्ड आपका हो जाएगा S C, secondary consumer T three carnivorous. और फिर बर्ड को भी आप जानते हैं कि स्नैक, तो यहाँ पर स्नैक आपका हो जाएगा टी सी या फिर टी फोर, या अपन सेकेंडरी कंज्यूमर स्नैक को ले फिर हॉक पिकॉक को अपन आगे ले सकते हैं, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 23, magnitude of energy flow in maximum in, ऊर्जा प्रवाह का परिणाम किसमें अधिकतम होगा, भाई ग्रेजिंग फूड चेन में या डेट्रिटस फूड चेन में? तो आप समझ सकते हैं कि grazing food chain, parasitic food chain, detritus. आपने कहा कि भी एनर्जी फ्लो के अंदर जो सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल होते हैं, तो लोअर ट्रॉफिक लेवल से हाई ट्रॉफिक लेवल पे 10% ट्रांसफर होता है। और आप समझ सकते हैं according rule of ecological 10%। तो ग्रेजिंग पे तो आपका रूल 100% लगता ही है। डेट्रिटस फूड चेन में जो डेट्रिटाइस है या डेट्रिटस है, जो भी dead remain of plant animal, clear, तो यहां पर आप जानते हो कि खूब सारा जो पदार्थ है या मैटर है वो अर्थ पे है। अब यहां से बैक्टीरिया पे 10% रूल फॉलो नहीं होता, इससे आगे तो फिर 10% रूल फॉलो होगा। तो यहां आप जानते हैं कि मैग्नीट्यूड ज्यादा होगा डीएफसी में, डेट्रिटस फूड चेन में। क्लियर, अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 24, which of the following statement is correct. निम्न में से कौन सा कथन सही है? भाई कौन सा स्टेटमेंट यहां पर करेक्ट है? The base of each pyramid represent the producer while the apex represent tertiary और टॉप लेवल कंज्यूमर। 100% करेक्ट है। हमेशा चाहे पिरामिड अपराइट हो और चाहे इन्वर्टेड हो, बेस ऑलवेज ऑलवेज बेस किसको रिप्रेजेंट करेगा? प्राइमरी प्रोड्यूसर को। फिर आप कहते हैं कि प्राइमरी कंज्यूमर, फिर आप कहते हैं सेकेंडरी कंज्यूमर, फिर कहते हैं टर्सरी कंज्यूमर। और आप समझ सकते हैं इन्वर्टेड भी हो तो भी यहां पर primary consumer PP, PC, SC, TC. Clear, correct है ना? The pyramid of biomass is always upright, always upright हो ये गलत हो जाएगा, क्योंकि pyramid of biomass in ocean inverted होते हैं, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास जू प्लैंक्टन से कम होता है, उसकी स्टैंडिंग क्रॉप कम होती है, वो तो बहुत फास्ट रैपिड डिवीजन करके बायोटिक पोटेंशियल शो करके अपने से अधिक बायोमास वालों की पोषण की पूर्ति करते हैं, न्यूट्रिशन अवेलेबल करवाते हैं। Clear. The primary producer convert only 10% of the energy in the sunlight available to them into NPP. प्राथमिक उत्पादक इनको उपलब्ध सूर्य ऊर्जा का केवल 10% भाग ही शुद्ध प्राथमिक उत्पादक एनपीपी में रूपांतरित करते हैं। क्लियर। और फिर आप कहते हैं कि देखिए बेटा कि जो 24 क्वेश्चन आपका है, क्लियर, और स्टेटमेंट जो सेकंड आपका रॉन्ग हो गया। फिर आप देखिए trophic level represent a species not functional level, ये रॉन्ग हो जाएगा कि ट्रॉफिक लेवल किसी एक स्पीसीज को रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। Trophic level is a functional level, not represent a single species. एक सिंगल को नहीं कर सकता है, क्योंकि सिंगल स्पीसीज तो टाइम के अकॉर्डिंग है, सिंगल स्पीसीज एक ही टाइम में अपना फूड बिहेवियर बदल के ट्रॉफिक लेवल एक से ज्यादा शो कर सकती है, यानी एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल शो कर सकता है। बट आप जानते हो वो तो फंक्शनल रोल को शो करता है, जैसे कि हर्बीवोर्स है, जैसे कि ऑटोट्रॉप्स हैं, तो primary producer PP always represent T one, primary consumer herbivores है तो टी टू। क्लियर। और आगे आप जानते हो कि वो भाई सेकेंडरी कंज्यूमर है या टर्सरी है, और वो अपना चेंज भी कर सकता है। क्लियर। तो ये आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। आपसे पूछा कि करेक्ट स्टेटमेंट क्या है, तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट फर्स्ट ही है, आंसर will be first हो जाएगा, क्योंकि ये भी रॉन्ग हो जाएगा। The primary producer convert only 10% of the energy in the sunlight available them into NPP, ऐसा नहीं। क्लियर। और जीपीपी बनता है, फिर रेस्पिरेशन में कंज्यूम होता है, फिर आपकी बात होती है। तो ये जो आपका क्वेश्चन है 24, तो 24 क्वेश्चन का आंसर है वो फर्स्ट होगा। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 25। तो consider the following which one is correct in reference of decomposition. निम्न पर विचार कीजिए और अपघटन के संदर्भ में कौन सा एक सही है। तो देखिएगा fragmentation, leaching, catabolism, humification and mineralisation occur simultaneously in the process of decomposition. खंडन है, निक्षालन है, उपचय, ह्यूमस निर्माण, खनिजीभवन, ये साथ साथ चलते हैं, करेक्ट है। भाई जनरली जो डिकम्पोजिशन की प्रोसेसेस है वो साइमल्टेनियसली अकर होती है, साथ साथ होती है, स्पेशली कैटाबॉलिज्म, ह्यूमिफिकेशन और मिनरलाइजेशन, ये तो बिल्कुल पैरेलल आपके साथ साथ चलती हैं। क्लियर। तो स्पेशली एक स्टेटमेंट करेक्ट है। Decomposition is oxygen requiring process, correct है। भाई डिकम्पोजिशन में जो बैक्टीरिया फंजाई उनको ऑक्सीजन चाहिए और एरोबिक कंडीशन में फास्ट होता है। क्लियर। फिर rate of decomposition is largely depend on nature of detritus. आप समझ सकते हैं कि अपघटन की दर मुख्यतः अपरद की प्रकृति पर निर्भर करती है। बिल्कुल सबसे ज्यादा केमिकल नेचर ऑफ डेट्रिटस पे डिपेंड करती है रेट ऑफ डिकम्पोजिशन। तो आपका जो क्वेश्चन है 25 और 25 में आंसर आपका क्या है 4, यानी ए बी एंड सी, यानी all statement are correct. Clear. अच्छा क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। देखिए students question number 26, the pyramid that can not take the inverted shape is. स्तूप जो उल्टा आकार ग्रहण नहीं कर सकता। भाई जनरली आप कहते हो कि पिरामिड ऑफ नंबर, आप कहते हो कि ओकेजनली या जनरली अपराइट है। पिरामिड ऑफ बायोमास भी जनरली अपराइट है, बट वहां इन्वर्टेड फॉर्म हो सकती है, inverted form may be present, but आप समझ सकते हैं पिरामिड ऑफ एनर्जी ऑलवेज और ऑलवेज अपराइट। तो जब आपको दे रखा है पिरामिड ऑफ एनर्जी, ऊर्जा के पिरामिड ऑलवेज और ऑलवेज के अपराइट है, चाहे किसी भी टाइप का आपका इकोसिस्टम हो, ग्रासलैंड हो, ट्री डोमिनेंट हो, ओशियंस हो, कुछ भी हो। क्लियर। और वहां सोलर रेडिएशन से 1%, जैसे वहां 10 लाख दे रखा फिर आपका 10,000, उसके बाद ट्रॉफिक लेवल में 10% रूल आपको फॉलो करना है। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 27, pyramid of number is inverted in the case of, संख्या का स्तूप किस के संबंध में उल्टा होगा? तो पॉन्ड इकोसिस्टम में नहीं हो सकता है, क्योंकि यहाँ नंबर फिर मैं कह रहा हूँ फॉरेस्ट में डेंस फॉरेस्ट हो तो कोई जरूरी नहीं है, और वन ट्री इकोसिस्टम यानी एकल वृक्ष तंत्र, तो वहां आप जानते हो कि 27 जो आपका क्वेश्चन है यहाँ पर आपका आंसर क्या होगा बेटा, वैसे 4 के आप जानते हो उल्टा होगा यानी इन्वर्टेड हो सकता है, तो फॉरेस्ट इकोसिस्टम में भी डेंस फॉरेस्ट में एक संभावना बनती है अपराइट की, बट ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम होगा तो वहां पर आपका इन्वर्टेड हो सकता है। तो टू एंड थ्री बोथ का आंसर बोथ हो जाएगा आपका आंसर। क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 28, which nutrient of the most likely to limit primary production in terrestrial ecosystem. कौन सा पोषक मुख्यतः स्थलीय पारितंत्र में प्राथमिक उत्पादकता को सीमित करता है? अपन कहते हैं कि जो प्राइमरी प्रोडक्शन है GPP minus R NPP available food है, तो एनपीपी नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी जो पर ईयर का अपन ने इसको मेजर किया है, तो ये है कंप्लीट। अपन बात करें इसमें तो ध्यान दीजिएगा कि 55 बिलियन टन पर ईयर ही आपका किसका है, एक्वेटिक का है। बाकी 115 क्लियर वो किसका है, 170 में से आपका टेरेस्ट्रियल रीजन का है। तो टेरेस्ट्रियल रीजन की ज्यादा होती है कि टेरेस्ट्रियल पे लाइट रे तो अवेलेबल है। एक्वेटिक इकोसिस्टम में सबसे ज्यादा लिमिटिंग फैक्टर है, तो एक्वेटिक इकोसिस्टम का लिमिटिंग फैक्टर है नाइट्रोजन और सनलाइट। और टेरेस्ट्रियल का लिमिटिंग जो है सबसे मेजर है वो फॉस्फोरस, क्योंकि रॉक की विदरिंग के लिए तो फॉस्फोरस आपका होता है। क्लियर। तो यहाँ एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका है, ये आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 29, in a stable terrestrial food chain which of the following statement is correct. एक स्थायी स्थलीय भू आधार खाद्य श्रृंखला में निम्न से कौन सा कथन सही है। 29 आपका क्वेश्चन है बेटू। आप समझ सकते हैं कि the total mass of primary producer will be less than the mass of any other trophic level. प्राथमिक उत्पादकता का कुल भार किसी अन्य पोषक स्तर से कम होगा। आपने पूछा है कि भी टेरेस्ट्रियल, तो टेरेस्ट्रियल में कभी भी नहीं, टेरेस्ट्रियल में हमेशा प्राइमरी प्रोड्यूसर यानी ट्रॉफिक लेवल फर्स्ट का ही बायोमास हाई होगा। क्लियर। फिर आपको दे रखा है कि tertiary consumer consume secondary consumer which is turn consume primary consumer. ये करेक्ट आंसर आपका, ये करेक्ट स्टेटमेंट है, ये रॉन्ग स्टेटमेंट है। और फिर आपको दे रखा है all tertiary consumer are mammals, ये कोई जरूरी नहीं कि सारे के सारे टर्सरी मैमल्स हो। टाइगर लोइन की अपन बात कर लेते हैं, हॉक पिकॉक की बात करते हैं तो वो बर्ड्स हैं। क्लियर। तो ये कोई जरूरी नहीं है। और कहते हैं कि डिकम्पोजर डू नॉट एग्जिस्ट, अपघटकों का अस्तित्व नहीं होता, ये भी नहीं है। तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या हो गया, सेकंड हो गया। क्लियर। और बाकी आपका फर्स्ट आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number thirty, consider the following consumer, how many may relate to primary consumer herbivorous. यानी आपको ये मैक्रो कंज्यूमर दे रखे हैं, प्राइमरी कंज्यूमर भी, सेकेंडरी कंज्यूमर भी, यानी हर्बीवोरस भी और कार्निवोरस भी, लेकिन इनमें से आपसे पूछा है कितने आपके पीसी, और पीसी ऑलवेज हर्बीवोरस होते हैं क्योंकि वो डायरेक्टली प्लांट को फीड करते हैं, ओनली प्लांट को फीड करते हैं। तो ट्रॉफिक लेवल फर्स्ट पे पीपी प्राइमरी प्रोड्यूसर, और देन ट्रॉफिक लेवल सेकंड आपका होता है पीसी प्राइमरी कंज्यूमर। क्लियर। तो यहाँ प्राइमरी कंज्यूमर कौन कौन हो सकते हैं, इंसेक्ट में 25% इंसेक्ट फाइटोफेगस है, पादपभक्षी है, और इंसेक्ट पीसी पर, पीसी लेवल पे आपके आते हैं। क्लियर। बर्ड तो बहुत सारे बर्ड हैं, स्पेरो अगर सीड खाए तो वो आपका है टी टू ट्रॉफिक लेवल, तो ये भी टी टू, स्पेरो अगर सीड खाए तो भी टी टू हो सकता है। मैमल्स में बहुत सारे मैमल हो सकते हैं। क्लियर। जैसे डियर है, हिरण है। क्लियर। तो ये आपके मैमल्स भी हो सकते हैं, रैबिट है, डियर है। फिर आप कहते हो कि मोलास्क, तो कुछ मोलास्क भी रिलेट हो सकते हैं, गोट, गोट होता ही होता है, और जू प्लैंकटन ये भी हो सकता है। फिशेज नहीं हो सकते कि फिशेज में देखो अगर आप एक्वेटिक फूड चेन देखेंगे तो phytoplankton primary producer, then zooplankton secondary आप सॉरी प्राइमरी कंज्यूमर, और फिर आपका स्मॉल फिश सेकेंडरी कंज्यूमर, स्मॉल फिश भी आपकी कार्निवोरस होती है, तो फिशेस जनरली आपकी कार्निवोरस ही होती है। क्लियर। फिर आप कहते हो कि फाइटोप्लैंक्टन, तो ये तो प्राइमरी प्रोड्यूसर है, वॉल्फ ये सेकेंडरी कंज्यूमर है, कार्निवोरस है, ये टॉप कार्निवोरस है। क्लियर। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर इंसेक्ट, बर्ड से रिलेट हो सकते हैं, मैमल से हो सकते हैं, मोलास्क हो सकते हैं, गॉट हो सकते हैं, जू प्लैंक्टन होता ही होता है, क्योंकि फाइटोप्लैंक्टन कंज्यूम कौन करता है, जू प्लैंक्टन। तो यहाँ देखिएगा कि कितने शाकाहारी और पीसी, तो कीट हो सकते हैं, पक्षी जो बीज रे खाते हैं, स्तनधारी जैसे कि हिरण ये है, मोलास्क भी कुछ हो सकते हैं, बकरी होती होती है, जंतु प्लवक हो सकता है, पादप प्लवक को जंतु प्लवक खाता है, बट आप जानते हो कि मछलियां मांसाहारी होती है, पादप प्लवक उत्पादक होता है, भेड़िया मांसाहारी होता है, शेर भी आपका मांसाहारी होता है। और आप समझ सकते हैं कि दो ट्रॉफिक लेवल कांस्टेंट होते हैं, पीपी प्राइमरी प्रोड्यूसर जो इनको डायरेक्टली फीड करता है, पीसी। बाकी आगे तो फूड बिहेवियर के अकॉर्डिंग चेंज हो सकते हैं, यानी भोजन व्यवहार के अकॉर्डिंग बदल सकते हैं। यस, तो देखिएगा हंड्रेड परसेंट आपका आंसर इसका हो गया भाई सिक्स, यानी आपका इसमें देखिएगा कि सिक्स किसमें है, ये फोर आपका आंसर हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number thirty one, during secondary succession the invasion of species depend on, द्वितीयक अनुक्रमण के दौरान जातियों का आक्रमण निर्भर करता है। यस, तो आप देखते हैं कि भाई during secondary succession the invasion of species, तो कंडीशन ऑफ सॉइल पे डिपेंड करेगा, भाई मॉइस्ट कंडीशन कितनी है, ह्यूमस का कंटेंट क्या है, फिर है कि अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर, वाटर की उपलब्धता पर करेगा ही करेगा। प्रेजेंस ऑफ प्रिमिटिव सबस्ट्रेटम, हाँ आदिम अधस्तर, तो अधस्तर वहां कैसा है, क्लियर, तो उस पर भी डिपेंड करेगा। ऑल ऑफ these यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा। तो थर्टी वन का आपका जो आंसर है वो फोर होगा। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number thirty two, the amount of nutrient such as carbon, nitrogen, phosphorus, calcium present in ecosystem at any given time. पारितंत्र में पोषकों की मात्रा कार्बन, नाइट्रोजन, फास्फोरस, कैल्शियम एक दिए गए समय में तो वो होती है सस्य अवस्था, स्टैंडिंग स्टेट। जानते हो बेटा, अभी तो मैंने आपको एक कंसेप्ट आया था स्टैंडिंग क्रॉप का, कि पर्टिकुलर ट्रॉफिक लेवल या इकोसिस्टम में नंबर ऑफ ऑर्गेनिज्म या फिर living biomass, amount of living biomass, जो आपका फ्रेश वेट या ड्राई वेट है वो तो स्टैंडिंग क्रॉप है, बट जो डेड बायोमास है वो आउट हो जाता है स्टैंडिंग क्रॉप से। अब डेड बायोमास पे या डेड रिमेन पे डिकम्पोजर वर्क करते हैं, तो पहले कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक को डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करके इनसोल्यूबल कॉम्प्लेक्स ऑर्गेनिक को, अघुलनशील जटिल कार्बनिक को सोल्यूबल फॉर्म में चेंज करते हैं, सिंपल ऑर्गेनिक में ग्लूकोज, एमिनो एसिड, फिर एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन करते हैं, अवशोषणी पोषण, और फाइनली इनऑर्गेनिक में कन्वर्ट करते हैं। और जो इनऑर्गेनिक की अमाउंट जो रिलीज होती है पर्टिकुलर टाइम में, एक पर्टिकुलर टाइम में आप per unit time per unit area में जो इनऑर्गेनिक न्यूट्रिएंट्स की जो अमाउंट है that represent by standing state. तो आप समझ सकते हैं अच्छा क्वेश्चन है, आंसर आपका क्या हो जाएगा फर्स्ट। तो 32 क्वेश्चन के अंदर बेटा आपका आंसर क्या हो गया फर्स्ट। Then अपन कहते हैं 33, तो question number 33, the slow rate of decomposition of fallen log of the nature due to their, गिरे हुए लकड़ी के अपघटन की दर धीमी है। भाई आप जानते हैं कि जो ट्री स्टंप होते हैं, ट्री लॉग होते हैं, बड़े ठूंठ होते हैं, आप देखते हैं उनमें लिग्निन कंटेंट हाई है फर्स्ट ऑफ ऑल। तो दूसरा मॉइस्ट कंडीशन बहुत लोग, क्योंकि आप जानते हो हार्टवुड में वाटर कंटेंट नहीं होता है, वाटर कंटेंट ओनली सैपवुड में होता है। तो सबसे इंपॉर्टेंट लो सेलुलोज कंटेंट, ये ठीक है, कुछ परसेंट इसका भी है क्योंकि हाई लिग्निन होता है, बट लो मॉइस्चर कंडीशन ये सबसे Best है। हाई नाइट्रोजन कंटेंट तो उसको इंक्रीज करेगा, एनारोबिक एनवायरमेंट अराउंड देम वो भी खैर उसमें स्लो करेगा, बट यहाँ है कि the slow rate of decomposition of fallen log in the nature due to, तो इसका अच्छा क्वेश्चन आया था, लो मॉइस्चर कंटेंट उनमें आर्द्र घटक यानी वाटर कंटेंट नहीं होता है, हार्टवुड के अंदर लिग्निन कंटेंट हाई होता है, तो आंसर will be second. तो 33 जो आपका क्वेश्चन है उसमें आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 34, consider the following statement concerning food chain. खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो ध्यान दीजिएगा, removal of 80% tiger from an area result is greatly increased growth of vegetation, कि एक क्षेत्र से अगर 80% चीतों को हटा देने के परिणाम स्वरूप वनस्पति की वृद्धि दर में अत्यधिक वृद्धि होती है, ऐसा नहीं है। क्लियर, क्योंकि आप टाइगर को वहां से हटाओगे तो हर्बीवोर्स का नंबर इंक्रीज होगा, डियर हिरण का इनका, और वो और ग्रेजिंग करके प्लांट को डिस्ट्रॉय कर सकते हैं, ऐसा नहीं है। फिर देखो, removal of most of the carnivores resulted in an increase population of deer, अधिकतर मांसाहारियों को उठाने के फलस्वरूप हिरणों की जनसंख्या में वृद्धि हो जाती है। Clear. The length of food chain is generally limited to 3-4 trophic level due to energy loss, ये बिल्कुल करेक्ट है, क्योंकि लोअर ट्रॉफिक लेवल से हाई ट्रॉफिक लेवल में during energy transfer only 10% higher में ट्रांसफर होती है, according rule of ecological 10%। तो ट्रॉफिक लेवल का नंबर भी लिमिटेड होता है, 3-4 ही जनरली। क्लियर। आप जानते हो कि डेट्रिटस में ओनली डेट्रिटस से बैक्टीरिया पे 10% रूल लागू नहीं होता, बाकी ट्रॉफिक लेवल में 10% रूल ही फॉलो होता है। क्लियर, तो ये करेक्ट है। The length of food chain may be very 2 to 8 trophic level नहीं, मैक्सिमम 4 5 है ना। Which of the above statement are correct, यानी इन स्टेटमेंट में जो आपका करेक्ट है वो क्या है, तो आप देखिएगा बेटा कि क्वेश्चन नंबर 34, तो यहाँ पर करेक्ट स्टेटमेंट है बी एंड सी। तो देखिएगा कि बी अधिकतर मांसाहारी को उठाने के फलस्वरूप हिरणों की संख्या में बिल्कुल सही है, जैसे ही कार्निवोर्स को आप हटाओगे तो हिरणों की संख्या बढ़ेगी, फिर और ग्रेजिंग करके प्लांट को खत्म करके बाद में उसकी कमी अपना खुद का भी हो जाएगा। फिर आप जानते हो कि removal of most of the carnivores result in an increase population of deer, एक बार के लिए करेक्ट है, तो बी और सी। डी यहाँ पर क्या है, गलत है। क्लियर, ए आपका गलत है ही है।
क्लियर, ये 100% आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा कि question number thirty five, the second dominant trophic level in a lake ecosystem. एक झील पारितंत्र में द्वितीयक प्रभावी पोषक स्तर क्या है? तो एक्वेटिक इकोसिस्टम में ओशंस हो या लेक हो, फाइटोप्लैंक्टन प्राइमरी प्रोड्यूसर है, तो फाइटोप्लैंक्टन, फाइटोप्लैंक्टन ये primary producer, PP primary producer always represent trophic level first. Then zooplankton, तो इसका फिक्स होता है कि जो डायरेक्टली प्लांट को फीड करते हैं जू प्लैंक्टन, और जू प्लैंक्टन पीसी, तो ये ट्रॉफिक लेवल टी टू को रिप्रेजेंट करेगा। यस, तो ये आप समझ सकते हैं, आपसे पूछा है कि सेकंड डोमिनेंट ट्रॉफिक लेवल, तो यहाँ जू प्लैंक्टन हो जाएगा, है ना। और 35 क्वेश्चन का आंसर बेटा आप समझ सकते हैं कि सेकंड आंसर आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 36, if we completely remove the decomposer from an ecosystem it is functioning will be adversely affected because, यदि हम किसी पारितंत्र से डिकम्पोजर को कंप्लीटली रिमूव कर देंगे, हटा देंगे, तो इसका कौन सा फंक्शन एडवर्सली अफेक्ट होगा? आप समझ सकते हैं कि डिकम्पोजर बिना इकोसिस्टम रन ही नहीं कर सकता है, क्योंकि जो भी डेड रिमेन ऑफ प्लांट हैं, एनिमल्स हैं, उनके एक्सेट्री मटेरियल्स हैं, मलमूत्र हैं, आप जानते हैं कि फिकल मैटर्स हैं, वो सब फॉर्म करते हैं डेट्रिटस, और डेट्रिटस में कॉम्प्लेक्स इनसोल्युबल ऑर्गेनिक मैटर है। तो ये डिकम्पोजर क्या करते हैं कि डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट करते हैं, क्योंकि ये first of all first digest करते हैं फिर एब्जॉर्ब करते हैं, तो ये पहले पचाते हैं फिर खाते हैं। तो ये डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करेंगे, इनसोल्युबल को सोल्युबल में कन्वर्ट करेंगे, और फिर कुछ अमाउंट जो सिंपल ऑर्गेनिक की एब्जॉर्प्टिव न्यूट्रिशन करेंगे, फाइनली ये इनऑर्गेनिक में उनको कन्वर्ट करते हैं। तो न्यूट्रिएंट साइक्लिंग जो है वो बिल्कुल ब्लॉक हो जाएगी। न्यूट्रिएंट साइक्लिंग बिना इकोसिस्टम का एग्जिस्टेंस या स्टेबिलिटी पॉसिबल नहीं है। क्लियर? तो आप जानते हैं कि यहाँ mineral movement will be blocked, hundred percent correct हो गए। खनिज चक्रण के लिए डिकम्पोजर बहुत इंपॉर्टेंट है इकोसिस्टम के लिए, है ना, मेजर रोल इनका होता है। बाकी आपका क्वेश्चन का आंसर 36 का फर्स्ट हो गया। यस, नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 37। तो which of the following ecosystem has the highest gross primary productivity? भाई कौन सा पारितंत्र सबसे ज्यादा सकल प्राथमिक उत्पादकता, और जीपीपी क्या, आफ्टर रेस्पिरेशन एनपीपी भी वहां की हाई होगी। तो भाई mangroves, rain forest, grassland, coral reef, first number पे आपके होते हैं ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। क्लियर? फिर एक्वेटिक में आप जानते हो कि कोरल रीफ, बाकी फर्स्ट नंबर पे आपका tropical rain forest, then coral reef, और आर्टिफिशियल में जो क्रॉपलैंड है। यस, तो यहां पर आपका 37 का आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड। देन अपन कहते हैं कि भाई थर्टी एट, तो in a terrestrial ecosystem such as forest maximum energy available at which trophic level? भाई स्थलीय पारितंत्र वन में उच्चतम ऊर्जा किस पे होगी, तो सबसे ज्यादा हाईएस्ट एनर्जी किस पे अवेलेबल होती है, टी वन। भाई यूनिट टाइम में, यूनिट एरिया में जो टोटल ऑर्गेनिक मैटर का सिंथेसिस होता है जीपीपी, फिर जीपीपी माइनस are तो अवेलेबल फूड जो होता है, अवेलेबल बायोमास होता है हर्बीवोर्स के लिए या फिर जो भी आपके कंज्यूमर है उनके लिए एनपीपी होता है। आपका कह रहा है कि भाई the in terrestrial ecosystem such as forest maximum energy, तो फॉरेस्ट में लार्ज बायोमास और ट्री, हैवी ट्री होते हैं, तो energy available at which trophic level, तो आप समझ सकते हैं कि सबसे ज्यादा T one PP primary producer. Clear, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। तो 38 क्वेश्चन जो आपका उसका आंसर क्या है, थर्ड है। नेक्स्ट आप देखिएगा 39, तो question number 39, the rate at which light energy converted into chemical of organic molecule is the ecosystem. आप भी समझ सकते हैं कि भाई यूनिट टाइम में जो ऑर्गेनिक मैटर के सिंथेसिस है वो है जीपीपी, ग्रोस प्राइमरी प्रोडक्टिविटी। जो टोटल ऑर्गेनिक फूड है जो सनलाइट केमिकल में कन्वर्ट होती है सोलर एनर्जी, वो आपका जीपीपी हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं कि question number 40, consider the following, macromolecule है, सेल्स है, टिश्यू है, ऑर्गन है, ऑर्गेनिज्म, पॉपुलेशन, कम्युनिटी, बायोम, यानी ये आपको सारे level of organisation. First of all आप जानते हैं फिजिकल हायरार्की, यानी जब लाइफ का इवोल्यूशन हुआ, केमिकल इवोल्यूशन ऑफ लाइफ या life originate in water through chemical evolution, तो atom, molecule, macromolecule, biomolecule, सब सेलुलर कंपोनेंट, सेल का एग्जिस्टेंस, एक कंप्लीट स्ट्रक्चर का सेल आप तो लाइफ का एग्जिस्टेंस है, इंडिपेंडेंट एग्जिस्टेंस, स्वतंत्र अस्तित्व। उसके बाद biological hierarchy, cell, cell organ, tissue, tissue, organ, organ system and organism. Organism में भी यूनिसेलुलर और मल्टीसेलुलर। अब ऑर्गेनिज्म से आपकी इकोलॉजिकल हायरार्की है, तो ऑर्गेनिज्म, फिर एक ऑर्गेनिज्म का जो नंबर उसने इंक्रीज किया रिप्रोडक्शन के थ्रू, तो अपना स्पीसीज या पॉपुलेशन। देन एक पर्टिकुलर एरिया में एक पॉपुलेशन की पॉसिबिलिटी नहीं है, अकेला तो कोई भी एक ट्री भी जो ऑटोट्रोप होता है वो भी सर्वाइव नहीं कर सकता है। तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप की जो पॉपुलेशन है, तो assemblage of population in a particular area, assemblage of population their interactions, जिनके आपस की अन्योन्य क्रियाएं और समष्टियों का एक समूह होगा, दैट इज बायोटिक कम्युनिटी। और वो आप जानते हैं कि उस एग्जिस्टेंस इकोसिस्टम का फंक्शनल एग्जिस्टेंस कब हो पाया, क्योंकि प्रोड्यूसर्स थे, सनलाइट एंट्रैप किया, प्रोडक्टिविटी, फिर अवेलेबल फूड एनपीपी, फिर कंज्यूमर ने उनको फीड किया, क्लियर, तो ये एनर्जी फ्लो हो गया, फिर डेथ हुई तो डिकम्पोजिशन। तो फंक्शनल एग्जिस्टेंस के लिए आप जानते हो कि इकोसिस्टम के लिए बायोटिक कम्युनिटी लेवल आया, यानी जैव समुदाय, बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि बायोटिक कम्युनिटी के अंदर आप अगर एबायोटिक फिजिकल एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट जोड़ देते हैं तो आपका क्या होगा, इकोसिस्टम हो गया, क्योंकि बायोटिक कम्युनिटी the assemblage of population in a particular area, clear, और वो उसका स्पीसीज कॉम्पोजिशन जो स्ट्रक्चरल है, और स्ट्रक्चरल अगर एक बार तो फंक्शन अपने आप ही करवाएगा, यस, क्लियर। तो ये देखते हैं आप। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन नंबर 41, small standing crop of phytoplankton support large number of zooplankton, large standing crop, कि पादप फलों की छोटी सस्य फसल जंतु फलों की बड़ी को मतलब सपोर्ट करती है। इसलिए आप जानते हो कि जो एक्वेटिक इकोसिस्टम होते हैं, स्पेशली जो ओशियंस हैं, तो ओशियंस में 100% जो पिरामिड है वो पिरामिड आप जानते हो कि इन्वर्टेड होगा। Clear, primary producer PP, primary consumer PC, SC और टीसी। क्लियर, तो ये देखते हैं कि ओशियंस में आपका इन्वर्टेड होगा। फिर कहते हो कि भी लेक है, तो लेक के स्मॉल पॉन्ड में स्पिंडल हो सकता है क्योंकि वहां फाइटोप्लैंक्टन का बायोमास तो कम होगा, फिर जू प्लैंक्टन का ज्यादा होगा, बट स्मॉल फिश की संख्या कम होगी, पॉन्ड का साइज स्मॉल होने के कारण लार्ज होगी नहीं, तो हो सकता है कि वो स्पिंडल भी हो। तो यहाँ दे रखा है कि भी इन्वर्टेड हो सकता है, अपराइट नहीं हो सकता, स्पिंडल हो सकता है। Never inverted in aquatic ecosystem, जलीय पादप कभी भी उल्टे नहीं होंगे, तो ये भी आपका क्या हो गया, रॉन्ग हो गया। फिर आपसे पूछा है कि भाई ये फाइटोप्लैंक्टन की जो स्मॉल है वो लार्ज को यहाँ कर रही है, तो इसके अकॉर्डिंग तो आप फिर आंसर आपका क्या होगा, इन्वर्टेड ज्यादा करेक्ट होगा। स्पिंडल में भी पॉसिबल, बट यहाँ इन्वर्टेड ज्यादा करेक्ट होगा। तो 41 जो आपका बेटा क्वेश्चन है, तो 41 का आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन कहते हैं कि भाई यहां पर कुछ कंसिडरेंट दिया, जब कंडीशन देगा स्मॉल लेक या पॉन्ड की तो फिर आपको स्पिंडल में भी पॉसिबल। क्लियर। फिर आप देखते हैं कि अपन question number 42, the difference between grazing food chain and detritus food chain is, चारण खाद्य श्रृंखला और अपरद खाद्य मध्य अंतर क्या है? भाई source of energy for initial organism, हाँ इनिशियल ऑर्गेनिज्म के लिए अगर सनलाइट सोर्स है, directly depend on sunlight in grazing food chain, क्योंकि पीपी से स्टार्ट होगी primary producer, primary consumer, secondary consumer, but आप जानते हो कि डेट्रिटस में डायरेक्टली सनलाइट की रिक्वायरमेंट नहीं है, तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट हो गया। Source of energy for primary consumer ऐसा नहीं है, feeding efficiency of primary producer नहीं, डेड ऑर्गेनिक मैटर ऐसा नहीं है। क्लियर, ऑल दे दिया आपको सभी के लिए, तो ऐसा नहीं है। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 43, consider the following food chain. इस फूड चेन को आप देखिए, डेट्रिटस फूड चेन है, क्योंकि सबसे पहले आपको डेट्रिटस जो dead remain of plant animal बता रखा है, फिर डेट्रीवर्स जो आपके डेट्रीवर्स है, और डिकम्पोजर। क्लियर, तो ये डिकम्पोजर आपको बता रहा है बैक्टीरिया फंजाई को, फिर डेट्रीवर्स, फिर मिनरलाइजेशन आगे की प्रोसेस होगी, लेकिन ये, ये प्रीडेटर आ जाते हैं क्योंकि फिर डीएफसी बाद में जीएफसी से कनेक्ट हो जाती है। तो which one is not correct, कौन सा एक सही नहीं है? This food chain present in all ecosystem, ये खाद्य श्रृंखला सभी पारितंत्र में, हाँ जनरली ये इसका मेजर कंडक्ट है टेरेस्ट्रियल में, बट एक्वेटिक में भी तो हो सकता है ना, जैसे जीएफसी टेरेस्ट्रियल में भी होता है। Clear, it begin with dead organic matter, ये भी करेक्ट है। Source of energy solar radiation, ये नहीं है। It lead mineral cycling in nature, ये भी करेक्ट है। भाई इसमें सोलर रेडिएशन की डायरेक्ट रिक्वायरमेंट नहीं है। तो जो क्वेश्चन आपका है, अ, 43, उसमें आप जानते हैं कि जो आंसर आपका हो जाएगा, भाई आपसे पूछा है कि नॉट करेक्ट, तो थर्ड आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर, नेक्स्ट आप देखिएगा Question number 44, an association of individuals of different species living in the same habitat having functional interaction. एक ही आवास में रह रही विभिन्न स्पीसीज की व्यष्टियों का पारस्परिक संबंध और क्रियात्मक क्रिया करना। अभी अपने बात की थी ना कि असेंबलेज ऑफ पॉपुलेशन, तो एक पर्टिकुलर एरिया में तरह तरह की पॉपुलेशन है, उन पॉपुलेशन के आपस के इंटरेक्शंस, तो आपका फॉर्म होता है बायोटिक कम्युनिटी, जैविक समुदाय। यहाँ पर Best आपका होगा बायोटिक कम्युनिटी, क्लियर, जैव समुदाय होगा, है ना। अब आप जानते हैं कि, अ, फिर क्वेश्चन नंबर, अ, 45, तो 45 क्वेश्चन आप देखिएगा, 44 आपका क्वेश्चन हो चुका है और उसके बाद है 45, 45 में 4 आपका 45, which of the following is not a characteristic of artificial ecosystem, निम्न में से कृत्रिम उत्पाद चारित्रिक लक्षण नहीं है। तो भाई लिटिल डाइवर्सिटी, तुम जानते हो कि कृत्रिम पारितंत्र होता है, आर्टिफिशियल है तो डाइवर्सिटी लिटिल ही होगी, कमी होगी, इंटरेक्शन भी कम होगी तो स्टेबिलिटी भी कम होगी, तो सिंपल फूड चेन होगी वहां पर, क्योंकि कॉम्प्लेक्स फूड वेब पॉसिबल नहीं है। लैक सेल्फ रेगुलेटरी मैकेनिज्म, हाँ self regulatory mechanism natural ecosystem में ज्यादा अच्छी होती है, बट लेस प्रोडक्टिविटी ये गलत हो गया, क्योंकि एक ही चीज होती है जो शुगर फील्ड ही होते हैं, यानी जो आर्टिफिशियल इकोसिस्टम की प्रोडक्टिविटी जनरली नेचुरल से बहुत हाई तो नहीं होती है, ट्रॉपिकल की तो हाई होगी बट फिर भी हाई होती है, लेस नहीं होती है। तो आप जानते हैं कि, अ, लक्षण नहीं है, ये आपसे पूछा है, क्लियर। फिर आप देखिएगा कि क्वेश्चन आपका हो गया 46, if the phytoplankton are removed from the ocean then, भाई अगर समुद्रों से फाइटोप्लैंक्टन को रिमूव कर दिया जाए तो आप भी दिमाग लगे फाइटोप्लैंक्टन को रिमूव कर दिया तो प्राइमरी प्रोड्यूसर ही फाइटोप्लैंक्टन ही है। मैराइन लाइफ को सपोर्ट करते हैं, मैराइन फूड चेन को सपोर्ट करते हैं, फूड चेन आपकी ब्लॉक्ड हो जाएगी। Provide more space to algal growth possible ही नहीं। प्रोड्यूसर कैन ग्रो इजीली, भाई प्रोड्यूसर तो वही फाइटोप्लैंक्टन he. Food chain will be disturbed, तो आपका आंसर थर्ड हो गया, क्लियर। और डीजल ऑक्सीजन इंक्रीज कैसे होगी, भाई फाइटोप्लैंक्टन ही हटा दिए जाएंगे तो ऑक्सीजन कहां से आएगी वहां पर, बल्कि बीओडी आपकी इंक्रीज हो जाएगी, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 47, phytoplankton, zooplankton, small fish, large fish. तो ये एक एक्वेटिक फूड चेन है जहां फाइटोप्लैंक्टन प्राइमरी प्रोड्यूसर है, इनका स्टैंडिंग क्रॉप जू प्लैंक्टन के कंपैरिजन में कम होता है, अपने से ज्यादा स्टैंडिंग क्रॉप वालों को सपोर्ट करते हैं कि उनका बायोटिक पोटेंशियल क्या है, हाई है। हाँ, फिर तब आप जानते हो कि ओशियंस के अंदर इन्वर्टेड आपका होता है, phytoplankton, zooplankton, small fish, large fish. In this food chain which trophic level have maximum biomass in ocean. आपको ओशियन दे दिया गया है कि महासागरों में किस पोषक स्तर पर सर्वाधिक जैवभार होगा, तो वही ओशियंस का तो अगर अपन बायोमास का पिरामिड लेंगे तो इन्वर्टेड होगा, तो PP primary producer, phytoplankton PC primary consumer, zooplankton SC secondary consumer, small fish और then large fish. तो लार्ज फिश का ही होगा, यानी ट्रॉफिक लेवल फोर। क्लियर? तो ट्रॉफिक लेवल फोर यहाँ दे रखा है। हाँ, अगर यहाँ अगर अपन ओशन की जगह लेक या पॉन्ड देते तो फिर आप जानते हो कि स्मॉल फिश का नंबर कम होता है कंपेरेटिव उसकी स्मॉल साइज से, तो फिर जू प्लैंकटन हो जाता। सेकंड बट यहाँ पर आपने ओशियंस दे दिया, यस। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका 47 है और 47 का आपका आंसर है फोर, ट्रॉफिक लेवल फोर आपका हो गया। क्लियर? तो यहाँ 47 के अंदर अपने आंसर क्या दे दिया भाई, फोर दे दिया। नेक्स्ट अपन बढ़ते हैं, देखिएगा question number 48, which statement is incorrect, निम्न में से कौन सा कथन असत्य है? तो देखिएगा trophic level represent functional not a species such as, बिल्कुल करेक्ट है ये एनसीईआरटी का स्टेटमेंट अभी अपने बताया था कि ट्रॉफिक लेवल किसी स्पीसीज को नहीं, एक फंक्शनल रोल या फंक्शनल पैरामीटर को रिप्रेजेंट करता है, क्योंकि स्पीसीज तो अपना ट्रॉफिक लेवल चेंज कर सकती है फूड बिहेवियर के according. A same species may occupy more than one trophic level in same ecosystem at same time, ये भी करेक्ट है। In most ecosystem all pyramid of energy are upright, ये भी करेक्ट है, सभी में अपराइट ही होता है। Energy at high trophic level is more as compare to lower trophic level, physically strong, ये गलत हो गया कि हाई ट्रॉफिक लेवल पर तो एनर्जी कम होगी, जो टॉप आपके कार्निवोर्स से फिजिकली वीक होते हैं भाई, वैसे आप जनरली देखते हो कि वो एनर्जी के बेसिस पे कमजोर होते हैं, तो आप जानते हो कि यहाँ से आपसे इनकरेक्ट पूछा है तो फोर स्टेटमेंट आपका क्या हो गया, इनकरेक्ट हो गया। तो 48 का आंसर क्या हो गया अभी, फोर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 49, total amount of living organic matter present particular area particular time, बार बार आपको बता चुके हैं स्टैंडिंग क्रॉप आपकी होगी, तो स्टैंडिंग क्रॉप क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 50, the significance of stratification, स्तरीकरण का क्या महत्व है? तो एनसीईआरटी ने इकोसिस्टम फर्स्ट पेज पे लिख रखा है maximum utilization of resources of a biotic community, clear, एक जैविक समुदाय संसाधन अधिकतम उपयोग, क्लियर है। Maximum utilization of resources of a biotic community, rapid decomposition, clear, maximum utilization of resources of a given habitat. तो आप समझ सकते हैं कि जो 50 आपका क्वेश्चन है, 50 क्वेश्चन का आंसर आपका क्या होगा, 4, क्योंकि एक ही आवास में संसाधनों का अधिकतम उपयोग, एक पर्टिकुलर हैबिटेट में स्ट्रेटा होंगे, जैसे कि हर्ब है फर्स्ट पे, हर्ब, फिर आप जानते हो कि सर्ब और फिर ट्रीज आपके हैं, तो मैक्सिमम यहाँ पर आपको दे दिया कि मैक्सिमम यूटिलाइजेशन नहीं, maximum utilization resources of a given habitat, तो हैबिटेट के लिए आपका स्ट्रेटिफिकेशन होता है, क्लियर। और आप जानते हैं कि स्तरीकरण का महत्व आपका यही है, क्लियर। तो आप देखिएगा कि यहाँ according question four answer more correct है। नेक्स्ट आप देखिएगा कि question number 51, how many of the given example are carnivores not a predator. दिए गए उदाहरण में कितने उदाहरण मांसाहारी के हैं पर वे परभक्षी नहीं है। भाई जनरली जो लिविंग को किल करता है, कैच, किल और ईट, वो प्रीडेटर होता है। और आप समझ सकते हैं कि लॉयन प्रीडेटर है, स्नैक प्रीडेटर है, पिकॉक भी प्रेडेटर, रैबिट है, बट वल्चर ये गिद्ध होते हैं ना, स्क्वेंजर होते हैं, ये मरे हुए को खाते हैं, तो फिर जो मरे हुए खाएंगे तो फिर प्रेडेटर नहीं होंगे, स्क्वेंजर आपके हो गए। क्लियर? तो आप जानते हो कि गिद्ध नहीं होगा यहाँ पर, आंसर आपका क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा question number 52, which of the following is not an example of parasitic adaptation. निम्न में से कौन सा परजीवी अनुकूलन? भाई जितने भी जो एंडोपैरासाइट है वो होस्ट की बॉडी में रहते हैं, तो बहुत सारा एडेप्टेशन। सबसे पहले लॉस ऑफ सेंसरी ऑर्गन, संवेदी अंगों का अभाव, लॉस ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, क्यों? वो डायरेक्टली डाइजेस्ट फूड को एब्जॉर्ब करते हैं, आप जूलॉजी में बहुत अच्छे सीखते हैं। फिर आप कहते हैं कि लॉस ऑफ अननेसेसरी ऑर्गन, अनावश्यक अंगों का अभाव कर लेते हैं। फिर उनमें हुक्स है, सकर है, ये होते हैं, एडेसिव ऑर्गन्स होते हैं, आसंजक अंग होते हैं, और हाई बायोटिक पोटेंशियल होता है भाई। क्लियर? तो loss of unnecessary organ correct है, प्रेजेंस ऑफ एडेसिव ऑर्गन, चूसक अंगों, एडेसिव हुक्स है या सकर है, लॉस ऑफ डाइजेस्टिव ये भी करेक्ट है, बट लो रिप्रोडक्टिव ये तो बहुत रॉन्ग हो गया, क्योंकि उनका हाई बायोटिक पोटेंशियल होता है भाई, हाई बायोटिक पोटेंशियल, उच्च जैव विभव, रिप्रोडक्शन रेट बहुत हाई होती है। तो आंसर आपका क्या हो गया, 4। नेक्स्ट आप देखिएगा, हाँ ध्यान दीजिए बेटा, question number 53, they need a constant supply of energy to synthesize the molecule they require to counteract the universal tendency toward increasing disorderliness above the line indicate. उन्हें निरंतर ऊर्जा की आपूर्ति की आवश्यकता होती है ताकि वे अपेक्षित अणुओं के संश्लेषण कर बढ़ती हुई अव्यवस्था के प्रति सर्वव्यापी प्रकृति के लिए संघर्ष कर सके। ये वाक्य किसको दर्शाता है बेटा? बहुत अच्छा क्वेश्चन है। एनसीईआरटी के अंदर अगर आप एनर्जी फ्लो में देखेंगे तो वहां दे रखा है कि the ecosystem not free from law of thermodynamics. उष्मागतिकी के दोनों ही नियम से फ्री नहीं है। फर्स्ट नियम आपका क्या कहता है उष्मागतिकी का, कि ऊर्जा को न तो नष्ट किया जा सकता है न उत्पन्न किया जा सकता है। Energy neither created not destroyed. Clear? But आप जानते हो कि ये one form to another form में कन्वर्ट होती है, ट्रांसफर होती है, जैसे सोलर एनर्जी केमिकल में रही है, ये तो नॉर्मल बात है। फिर आप कहते हैं बेटा कि जो सोलर रेडिएशंस को तो टोटल का लेस देन 50 आपका पार होता है फोटोसिंथेटिक एक्टिव रेडिएशन, उसका 2 से 10% प्लांट अपने फोटोसिंथेसिस में यूज करते हैं या प्रयुक्त करते हैं। क्लियर? और अगर अपन ISR incident solar radiation 1 to 5 तो 1% अपन सोलर रेडिएशन से लेते हैं। क्लियर? फिर आप कहते हैं कि जो सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल है, सक्सेसिव ट्रॉफिक लेवल है, लोअर ट्रॉफिक लेवल से हाई ट्रॉफिक लेवल पे जब एनर्जी ट्रांसफर होता है तो ओनली 10%। क्लियर? एक लार्ज पार्ट का फ्रैक्शन या लार्ज फ्रैक्शन हीट के फॉर्म में लॉस हो जाता है, लार्ज फ्रैक्शन का लॉस हो रहा है हीट के फॉर्म में। फिर आप जानते हो कि सक्सेसिव में ओनली 10% रूल फॉलो करता है, according rule of ecological 10%, एक स्मॉल पार्ट ही ट्रांसफर होता है। अब आप जानते हो कि ये एंट्रोपी में जो डिस्टर्बेंस है, अव्यवस्था है, इसको आप जानते हैं कि मेंटेन करने के लिए सेकंड लॉ यही तो कहता है ना कि सोलर रेडिएशन की लगातार इनपुट यानी कंटिन्यूसली उनका इनपुट जरूरी है कि सोलर एनर्जी कंटिन्यूसली मिलती रहेगी तो ये इतना बड़ा लॉस जो हीट के फॉर्म में हो रहा है उसको मेंटेन कर देंगे। क्लियर? तो ये अकॉर्डिंग रूल ऑफ या second law of thermodynamics in food chain, ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Clear? They need a constant supply, तो उनको कांस्टेंट सप्लाई की आवश्यकता होती है, नीड होती है सोलर रेडिएशन की, टू सिंथेसाइज द मॉलिक्यूल, ताकि वो लाइट एनर्जी के बाद में CO2 fixation कर सकें। They require to counteract the universal tendency toward increasing disorderliness, कि जो इतना मैक्सिमम हीट के फॉर्म में लॉस हो रहा है उसको मेंटेन कर सकें। क्लियर? तो यहाँ पर सेकंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स आपका एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है। सेकंड आंसर होगा भाई, 53 का आंसर क्या होगा? सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा question number 54, which are is incorrect about ecological pyramid. पारिस्थितिक पिरामिड के संदर्भ में गलत है। तो देखिएगा यहाँ आपको इकोसिस्टम दे रखा है, ट्री डोमिनेंट फॉरेस्ट, और ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम में बायोमास का अपराइट करेक्ट है, एनर्जी अपराइट करेक्ट है, बट नंबर, तो नंबर का आप जानते हैं कि ट्री डोमिनेंट में इन्वर्टेड नंबर का ट्री, बर्ड, पैरासाइट या फिर स्पिंडल करेक्ट है। ओशियंस, ओशियंस में बायोमास इन्वर्टेड, एनर्जी आप जानते हैं अपराइट, नंबर का अपराइट है। क्लियर? फिर आपसे पूछा है ट्री डोमिनेंट, फिर आ गया अपराइट बायोमास का, बट एनर्जी अपराइट, नंबर का इन्वर्टेड, ये भी करेक्ट है, है ना। फिर है ग्रास, तो ग्रास में बायोमास का आपको इन्वर्टेड दे दिया जो रॉन्ग है, क्योंकि ग्रास में तो जनरली बायोमास, एनर्जी और नंबर तीनों ही आपके क्या होते हैं, अपराइट आपके होते हैं। क्लियर? तो यहाँ पर आपसे इनकरेक्ट पूछा है तो आंसर क्या हो गया, 4। तो 54 का जो आंसर है वो 4 है। क्लियर? नेक्स्ट अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 55 और identify the marsh meadow stage from given below seral stages, यानी आपको जो हाइड्रोसेरे की स्टेजेस दे रखी है इसमें से मार्स मिडो क्या है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये डी जो है यहाँ पर आपको दे रखो फ्री फ्लोटिंग आपको स्टेज दे रखी है। फर्स्ट ऑफ ऑल देखिएगा कि फाइटोप्लैंक्टोनिक स्टेज होती है, phytoplanktonic microscopic, microscopic photosynthetic organism, तो फाइटोप्लैंक्टन। फिर आपका होता है सबमर्ज्ड प्लांट, फिर होता है फ्री फ्लोटिंग, फिर आपका होता है रीड स्वैम्प, और रीड स्वैम्प के बाद में आप जानते हैं कि मार्स मिडो। क्लियर? तो रीड स्वैम्प और फिर आपका आंसर क्या भी मार्स मिडो। तो क्वेश्चन नंबर जो आपका 55 है वहां पर आपका आंसर है थर्ड बी। तो यहाँ पर जो बी ऑप्शन है वो है मार्स मिडो का।
बी ऑप्शन है वो किसका अभी? मार्स मिडो का है। क्लियर। और आप जानते हैं कि आपसे पहले भी क्वेश्चन जो पूछा गया है वो पूछा गया है किसका? रीड स्वैम्प का। और ये आपका जो बी ऑप्शन है वो किसका है अभी? मार्स मिडो का है। क्लियर, ये बात आपकी होगी। फिर आप देखिएगा कि नेक्स्ट अपन यहाँ बात करते हैं कि भाई question number 56, the amount of store organic matter in plant tissue after respiratory utilization, कि पादपों में ऊतकों में श्वसन के बाद शेष रही अवस्था जो संग्रहित मात्रा होती है, तो आप जानते हैं कि यूनिट एरिया में यूनिट टाइम में जो टोटल ऑर्गेनिक मैटर सिंथेसाइज होता है, टोटल फोटोसिंथेसिस है, that is GPP, gross primary productivity, सकल प्राथमिक उत्पादकता। रेस्पिरेटरी लॉस को अपन हटा देंगे तो अवेलेबल बायोमास या अवेलेबल फूड आपका क्या होगा? एनपीपी। तो answer will be second. Next आप देखिएगा question number 57, decomposer like fungi and bacteria are, कि अपघटक जैसे कि कवक और जीवाणु हैं, तो जानते हैं कि डीकम्पोजर दे दिया इसलिए फंजाई और बैक्टीरिया वैसे हेटेरोट्रॉफ है। आप कह सकते हैं कि भाई बैक्टीरिया से ऑटोट्रॉपिक रिलेट हो सकते हैं, बट यहाँ डीकम्पोजर तो सेप्रोफाइटिक दे दिया, तो आप समझ ऑटोट्रॉफ नहीं है, हेटेरोट्रॉफ करेक्ट, सेप्रोट्रॉफ्स करेक्ट, कीमोटोट्रॉप नहीं है, तो आप जानते हैं कि सेकंड और थर्ड आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 58, productivity is the rate of production of biomass expressed in term of, उत्पादकता और जैव भार के उत्पादन की दर को अपन तो देखते हैं कि जो प्रोडक्टिविटी होती है जीपीपी होती है, वहां पर रिप्रेजेंट करते हैं। जनरली हिंदी में थोड़ा सा इनकरेक्ट और इंग्लिश से आप इसको फॉलो करें। रिप्रेजेंट अपन ऐसे करते हैं कि किलोग्राम या ग्राम मीटर इनवर्स, और प्रोडक्शन प्रोडक्टिविटी लेंगे तो ईयर, तो ग्राम बटा मीटर स्क्वायर बटा ईयर, तो फिर आपको हो जाएगा gram metre inverse year inverse, और चाहे किलोग्राम ले लें आप। फिर आप एनर्जी के फॉर्म में लें तो किलो कैलोरी बटा मीटर स्क्वायर बटा ईयर, तो फिर आप कह सकते हैं भाई kilo calorie metre inverse year inverse. Clear. तो इसमें अपन एक्सप्रेस करेंगे। अब यहाँ पर आपका सेकंड हो जाएगा और आप समझ सकते हैं कि फोर आपका हो जाएगा, तो सेकंड और फोर यानी 58 क्वेश्चन जो आपका है, तो 58 का आपका आंसर है थर्ड। क्लियर। फिर अपन कहते हैं 59, तो question number 59, an inverted pyramid of biomass can be found in which ecosystem. तो भाई इन्वर्ट, इन्वर्टेड, इन्वर्टेड कहां पर है? फॉरेस्ट, मैराइन, ग्रासलैंड, टुंड्रा, लेकिन किसका? बायोमास का। तो बायोमास का ओशियंस मैराइन फॉर्म में हो गया। सेकंड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा कि क्वेश्चन 59 का आपका सेकंड हो गया। फिर 60 क्वेश्चन, तो 60 question, which of the following not a producer, इनमें से कौन सा प्रोड्यूसर नहीं है? स्पायरोगैरा ग्रीन एल्गी प्रोड्यूसर है, वॉलवॉक्स ग्रीन एल्गी प्रोड्यूसर है, नॉस्टॉक बीजी है बट प्रोड्यूसर है, क्लियर। बट एगेरिकस मशरूम तो फंजाई है, ऑल फंजाई आर हेटेरोट्रॉफ्स, तो एगेरिकस मशरूम है, फंजाई है, हेटेरोट्रॉफ है। सेकंड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 61, Which of the following ecosystem is most productive in term of net prime net primary production? शुद्ध प्राथमिक उत्पादन के संदर्भ में कौन सा पारितंत्र सबसे अधिक है? भाई जो टोटल एनपीपी 170 बिलियन टन, उसमें 115, 115 टेरेस्ट्रियल की और 15 ही है ओनली एक्वेटिक की। उसमें टेरेस्ट्रियल में सबसे Best है जो सबसे ज्यादा प्रोडक्टिव है tropical rain forest, TRF. Clear. Next देखते हैं अपन कि भी question number 63, 62, pyramid of number is, संख्या के पिरामिड है, ऑलवेज अपराइट पॉसिबल नहीं है, ऑलवेज इन्वर्टेड पॉसिबल नहीं है, आइदर अपराइट और इन्वर्टेड, यह या तो सीधे या उल्टे। भाई संख्या के ग्रासलैंड में अपराइट होंगे, pyramid of number in grassland upright, pyramid of number in ocean upright. Clear. Pyramid of number in tree dominant ecosystem may be inverted और स्पिंडल। तो आप समझ सकते हैं कि भी pyramid of number either upright और इन्वर्टेड हो सकते हैं। नेक्स्ट अपन कहते हैं question number 63, approximately how much of the solar energy that fall on the leaves of a plant is converted to chemical energy by photosynthesis. लगभग कितनी सौर ऊर्जा जो पादप की पत्तियों पर गिरती है प्रकाश संश्लेषण और रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित की जाती है? भाई जो टोटल सोलर रेडिएशन है उसका लेस देन 50 आपका होता है पार। अब फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन जो लीव्स पे आती है यानी विबग्योर 400 नैनोमीटर से 700 नैनोमीटर, उसका 2 से 10% यूज करते हैं प्लांट। क्लियर। तो ये आपका 2 से 10 हो गया। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 64, among the following where do you think the process of decomposition would be fastest? निम्न में से किसमें जहां आप सोचते हैं कि अपघटन प्रक्रम तीव्रतम होगा? तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। भाई ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में अंटार्कटिका में तो लो टेम्परेचर है, शुष्क क्षेत्र में मॉइस्चर नहीं है, एल्पाइन में लो टेम्परेचर है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में थ्रू आउट ईयर, पूरे वर्ष भर, throughout year high temperature high rainfall, तो high temperature high moist condition high humidity, high temperature high rainfall high humidity और हाई प्रोडक्टिविटी वहां पर है। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पर डिकम्पोजिशन फास्टेस्ट होगा। क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं question number 65, primary productivity depend on, प्राथमिक उत्पादकता निर्भर करती है प्लांट के टाइप पर भी, सी थ्री या C four, C four more productive होते हैं। Plant species inhabiting particular area, availability of nutrient है, फोटोसिंथेटिक कैपेसिटी है, सारे आपके हो जाएंगे। भाई एक सुनिश्चित क्षेत्र में पादप प्रजातियां, पोषकों की उपलब्धता, पादप के प्रकाशन क्षमता, सी थ्री या सी फोर, तो ऑल ऑफ these आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number 66, which of the following is not come under detritus. निम्न में से कौन डेट्रिटस यानी अपरद के अंतर्गत नहीं आते हैं? तो अलाइव प्लांट एनिमल, हाँ भाई जीवित पादप जंतु थोड़े आएंगे, पादप या जंतु डेड हो जाते हैं तो डेड प्लांट एनिमल या डेड प्लांट रिमेन, पादप की शाखा पत्ती, dead plant remain, dead animal remain और फिकल मैटर, ये हो सकता है। तो faecal matter, dead plant remain, dead animal remain, ये 100% हो सकता है, but alive plant animal and जीवित पादप जंतु कभी नहीं हो सकता। क्लियर। तो फर्स्ट आपका आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आपका है 67, Match the column, column का मिलान कीजिएगा। लीचिंग क्या है? वाटर सोल्यूबल इनऑर्गेनिक या some organic nutrient go down into the soil, जो प्रिसिपिटेशन हो जाता है, परकोलेटेड हो जाते हैं, अनअवेलेबल हो जाते हैं, करेक्ट है। Fragmentation, break down of detritus into smaller particle, correct है। Catabolism, bacteria fungal enzyme degrade detritus into simple inorganic. भाई जब बैक्टीरिया फंजाई वहां डाइजेस्टिव एंजाइम सिक्रेट करते हैं तो इनसोल्यूबल कॉम्प्लेक्स को पहले सोल्यूबल सिंपल ऑर्गेनिक में, फिर एब्जॉर्ब करके इनऑर्गेनिक में। तो आप जानते हैं कि 1 2 3 ABC, 1 2 3 ABC, correct. फिर आप देखिएगा question number 68, which ecosystem is not depend on sun as source of energy. भाई एनर्जी के सोर्स में कौन सा डिपेंड नहीं है, है ना? तो deep sea hydrothermal vent correct है, क्योंकि डीप सी हाइड्रोथर्मल वेंट पे सोलर रेडिएशन पहुंचती नहीं, वहां केमोसिंथेटिक पावर्ड इकोसिस्टम है, कीमोसिंथेटिक बैक्टीरिया वहां पर हो सकते हैं। फिर देखिएगा रिवर इकोसिस्टम डिपेंड है, डेजर्ट है, कोरल है, ये डिपेंड है बट ये नहीं है, क्लियर। तो आप 100% आंसर हो गया। नेक्स्ट देखिएगा question number 69, in aquatic ecosystem primary producer are. भाई पादप जलीय पारितंत्र में, तो ये आपके इकोसिस्टम इंट्रोडक्शन वाली फर्स्ट पेज पे बहुत अच्छा लाइन दे रखा है। पहले आपको स्ट्रेटिफिकेशन स्तर विन्यास बता रखा है कि जहां टॉप लेवल पे ट्री, फिर सेकंड पे सर्ब और फिर आप जानते हैं थर्ड पे आप हर्ब ये होते हैं, तो हाइट के अकॉर्डिंग वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन वहां बता रखा है। फिर आपको एक्वेटिक इकोसिस्टम में भाई फाइटोप्लैंक्टन मैन है ही, photosynthetic, free floating, passively move करते हैं और बहुत ही माइक्रोस्कोपिक फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिज्म है, डायटम, डेस्मेट, बीजीए, एल्गी कुछ है ही, हायर प्लांट भी वेलेस्नेरिया और ये है ही वहां पर, ऑल ऑफ the above आपका हो जाएगा। 70 क्वेश्चन आप देखिएगा, क्वेश्चन नंबर 70, ये आपका 70 क्वेश्चन है। यहाँ देखिएगा ए बी सी, तो ए यहाँ पर क्या है, प्राइमरी प्रोड्यूसर, ये प्राइमरी कंज्यूमर, ये सेकेंडरी कंज्यूमर, ये टर्सरी कंज्यूमर, ये पिरामिड है, ये पिरामिड ऑफ नंबर है। The given figure pyramid of grassland, grassland में फिगर आपको नंबर दे रखे, नंबर का पिरामिड हो गया, तो नंबर के अपराइट होते हैं। अब नंबर ग्रेजुअली सबसे ज्यादा नंबर प्रोड्यूसर का होगा वहां पर, जनरली टेरेस्ट्रियल में ग्रासलैंड में प्रोड्यूसर का नंबर सबसे ज्यादा है। तो यहाँ देखिएगा कि ये जो 54 आपका है, ये आप समझ रहे हैं कि ये किसका नंबर है, नंबर किसका है भाई, प्रोड्यूसर का। फिर आपका ये नंबर हो जाएगा, फिर ये नंबर और फिर 3 आपका हो जाएगा, क्लियर। तो ये आपका 100% क्वेश्चन का आंसर आपका क्या हो जाएगा, थर्ड हो जाएगा, क्लियर है, है ना। यहाँ ये कॉमा है भाई, पॉइंट नहीं है, तो ये आपका थर्ड आंसर हो जाएगा इजी वे के अंदर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 71, in ecological succession change is, पारिस्थितिक अनुक्रमण में परिवर्तन है। तो सक्सेशन में आपको बहुत अच्छे से दे रखा है कि सीरीज और सिक्वेंशियल और ग्रेजुअली चेंजेज है। तो आप जानते हैं कि ग्रेजुअल और प्रेडिक्टेबल, धीरे धीरे और आकलित, जिसमें आप पूर्व अनुमान भी लगा सकते हैं, प्री डिटरमाइन भी हो जाता है, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 72, secondary succession is not possible at which site. निम्न में से किस स्तर पर सेकेंडरी पॉसिबल नहीं है? भाई प्राइमरी कहां होता है, नो एनी ऑर्गेनिक मैटर, जहां कोई टाइप का ऑर्गेनिक मैटर नहीं है, जहां पाइनियर आपके लाइकेन आते हैं, फिर लाइकेन मान लो रॉक पे आए, फिर उनकी कुछ की डेथ हुई, तो some amount of organic matter अब सोइल फॉर्म हुआ, फिर धीरे धीरे मॉस, हर्ब, सर्ब, है ना। तो आप जानते हैं कि बर्न फॉरेस्ट पे तो सेकेंडरी सक्सेशन पॉसिबल है, एबडोनन फार्मलैंड जो छोड़ी गई या त्यागे गए कृषि लैंड है यहाँ पर भी पॉसिबल है। कट फॉरेस्ट, भाई फायर्ड और कट फॉरेस्ट हुए हैं तो वहां तो सोइल तो है ही, ऑर्गेनिक मैटर तो है ही, वो किसी कारण से आप जानते हो कि एंथ्रोपोजेनिक या नेचुरल डिस्टर्बेंस वो खत्म हो गया तो वो सेकेंडरी। बट आप जानते हो रिसेंट वोल्केनिक इरप्शन, ज्वालामुखी का तुरंत ठंडा हुआ जो लावा होता है वहां नो एनी ऑर्गेनिक मैटर, ज्वालामुखी का तुरंत ठंडा हुआ लावा है, न्यूली फॉर्म पॉन्ड है, क्लियर, और बेरन रॉक है, नो एनी ऑर्गेनिक मैटर, तो वहां पर आपको होता है primary succession, clear. Sand dunes हो गए। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 73, land that have been flooded have which type of succession, कि बाढ़ से प्रभावित है, बाढ़ग्रस्त या भूस्खलन हो गया, कटे जले one, cut and fire forest है, तो वहां सेकेंडरी सक्सेशन होता है, क्लियर है ना। अब आप ध्यान दीजिएगा question number 74, hydrarch and xerarch are succession of जलारंभी तथा शुष्कारंभी। तो जो भी आपको सक्सेशन दे रखा है इकोलॉजी में, प्लांट सक्सेशन दे रखा है, भाई जियार्क में आप जानते हो पाइनियर आपके lichen, crustose lichen, foliose lichen, then moss, polytrichum, herb, shrub और ट्री मीजोफाइट्स हो गए। ऐसे ही हाइड्रार्क में फाइटोप्लैंक्टोनिक, फिर सबमर्ज्ड है, रीड स्वैम्प, मार्स मिडो है, तो वो सब आपके क्या है भी यहाँ पर hydrarch and xerarch succession of plant, plant का सक्सेशन है, क्लियर। एनिमल वो आ जाते हैं बट एनिमल का सक्सेशन नहीं, प्लांट कम्युनिटीज का सक्सेशन है, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 75, on a bare rock when primary succession take place what will be correct sequence of life from beginning. खाली और नग्न चट्टानों पर जब प्राथमिक अनुक्रमण होता है तो ये बेटा क्या है, जीरो सिरे। अभी मैंने बताया कि जीरो सिरे में जिरिक टू मिजिक, और जीरो सिरे में ये जो बेरन रॉक होती हैं इनके ऊपर पाइनियर के फॉर्म में सबसे पहले lichen, crustose and foliose, then आप समझ सकते हैं कि मॉस, पॉलीट्राइकम, ब्रायोफाइटा में, फिर आप जानते हो कि हर्ब और ट्री। अब यहाँ देखिएगा कि बिग ट्री पॉसिबल ही नहीं पाइनियर के फॉर्म में, फिर आप कह रहे हो कि भी ब्रायोफाइट्स पॉसिबल नहीं, भी लाइकेन, तो लाइकेन, क्रस्टोज, फोलियोज, ब्रायोफाइट्स में मोसेस, पॉलीट्राइकम, then herb और सर्ब एंड बिग ट्री आपका हो सकता है, ये पॉसिबल है। लाइकेन के बाद सीधे बिग ट्री पॉसिबल नहीं है, क्लियर। तो थर्ड आपका आंसर हो जाएगा 100%। अच्छा क्वेश्चन है। नेक्स्ट आप देखिएगा तो क्वेश्चन नंबर देखिएगा 76, given below certain statement related to carbon cycle. नीचे कुछ कथन दिए गए कार्बन चक्र के रिलेटेड, इनमें से कितने कथन गलत हैं, क्लियर, कितने रॉन्ग स्टेटमेंट है ये पूछा है। Dead organism have no contribution in carbon cycle, ये रॉन्ग है। डेड ऑर्गेनिज्म का भी रोल होता है, क्लियर, क्योंकि डेड ऑर्गेनिज्म का डिकम्पोजिशन होता है तो बैक्टीरिया, फंजाई डिकम्पोजिशन प्रोसेस के थ्रू CO2 release करते हैं। डेड ऑर्गेनिक में जो ऑर्गेनिक स्टोर है उसको रिलीज करते हैं, तो रॉन्ग स्टेटमेंट हो गया। Annually four into ten to thirteen kilogram of carbon fixed in the biosphere through the photosynthesis, ये करेक्ट है।
प्रतिवर्ष जो पादप है चार इंटू दस का तेरह किलोग्राम कार्बन स्थिर करते हैं। और higher the human population pollution higher the CO2 atmosphere, जितनी पॉपुलेशन होगी उतना ही बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल होगा या फिर respiration. Clear. Massive burning of fossil fuel contribute the rise of CO2 content, ये भी करेक्ट है। तो और सारे करेक्ट है, एक स्टेटमेंट रॉन्ग है, आंसर आपका क्या हो जाएगा, फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट देखिएगा question number, question number 77, who of the following have very recently tried to put price tag on natural life support system. हाल ही में प्रकृति के जीवन समर्थक सेवाओं पर एक कीमत निर्धारित, एक प्राइस टैग लिया गया था कि जो इकोसिस्टम सर्विसेज होती है, पारितंत्र सेवाएं होती है, रॉबर्ट कॉस्टेंजा उसके साथियों ने 30 ट्रिलियन जो यूएस डॉलर होते हैं पर ईयर, तो यहाँ पर आपका होगा रॉबर्ट कॉस्टेंजा, यानी ये आपका थर्ड आपका हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा क्वेश्चन नंबर 78, तो which is are statement are correct, निम्न में से कौन से कथन सही है? Ecology at the organismic level is essentially physiological ecology, जीव स्तर पर पारिस्थितिक आवश्यक रूप से क्रियात्मक होती है, है ना, यानी आप जानते हैं फिजियोलॉजिकल इकोलॉजी है, ये करेक्ट है। Ecosystem is a structural unit of landscape, हाँ लैंडस्केप का हो सकता है। Landscape is a structural unit of ecosystem, ये रॉन्ग है क्योंकि वो लार्ज यूनिट है। बायोम और लैंडस्केप तो आपका लार्ज है। Clear. Ecology at the organismic level essentially genetic, ये गलत आपका हो जाएगा। तो ए बी करेक्ट है, आप समझ सकते हैं यहाँ पर A B are correct. Clear. तो क्वेश्चन नंबर जो आपका 78 है, आंसर आपका क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 79, function of ecosystem, productivity, decomposition, energy flow, nutrient cycling, चारों ही फंक्शन है ना, दो मेन फंक्शन है, इसेंशियल है, एनर्जी फ्लो, न्यूट्रिएंट साइकिल, बाकी चारों ही फंक्शन है, करेक्ट है। क्लियर। फिर आप कहते हैं कि भाई the structure of the biome is mainly decide by which abiotic factor, biome की संरचना मुख्यतः किस अजैविक कारक से निर्धारित होती है? तो टेम्परेचर और एनुअल प्रेसिपिटेशंस, जो रेनफॉल और स्नोफॉल यानी जो एनुअल प्रेसिपिटेशंस है बहुत आपका आंसर हो जाएगा। ये एनसीईआरटी का चैप्टर में दे रखा है। क्लियर। तो इस प्रकार आप देखिएगा कि क्वेश्चन आपका 80 हो गया। क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं, तो नेक्स्ट आप देखिए बेटा question number 81, considering the major type of nutrient cycle which of the following is different than other. पोषण चक्रण के प्रकारों के आधार पर निम्न में से कौन सा दूसरों से भिन्न है? भाई जो बायोजियोकेमिकल साइकिल है टू टाइप के होते हैं, दो मेजर टाइप होते हैं, गैसियस और सेडिमेंट्री। गैसियस का रिजर्वायर एटमॉस्फेयर है और जो सेडिमेंट्री साइकिल है उनका रिजर्वायर आपका रॉक है। क्लियर। अब आप जानते हो कि नाइट्रोजन है, कार्बन है, ये सब आपके हैं गैसियस साइकिल, ऑक्सीजन है, बट आप जानते हो कि फॉस्फोरस और सल्फर सेडिमेंट्री है, तो यहाँ ऑक्सीजन साइकिल, Carbon cycle, nitrogen cycle, ये गैसेस है, बट फॉस्फोरस एक सेडिमेंट्री साइकिल है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेकंड आंसर आपका हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 82, given below is one of the type of ecological pyramid, this type represent. नीचे दिए गए पारिस्थितिक पिरामिड का एक प्रकार है जो किसको प्रदर्शित करता है। तो जनरली देखिएगा ये स्पिंडल टाइप के हैं। स्पिंडल टाइप के पिरामिड है ना, वो दो जगह दो कंडीशन में आपके फॉर्म होते हैं स्पिंडल। क्लियर? आप समझ सकते हैं कि या तो ट्री डोमिनेंट हो, ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम हो, ट्री डोमिनेंट, और ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम पे नंबर का, ट्री डोमिनेंट में भी नंबर का, क्लियर? तो नंबर के अकॉर्डिंग सिंगल ट्री हो जाएगा, फिर इंसेक्ट, और इंसेक्ट को फीड करने वाले स्मॉल बर्ड और लार्ज बर्ड आपके, क्लियर? तो या तो ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम का नंबर का पिरामिड है, ट्री डोमिनेंट में बायोमास लोगे तो अपराइट आएगा भाई, क्लियर? हाँ, बायोमास का अगर आप ट्री डोमिनेंट का लोगे तो ट्री का बायोमास, फिर आप जानते हो कि बर्ड या जो भी पैरासाइट है, फिर ट्री, इंसेक्ट, फिर आप जानते हैं कि बर्ड स्मॉल और लार्ज बर्ड है, क्लियर? फिर आप कहते हैं कि भी यहां दूसरा आपका जो स्पिंडल होता है वो लेक या स्मॉल पॉन्ड में होता है बायोमास का, स्मॉल पॉन्ड या लेक में, तो लेक या स्मॉल पॉन्ड में फाइटोप्लैंक्टन, फिर जू प्लैंक्टन और फिर स्मॉल फिश का कम due to less size of lake, clear? अब यहाँ एनर्जी पिरामिड पॉसिबल ही नहीं है। Pyramid of biomass in a lake ये करेक्ट है। Pyramid of number in grassland, grassland upright होता है। Pyramid of biomass in a fallow land ये भी पॉसिबल नहीं है, क्लियर? तो आपका आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, सेकंड। नेक्स्ट देखिएगा question number 83, which of the following set include the organism at same trophic level. निम्न में से कौन सा समुच्चय समान पोषक स्तर पर है? यहां देखिए स्पैरो, लॉयन, वॉल्फ पॉसिबल ही नहीं है, वॉल्फ टी थ्री है, टी फोर आपका हो गया, ग्रास ऑफर ये टी टू है, फ्रॉग ये पॉसिबल ही नहीं, स्नैक कार्निवोरस हो गए, बर्ड, फिशेज, मैन ये भी पॉसिबल नहीं, टाइगर, लॉयन, हॉक, पिकॉक ये सारे के सारे टॉप कंज्यूमर है, टीसी है, टॉप कार्निवोरस है, टाइगर है, लॉयन, हॉक का पिकॉक है। जनरली देखो बेटा कि प्लांट का फिक्स होता है प्राइमरी प्रोड्यूसर, फिर आप जानते हैं प्लांट प्राइमरी कंज्यूमर, तो प्राइमरी कंज्यूमर में ट्रॉफिक लेवल टी टू में जैसे कि इंसेक्टिवोरस नहीं, जो आप सबसे समझ सकते हैं कि इंसेक्ट जो प्लांट सैप को फीड करते हैं, फाइटोफेगस इंसेक्ट है, रैबिट है, डियर है, गोट, ये सारे जो जू प्लैंक्टन ये पीसी पे टी टू को कर देंगे। फिर आप जानते हो कि आगे सेकेंडरी कार्निवोर्स आपके होते हैं वॉल्फ फ्री है, फिर टर्सरी जो टॉप कार्निवोर्स हैं टाइगर, लॉयन, हॉक, पिकॉक, तो आंसर आपका क्या हो जाएगा 4।
नेक्स्ट देखिएगा question number 84, number of living in a particular area, mass of living in a particular area और dry weight of living particular, ये भी सही है। Total mass of organic matter in particular area, तो which statement correct for standing crop? A B C correct है, ए बी सी, बट आप जानते हो कि डी इंक्लूड नहीं होगा। टोटल ऑर्गेनिक मास में तो लिविंग और डेड दोनों आ जाएगा, डेड को अपन कंसिडर्ड नहीं करते हैं। नेक्स्ट, नेक्स्ट आप देखिएगा question number 85, how many statement are correct, निम्न में से कितने कथन सत्य हैं? Net primary productivity is available biomass for consumption to heterotroph, net प्राथमिक उत्पादकता विषम पोषियों के लिए उपयोग में उपलब्ध आपका जैव भार है। Net primary productivity is available biomass for consumption of to heterotrophs, ठीक है। फिर secondary productivity is defined as rate of formation of new organic matter by heterotroph, clear, ये भी करेक्ट है, है ना। और the annual net primary productivity of ocean is greater than land, ये रॉन्ग हो गया आपका, क्योंकि एनपीपी टेरेस्ट्रियल रीजन की ज्यादा है। ये अच्छा क्वेश्चन है, बार बार आपका आ चुका है। जो 85 क्वेश्चन आपका है, थर्ड आपका आंसर हो जाएगा, यानी ए बी, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 86, natural reservoir of phosphorus, ये NEET 2013 का क्वेश्चन है। नेचुरल रिजर्वियर फास्फोरस का प्राकृतिक भंडार है, तो आप जानते हैं कि लिथोस्फीयर रॉक, क्लियर। आप जानते हैं बेटा कि जंतु हड्डी में कंटेंट हो सकता है बट सोर्स नहीं है, सोर्स आपका होगा स्थलमंडल चट्टाने, क्लियर। नेक्स्ट अपन बात करते हैं question number 87, which one of the following type of organism occupy more than one trophic level in a pond ecosystem? में पॉन्ड इकोसिस्टम में एक से ज्यादा ट्रॉफिक लेवल कौन ऑक्यूपाई कर सकता है? फ्रॉग नहीं, फाइटोप्लैंक्टन ये तो पीपी है, ऑलवेज टी वन है, जू प्लैंक्टन ये पीसी है, ऑलवेज टी टू है, है ना, ये इनका तो फिक्स है। फाइटोप्लैंक्टन प्राइमरी प्रोड्यूसर फर्स्ट और जू प्लैंक्टन प्राइमरी कंज्यूमर, प्राथमिक भोक्ता टी टू, यस। लेकिन फिशेज, स्मॉल फिश जो है वो टी थ्री और लार्ज फिश आपका टी फोर, तो ये थर्ड आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 88, which one is mainly gaseous cycle, इनमें से गैसेस साइकिल मेनली कौन सा है? कैल्शियम नहीं है, फास्फोरस सेडिमेंट्री है, सल्फर भी नहीं है, मेनली आपका कार्बन या नाइट्रोजन, क्लियर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 89, during ecological succession, कि पारिस्थितिक अनुक्रमण के दौरान the number and type of animal remain constant, जंतुओं की संख्या और किस्में स्थिर रहती है, ऐसा नहीं है। The change lead to a community that is near equilibrium with the environment and called pioneer, ये भी रॉन्ग है। उस समुदाय में होने वाले परिवर्तनों के कारण जो पर्यावरण के साम्य में है तो, तो आपका क्लाइमैक्स है, मीजोफाइट्स है, क्लाइमैक्स है ना। The gradual and predictable change in species composition occur in a given area, ये करेक्ट है। और the establishment of new biotic community is very fast, तो वेरी फास्ट पॉसिबल नहीं है, तीव्र रूप से नहीं होगा, स्लो ग्रेजुअली और बिल्कुल स्लो स्लो आपका चलेगा। थर्ड आंसर आपका होगा 89 का, क्लियर। तो 89 का आपका आंसर भाई यहाँ पर आपको दे रखा है इकोलॉजिकल सक्सेशन के ड्यूरिंग आपका जो 89 क्वेश्चन है उसका आंसर आपका क्या होगा, थर्ड होगा। किसी जाति की संगठना में क्रमिक और पहले से बताए जाने वाले परिवर्तन एक क्षेत्र में होते हैं, बट आपसे यहाँ पूछा कि ड्यूरिंग इकोलॉजिकल सक्सेशन, क्लियर, तो ये आपका आंसर होगा थर्ड, क्लियर। फिर अपन बात करते हैं जो 89 क्वेश्चन है उसका आंसर थर्ड है। फिर अपन बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 90, और 90 क्वेश्चन जो है ड्यूरिंग इकोलॉजिकल सक्सेशन, पारिस्थितिकी अनुक्रमण के दौरान the number and type of animal remain constant, कि जंतुओं की संख्या और किसमें स्थिर रहती है, clear. The change lead to community that is near equilibrium with the environment pioneer, तो ये भी नहीं होगा। The gradual, तो ये सेम क्वेश्चन आपका आ गया, क्लियर, जो आपका है 90 क्वेश्चन, और यहाँ आपका आंसर क्या है, थर्ड, क्लियर। तो ये आपका क्वेश्चन सेम था, क्लियर। फिर आप देखिएगा क्वेश्चन 90 आपका हो गया। Question 91, the term ecosystem was coined by, ecosystem शब्द सबसे पहले किसने दिया, तो आप समझ सकते हैं कि एजी टेंसले, क्लियर। नेक्स्ट अपन देखते हैं क्वेश्चन जो आपका है 92, which of the following correct for R selected species, R चयनित जातियों के बारे में क्या है। पर देखिएगा डार्विन फिटनेस, नेचुरल जो आपका है आर सिलेक्शन, कि जनरली जो ऑर्गेनिज्म है वो एनवायरमेंटल में अडेप्ट होते हैं, तो लाइफ हिस्ट्री वेरिएशन शो करते हैं, यानी डार्विन फिटनेस को शो करने के लिए तो जनरली कुछ ऑर्गेनिज्म है जो अपने लाइफ स्पान में एक बार ही रिप्रोड्यूस करते हैं, कुछ मैनी टाइम करते हैं। अब जो मैनी टाइम अगर लार्ज नंबर तो स्मॉल साइज ऑफ स्प्रिंग और शॉर्ट लाइफ स्पान, तो यहाँ देखिएगा large number of progeny with large size नहीं, बड़ी संख्या में बड़े माप की नहीं हो सकती। Small number of progeny with small size possible नहीं, small number progeny with large size नहीं, लार्ज नंबर ऑफ प्रोजेनी संतति बहुत ज्यादा और स्मॉल साइज, तो ये आर वैल्यू बहुत हाई हो गया, बायोटिक पोटेंशियल बहुत हाई हो गया और लाइफ स्पान शॉर्ट हो गया। 92 क्वेश्चन। नेक्स्ट देखिएगा 93, in the equation GPP minus R NPP R represent, तो आर किसको रिप्रेजेंट करेगा, रेस्पिरेटरी लॉस, कि यूनिट टाइम में यूनिट एरिया में टोटल ऑर्गेनिक मैटर का जो सिंथेसिस होता है, टोटल फोटोसिंथेसिस, या पर्टिकुलर एरिया में जो प्लांट यूनिट टाइम में जो टोटल प्रोडक्शन करते हैं बायोमास का, that is GPP, gross primary productivity. फिर after their respiratory loss, respiration में जो अपना लॉस कर लेते हैं, available food is NPP, net primary productivity, और NPP is available food for herbivores या कंज्यूमर। क्लियर, थर्ड आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 94, the amount of nutrient such as carbon, nitrogen, phosphorus, calcium the soil at given time. तो अगर इनकी जो अमाउंट है इनऑर्गेनिक जो मैटर की, वो आपको मैंने पहले बताया कि डिकम्पोजर डिकम्पोज करेंगे इनऑर्गेनिक, तो आपका हो गया स्टैंडिंग स्टेट। आपका 94 का आंसर क्या हो गया, सेकंड हो गया। Then 95 और 95 क्वेश्चन है Which of the following statement is not correct, निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? Pyramid of biomass in sea generally upright, समुद्र में जैव भार की पिरामिड सामान्य सीधे नहीं, ओशियंस में बायोमास का आपका क्या होगा, इन्वर्टेड होगा। Clear. Pyramid of energy always upright, correct है। Pyramid of number in a grassland is upright, correct है। Pyramid of biomass in sea generally inverted, ये भी करेक्ट है। तो फिर आपका आंसर क्या हो गया, आपसे पूछा not correct, तो आंसर क्या हो गया फर्स्ट, तो 95 का आंसर फर्स्ट हो गया। 96 क्वेश्चन की बात करेंगे बेटा, तो 96 देखिएगा, which of the following represent so the pyramid of number in a forest. तो मैंने आपसे कहा था ना कि एक डेंस फॉरेस्ट है, एक फॉरेस्ट इकोसिस्टम ऐसा होता है कि अगर वहां अपन डेंस फॉरेस्ट की बात करें, डेंस सघन वन डेंस फॉरेस्ट की, तो हो सकता है कि अपराइट हो, जैसे कि हर्ब है, सर्ब है, फिर हर्बिवोरस है, फिर कार्निवोरस है। बट अपन वहां ट्री डोमिनेंट लें तो ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम अपन लें तो इन्वर्टेड, पैरासिटिक फूड चेन में इन्वर्टेड, और या फिर आप जानते हो कि स्पिंडल, कि ट्री इंसेक्ट और वो स्पिंडल। तो यहां पर देखिएगा कि अपराइट, इन्वर्टेड और स्पिंडल तीनों को आपका शो करता है, ये सी ऑप्शन आपका करता है। क्लियर। तो यहां आप देखिएगा कि जो अपराइट को भी करता है, इन्वर्टेड को भी करता है, और दोनों को आपका, तो फोर्थ आपका आंसर हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 97, which one of the following is not a functional unit of an ecosystem. निम्न में से कौन एक पारिस्थितिक तंत्र की कोई कार्यात्मक इकाई नहीं है? प्रोडक्टिविटी है, एनर्जी फ्लो है, डिकम्पोजिशन, स्ट्रेटिफिकेशन। स्ट्रेटिफिकेशन जो वर्टिकल स्ट्रेटिफिकेशन है, स्ट्रक्चरल एस्पेक्ट ऑफ इकोसिस्टम, वो तो संरचनात्मक हो गया। क्लियर। तो यहां पर आपका सेकंड आंसर। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 98, given below is an imaginary pyramid of number, what could be one of the possibilities about certain organism at some different level. कि नीचे काल्पनिक संख्याओं का पिरामिड दिया गया है, कुछ स्तरों पर किस प्रकार के कुछ खास जीवों की संभावना हो सकती है। भाई देखो ये ट्री डोमिनेंट इकोसिस्टम है, यहाँ नंबर एक दे दिया ना, तो ट्री डोमिनेंट है ये, और ट्री डोमिनेंट इन आपका इकोसिस्टम है, तो यहाँ देखिएगा पीपी स्तर पे प्लांट ट्री हो गया, फिर पीसी स्तर पे इंसेक्ट हो जाएगा, और इंसेक्ट को स्मॉल बर्ड और स्मॉल बर्ड को लार्ज बर्ड। क्लियर। तो यहाँ देखिएगा कि थर्ड आंसर पीसी स्तर पे इंसेक्ट, एससी पे छोटे आपके जो कीट पक्षी पक्षी हैं। क्लियर, ये आपका हो ही गया। नेक्स्ट आप देखिएगा question number 99, identify the possible link A in the following food chain. इस खाद्य श्रृंखला में ए क्या हो सकती है? तो प्लांट, इंसेक्ट, फ्रॉग, तो यहाँ पे स्नैक आ जाता है, और स्नैक यानी कोबरा स्नैक यहाँ पर दे रखा है, तो आंसर क्या हो गया, फर्स्ट हो गया। नेक्स्ट आप देखिएगा एंड लास्ट क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट्स, 100 क्वेश्चन।
तो बहुत अच्छे से अपन ने इस पेपर को सोल्व किया। आप एनसीईआरटी को साथ रखें, जब वापस रिवीजन करेंगे तो भी इसको पेपर के साथ में आप करें। और द लास्ट क्वेश्चन देखिएगा, the second stage of hydrosere is occupied by plant like, कि जलारंभी अनुक्रमण की दूसरी अवस्था, तो जलारंभी के अंदर हाइड्रोसिरे के अंदर फाइटोप्लैंक्टोनिक स्टेज हो गई, देन सबमर्ज्ड, तो वेलेस्नेरी आपका होता है, तो सेलिक्स नहीं, यहाँ पर वेलेस्नेरी आपका आंसर हो जाएगा सेकंड। क्लियर? तो ये आपका कंप्लीट पेपर हो गया। अच्छे रहिए, मस्त रहिए, कॉन्फिडेंस को इंक्रीज करना। लास्ट टाइम के अंदर आप अपना बचे हुए सिलेबस को बहुत Best करना है। उसके बाद फिजिक्स इको को बहुत अच्छे से देना है और उस दौरान फिजिक्स को अधिक से अधिक पढ़ना है, बट दोनों सब्जेक्ट को थोड़ा देखते रहें, अपना माइनर तैयार करें। और फिर स्टूडेंट्स आप ध्यान दीजिएगा कि CLC का एक और अच्छा unique concept DCM, daily test series का मेजर टेस्ट, यानी डेली पर्टिकुलर टॉपिक का टेस्ट होगा, एक एक टॉपिक का, तो अच्छा टॉपिक आप तैयार करें डेली थ्योरी का। थ्योरी की समस्याओं को टीचर के बाद, लेक्चर्स के बाद मिटाएं और उसके पश्चात आप समझ सकते हैं कि अपना छह दिन से मेजर दें। जैसे ही दो तीन मेजर, एक दो मेजर में हो सकता है आपका स्कोर कम रहे, बट जैसे ही मेजर टू मेजर आपका स्कोर इंक्रीज होगा, और मैं कहता हूँ 450 से आप स्टार्ट हो गए और आप 580 तक ले गए तो 100% आपका श्योर सिलेक्शन होगा। और बिल्कुल हमारा विश्वास है, आपका पेरेंट्स का विश्वास, आप अच्छा करेंगे, Best करेंगे। CLC और सभी जो CLC जुड़े स्टूडेंट्स हैं उनका कॉन्फिडेंस लो हो ही नहीं सकता। Thank you very much. इस वीडियो को बहुत अच्छा देखें, मस्त रहें, अपने क्वेश्चंस को तैयार करें। Thank you very much. जय जय CLC।
हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Bio-Chem 24 N containing carboxylic acid का सॉल्यूशन करने जा रहे हैं। तो सबसे पहले हम क्वेश्चन नंबर वन से स्टार्ट करते हैं बच्चों। In the following reaction product is, निम्नलिखित अभिक्रिया में उत्पाद होगा। देखिए KMnO4 जो होता है एसिडिक मीडियम में ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है, ये है ऑक्सीडाइजिंग एजेंट, और उसमें भी हम बात करें कि स्ट्रॉन्ग ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होता है। तो ये क्या करता है, इस मल्टीपल बॉन्ड को बच्चों ब्रेक कर देता है और सी डब्ल्यू एच में कन्वर्ट कर देता है टर्मिनल कार्बन को। और यहाँ पर कोई स्टीरियो केमिस्ट्री कंसीडर नहीं है, तो C double O H C double O H third answer is correct. ठीक है भाई, मतलब आंसर अपने पास क्या है, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है जो क्या करता है, मल्टीपल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड इन सबको ऑक्सीडाइज कर देता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर सेकंड।
Which of the following gives the most stable diazonium salt? कौन सा एक सर्वाधिक स्थायी डाइजोनियम लवण देगा? देखिए डाइएजोनियम लवण का मतलब बच्चों ये है कि ये हमारे पास एमीन है और इसकी रिएक्शन कराते हैं अपन NaNO2 और HCl की प्रेजेंस में, तो यहाँ पर हमारे पास N2 plus X minus group आ जाता है। तो ये हमारे पास N2 plus क्या होता है, एक तरह से इलेक्ट्रोफाइल होता है। इलेक्ट्रोफाइल का जो हम इसको पॉजिटिव चार्ज की स्टेबिलिटी देखें तो वो सबसे ज्यादा स्टेबल कार्बोनियम आयन आ सकता है। तो यहाँ से EDG इफेक्ट आएगा, EDG इफेक्ट से डाइजोनियम की स्टेबिलिटी बढ़ेगी और मोस्ट स्टेबल डाइजोनियम जो एरोमेटिक होते हैं एलिफेटिक से ड्यू टू रेजोनेंस। तो हमारा आंसर जाएगा फर्स्ट। नेक्स्ट लेते हैं बच्चों अगला question. Third number, experimentally reducing a function group can not be done by which one of the following reagent. कौन सा युग्म क्रियात्मक समूह के अपचायक के रूप में कार्य नहीं करेगा? देखो रिड्यूसिंग एजेंट में जो अपन बात करें पीडीसी रिड्यूसिंग एजेंट है, जिंक एचसीएल रिड्यूसिंग एजेंट है, पीटीसी H2 reducing agent है, K2Cr2 7 बच्चों ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है। तो fourth answer is correct. Fourth number, which of following reaction is an example of ammonolysis? कौन सी अभिक्रिया अमोनिया अपघटन का एक उदाहरण है? अमोनिया अपघटन बच्चों देखो एल्किल हैलाइड की रिएक्शन पढ़ी आपने। एल्किल हैलाइड में ये जैसे आपके पास में आर सी एल होता है, मैं एक, एक एल्किल क्लोराइड की जैसे एग्जांपल ले लिया, और इसमें ये अमोनिया हमारे पास क्या होता है, न्यूक्लियोफाइल होता है। जैसे बच्चों ये लिविंग ग्रुप रिमूव करेगा और ये इस पर अटैक करेगा तो यहाँ पर ये आर एन एच टू बन जाता है। ठीक है बच्चों, आर एन एच टू बन जाता है। तो इसी तरह से अब आगे रिएक्शन अपन फिर फॉरवर्ड करते हैं तो इसको हम अमोनोलाइसिस कहते हैं। जैसे हमारे पास अब देखिए यहाँ पर ये सी एल एक लिविंग ग्रुप है और ये अमोनिया हमारे पास क्या है, न्यूक्लियोफाइल है। Nucleophilic substitution reaction N S R reaction होगी हमारे पास, और इसमें अमोनिया मॉलिक्यूल टूट जाएगा और ये बन जाएगा आपका आर एन एच टू, क्योंकि यहाँ से एच प्लस निकल जाएगा और ये बन जाएगा एच सी एल के फॉर्म में, यहाँ से प्रोडक्ट निकलता है। देखिए ये एसिड बेस रिएक्शन है थर्ड वाली, और ये रिडक्शन हो रहा है, और ये आपके पास में C six H five C O C L C two H five, यहाँ पर ये एस्टर बन रहा है, एस्ट्रिफिकेशन हो रहा है। ये इस तरह से हम ये कह सकते हैं कि एस्टर का फॉर्मेशन हो रहा है, इसीलिए हम इसको एस्टर निर्माण के विग्रह कर सकते हैं। तो ये फोर्थ आंसर जाएगा हमारा। Next, In the following Hofmann bromide degradation the carbonyl carbon lost as in form. Hofmann bromide निम्नीकरण विकिरण कार्बोनिल कार्बन किस में परिवर्तित हो जाता है? तो देखिए बच्चों, आपके पास रिएक्शन आपने पढ़ी है R C O N S two amide की रिएक्शन, ब्रोमीन की प्रेजेंस और in presence of chaos bromine के साथ में कराते हैं बेसिक मीडियम में, अल्कलाइन मीडियम में। तो यहाँ से ये सीओ ग्रुप डिसअपियर होता है। ये किस फॉर्म में होता है? के टू सी ओ, यानी यहाँ पर बच्चों आर एन एस टू बनता है और सी ओ टू निकलती है के टू सी ओ थ्री के फॉर्म में, और प्लस के बी आर भी बनता है, प्लस एच टू ओ भी बनता है। इस तरह से तो हम ये कह सकते हैं कि कार्बोनेट के फॉर्म में यहाँ सी ओ टू निकलती है। जैसे आप ये ले लीजिए सोडा लाइम रिएक्शन आप लेते हो, डिकार्बोक्सिलेशन, उसमें भी सी ओ टू क्या होती है, जैसे N A two C O three के फॉर्म में निकलती है, वैसे यहाँ पर भी के टू सी ओ थ्री या N A two C O three के फॉर्म में यहाँ रिलीज हो जाएगी। तो first answer is correct. Consider the given reaction. Question number six देखते हैं बच्चों। H N O three H two S O four दे रही है हमारे पास। देखिए H N O three H two S O four क्या नाइट्रेटिक मिक्सचर हो गया ये। नाइट्रेटिक मिक्सचर के अंदर हम यहाँ पर इलेक्ट्रोफाइल अपने पास क्या होता है, नाइट्रोनियम आयन NO2 positive होता है। लेकिन देखिए इन स्ट्रॉन्ग एसिडिक मीडियम यहाँ पर बच्चों क्या होता है कि एनिलिन जो होता है इसका एसिड बेस रिएक्शन होता है और ये बना लेता है एनिलीनियम आयन, एनिलीनियम आयन बना लेता है। और anilinium is the meta directing group. तो यहाँ पर बच्चों क्या होता है, नाइट्रोनियम इलेक्ट्रोफाइल जो होता है ये मेटा पोजीशन पे भी अटैक कर लेता है। तो पॉसिबल प्रोडक्ट ऑर्थो पैरा के साथ में मेटा भी बनता है और ये जो पैरा प्रोडक्ट बनता है ये 51% बनता है, मेटा वाला 47 बनता है और ये प्रोडक्ट बनता है 2% बनता है। एक्सपेरिमेंटल एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, वेल पॉपुलर। तो यहाँ पर बच्चों सी बी ए यानी फोर्थ आंसर is correct. और ये आपको पता चल गया कि ये वाला मेटा वाला क्यों बनता है, क्योंकि इसमें एनिलीनियम आयन बनता है बीच में इंटरमीडिएट। तो एनिलीनियम क्या होता है, एक मेटा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है, इसलिए incoming electrophile attack on the NO2 group meta पे भी अटैक कर देता है, इसलिए मेटा प्रोडक्ट की पॉसिबिलिटी बनती है। और ऑर्थो पैरा तो प्रोडक्ट है ही है, दोनों संभावनाएं अपन लेते हैं। एसिडिक मीडियम में यहाँ एनिलीनियम आयन बनने के कारण ऐसा होगा। नेक्स्ट लेते हैं बच्चों, The decreasing order of alkaline hydrolysis of the following esters. देखिए एस्टर की हाइड्रोलाइसिस हो रहा है, एसिड डेरिवेटिव की रिएक्शन है ये। जैसे आपके पास में एस्टर है आर सी ओ आर, इसका हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं बेसिक मीडियम में, तो यहाँ से देखिए बच्चों ये लिविंग ग्रुप है, ये न्यूक्लियोफाइल अटैक करता है, तो कार्बोनिल कार्बन पे पॉजिटिव चार्ज आपके पास आना चाहिए। तो हम यहाँ पर क्या देख सकते हैं, reactivity directly proportional to positive charge density on carbonyl carbon. तो विड्रोविंग ग्रुप जो आएगा ना, देखो विड्रोविंग ग्रुप, ये विड्रोविंग है E W G, E W G से पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी बढ़ेगी, और ये है ई डी जी और ये है ई डब्ल्यू जी, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर ये भी विड्रोविंग है, लेकिन ये इसमें माइनस आर इफेक्ट लग रहा है आपका, और इसमें माइनस आई भी लगता है, दोनों इफेक्ट आते हैं आपके पास में। इसमें माइनस are और माइनस आई दोनों ग्रुप आपके पास काम करेंगे। तो सबसे ज्यादा आएगा आपका थर्ड, और थर्ड के बाद में आएगा सेकंड, थर्ड सेकंड, और उसके बाद फर्स्ट और फिर फोर्थ। तो बच्चों third answer is correct. Next question लेते हैं। The major product of the following reaction is, अभिक्रिया का मुख्य उत्पाद है। देखिए B R two H new, यहाँ पर आपके पास में ये रिएक्शन हो गई आपके पास F S R free radical substitutions, या हमें को बेंजाइलिक हाइड्रोजन का रिप्लेसमेंट होगा बच्चों। यहाँ से एच निकल जाएगा ये, और ये ब्रोमीन यहाँ पर आ जाएगा आपके पास। तो सबसे पहले देखिए आपके पास ये बन जाएगा सी एच बी आर और ये है सी एच थ्री। अब देखिए इंट्रामोलिकुलर यहाँ पर न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होगी। ये एल्कोहलिक केओच आ रहा है, हीटिंग भी आ रहा है। हीटिंग का मतलब यहाँ पर बहुत ज्यादा हीट नहीं है, एल्कोहलिक केओच दे रखा है। वैसे एलिमिनेशन की पॉसिबिलिटी भी बन जाती है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास कोई और ऑप्शन नहीं बनेगा इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन का। ये आपके पास में इस कार्बन पर अटैक करेगा, ये लिविंग ग्रुप रिलीज हो जाएगा इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन होने के बाद में बच्चों। यहाँ से एक एच भी रिलीज होगा, तो ये थर्ड आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा इंट्रामोलिकुलर रिएक्शन का। ये जो प्रोडक्ट बनेगा हमारे पास, ये एन एच हो गया और ये सी एच थ्री यहाँ आ जाएगा।
In the following compound is the favourable site for protonation. Favourable site मतलब मोस्ट बेसिक साइट अपने को देखनी है बच्चों। देखिए यहाँ का लोन पेयर आपका कॉन्जुगेशन में चला गया है, ये लेस बेसिक हो गया आपका, और यहाँ का लोन पेयर जो है ये भी कॉन्जुगेशन में जा रहा है, तो ये एरोमेटिसिटी का भी इन्वॉल्व हो गया, तो ये भी लेस बेसिक है। <clears throat> अब यहाँ पर देखिए ये और ये वाले और ये, ये लोकलाइज लोन पेयर है इनमें सब में, यहाँ पर भी लोकलाइज है, लोकलाइज्ड लोन पेयर जो रेजोनेंस में इन्वॉल्व नहीं है, तो D B C, D B, ठीक है बच्चों, डी आ जाएगा और बी आ जाएगा और सी आ जाएगा, तो third answer is correct. Question number ten number देखें बच्चों, the major product Z obtained in the following reaction. देखिए सबसे पहले ये हमारे पास डाइएजोटेशन रिएक्शन हो गई, ये है डाइएजोटेशन, तो ये N2 plus और Cl minus. इसके बाद में हमारे पास ये है सैंडमेयर रिएक्शन। सैंडमेयर रिएक्शन में हमारे पास बच्चों ये आ जाएगा, ये Br और इधर ये Br। इसके बाद में ये हमारे पास आ गए नाइट्रेशन, तो इलेक्ट्रोफाइल हमारे पास क्या NO2 positive charge है, तो NO2 positive क्या करे, जैसे ये ऑर्थो पोजीशन और या फिर ये ऑर्थो इस पर अटैक कर लेगा, तो यहाँ पर ये NO2 attack कर गया, तो इसके अकॉर्डिंग देखिए सेकंड आंसर हमारा करेक्ट है भाई। ऑर्थो आ रहा है, जैसे मान लो ये ऑर्थो मेटा और ये पैरा, तो यहाँ पैरा देखोगे तो इसके अकॉर्डिंग देखो तो पैरा है और इसके अकॉर्डिंग देखो तो इसका पैरा है, पैरा या फिर ऑर्थो प्रोडक्टिव बनता है, आपको पता है ये हेलोजन जो होते हैं ortho para directing with deactivating group होते हैं, तो second answer is correct. Which alcohol gives fast esterification reaction, कौन सा एल्कोहल तीव्र एस्टरीकरण देगा? देखिए एल्कोहल तीव्र एस्टरीकरण देगा पूछ रहे हैं। देखिए आपके पास होता है एक एसिड, इसकी रिएक्शन कराते हैं अपन एल्कोहल के साथ में, तो ये लिविंग ग्रुप होता है बच्चों, ये एलजी होता है, ये न्यूक्लियोफाइल है, ये अटैक करेगा इसके ऊपर। तो यहाँ लिविंग ग्रुप क्या होना चाहिए, गुड होना चाहिए। और दूसरा यहाँ पर डिपेंड करता है एस्टिफिकेशन कि भी आपके पास न्यूक्लियोफाइल जो है वो लेस क्राउडेड होना चाहिए। तो यहाँ पर जैसे जैसे एल्कोहल में क्राउडिंग बढ़ेगी, जैसे सी एच थ्री है, सी टू एच फाइव है, सी फोर है, सी सेवन है, तो क्राउडिंग जैसे बढ़ेगी न्यूक्लियोफिलिसिटी कम हो जाएगी। ठीक है बच्चों, क्राउडिंग इंक्रीज होगी आपकी तो न्यूक्लियोफिलिसिटी, न्यूक्लियोफिलिसिटी डिक्रीज होना स्टार्ट हो जाती है आपकी। तो आपके पास first answer is correct. Question number 12, देखिए सबसे पहले अमोनिया रिएक्शन करवाएंगे तो एसिड बेस रिएक्शन हो गई सबसे पहले। इसके बाद में इसको हीट करेंगे फर्दर, NH2, अब इसको बच्चों हीट करने पर ये कन्वर्ट हो जाएगा आपका, ठीक है बच्चों। अब यदि अपन इसको स्ट्रोंगली हीट कर देंगे तो यहां से एक NH3 molecule निकल जाएगा, फिर फर्दर स्ट्रोंग हीट करेंगे ये बन जाएगा। इसको बच्चों हम बोल देंगे phthalimide. First answer is correct, phthalimide बन जाएगा आपका। Question number 13, which of following will not react with the Hinsberg reagent? Hinsberg reagent होता है बच्चों बेंजीन रिंग से C six H five S O two C L जोड़ दीजिए, बेंजीन सल्फोनिल क्लोराइड को बोलते हैं हिंसबर्ग रीजेंट। तो हिंसबर्ग रीजेंट क्या करता है, 1 डिग्री 2 डिग्री रिएक्शन कर लेंगे, 3 डिग्री नॉट रिएक्ट। देखिए ये 3 डिग्री एमीन है, ये है 1 डिग्री और ये आपका है 2 डिग्री। तो 3 डिग्री एमीन में हाइड्रोजन ही नहीं होता, ये रिएक्शन नहीं कर पाएगा। तो थर्ड आंसर इज करेक्ट।
Which of following give the yellow oily liquid with nitrous acid? Yellow yellow liquid देगा बच्चों सेकेंडरी एमीन। देखिए हमारे पास ये होता है आर टू एन एच और नाइट्रस एसिड होता है एच ओ एन ओ। देखिए यहां से एच टू रिलीज हो गया आपका, ये बन गया R two N N double bond O, इसको बोलेंगे N nitroso di alkyl amine. ये है yellow oily liquid, yellow oily liquid होता है। तो ये जो रिएक्शन है बच्चों टू डिग्री एमीन देते हैं, टू डिग्री एमाइन। तो डाईमेथिल एमीन आपका टू डिग्री एमीन आ जाएगा, ये थ्री डिग्री एमीन हो गया है, ये वन डिग्री एमीन है और ये एनिलिन एरोमेटिक एमीन हो गया। तो हमारा second answer is correct. The reaction of primary amine with chloroform and ethanolic solution of the KOH is <clears throat> primary amine बच्चों ये होता है आर एन एच टू, इसकी रिएक्शन हम करा रहे हैं क्लोरोफॉर्म से। क्लोरोफॉर्म आप ले लीजिए C H C L three in presence of basic medium. तो यहां से देखो इन दोनों की रिएक्शन से आपके पास सी सी एल टू डाइक्लोरोकार्बिन बनता है और ये न्यूक्लियोफाइल होता है, इसके ऊपर अटैक करता है बच्चों। एच सी एल रिलीज होने के बाद में यहाँ आर एन सी बन जाता है और इसकी बैड स्मेल आती है, इसको कार्बिल एमीन रिएक्शन और आइसोसाइनाइड टेस्ट कहते हैं अपन। तो ये थर्ड आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा। Most acidic in in which, देखिए बच्चों सबसे ज्यादा एसिडिक पिक्रिक एसिड जैसे आपने सुना है, तो जैसे हमारे पास ये है टू फोर, जैसे ये पोजीशन वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है, सिक्स है, तो two four six tri nitrophenol जो होता है इसको हम कहते हैं पिक्रिक एसिड। पिक्रिक एसिड जो होता है ये कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं उससे भी स्ट्रॉन्ग एसिड होता है। पिक्रिक एसिड कार्बोक्सिलिक एसिड से भी स्ट्रॉन्ग एसिड होता है बच्चों। इसका जो है पी के ए जो होता है वो कार्बोक्सिलिक एसिड से ज्यादा होता है। तो फर्स्ट आंसर सबसे ज्यादा आ जाएगा और इसमें तीन विड्रोविंग ग्रुप के कारण ये बहुत ज्यादा एसिडिक हो जाता है। तो यहाँ देखिए एक ही है, यहाँ पर आपके पास दो विड्रोविंग ग्रुप है, तो सबसे ज्यादा एसिडिक होगा first.
Which acid not give the HVZ reaction? HVZ reaction का मतलब बच्चों Hell Volhard Zelinsky reaction, Hell Volhard Zelinsky reaction है ये, और ये देते हैं आपको alpha H containing acid in presence of red phosphorus. तो जैसे आपके पास में इस तरह के एसिड आते हैं बच्चों, रेड फॉस्फोरस की प्रेजेंस में हेलोजिनेशन करते हैं तो ये रिप्लेस होकर के बन जाता है R C H X C double O H. ये है एच वी जेड रिएक्शन। तो अल्फा एच कंटेनिंग देखिए, ये आपके पास अल्फा एच कंटेनिंग है, ये भी है और ये भी है, इसमें अल्फा एच नहीं है, अल्फा एच नहीं है, इसमें बोलेंगे नो अल्फा एच। तो ये third answer is correct. Question number 18, when propionic acid is treated with the aqueous sodium bicarbonate, CO2 is liberated, the C of the CO2 comes from. देखिए sodium carbonate with aqueous sodium carbonate और CO2 जो है यहाँ पर ये गैस लिबरेटेड होगी, CO2 निकलेगी यहाँ पर। तो ये आपके पास प्रोपियोनिक एसिड क्या होता है बच्चों, C H three C H two C double O H है। इसकी रिएक्शन करवाते हैं अपन सोडियम बाइकार्बोनेट NaHCO3 से। तो यहाँ पर कार्बोक्सिलिक एसिड जो होते हैं ना, ये आपसे स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो ये इसको डिस्प्लेस कर देगा और डिस्प्लेस करके इसका सॉल्ट बन जाएगा C H three C H two C double O N A, और ये सी ओ टू रिलीज हो जाएगी और एच टू बन जाएगा बच्चों। ये कार्बोनिक एसिड। तो कहने का मतलब आपके पास सोडियम बाइकार्बोनेट बनता है ना, इसी से आपकी क्या निकलती है, सी ओ टू निकलती है, सी ओ टू का सी आता है, the C of the CO two comes from sodium bicarbonate. तो फोर्थ आंसर इज करेक्ट। देखिए पूरा इनिशिएटिव बेस्ड पेपर है, कॉन्सेप्ट आपने अभी तक काफी पढ़ लिए हैं। अभी ये एक पेपर और लास्ट आपका केमडिटिस का बचा है, ठीक है। तो मैं एक्सपेक्ट करता हूँ अब तो शायद लगभग आपकी ऑर्गेनिक कंप्लीट होने वाली है बच्चों। <clears throat> तो अब ऑर्गेनिक में क्या होता है, थोड़े मिक्स क्वेश्चन आते हैं और अब आप क्वेश्चन करने की जो स्पीड है वो भी आपकी अच्छी हो गई होगी शायद। तो क्वेश्चन नंबर 19, एच फॉर्मिक एसिड और फॉर्मेल्डिहाइड को डिस्टिंग्विश कैसे कर सकते हैं अपन। देखिए फेलिंग सॉल्यूशन में एल्डिहाइड और ये फॉर्मिल ग्रुप होता है H C double O H जो होता है ना, इसमें फॉर्मिल ग्रुप होता है बच्चों, ये इस वजह से ये टेस्ट दे देगा। H C double bond H, देखिए इसमें भी फॉर्मिल ग्रुप है दोनों में, तो ये तो कॉमन हो गया। Tollens reagent ammoniacal silver nitrate के साथ में एल्डिहाइड देते हैं और कार्बोक्सिलिक एसिड में केवल फॉर्मिक एसिड देता है, तो ये दोनों ही कॉमन हो गई। हेलोफॉर्म दोनों नहीं देंगे बच्चों, हेलोफॉर्म के अंदर आपके पास इस तरह का ग्रुप आना चाहिए, ये जो ग्रुप आता है इसके अंदर ये हेलोफॉर्म टेस्ट देते हैं। अब सोडियम बाइकार्बोनेट टेस्ट जो होता है बच्चों, एल्डिहाइड नहीं देगा और कार्बोक्सिलिक एसिड देगा, तो थर्ड हम क्या कर सकते हैं, इसको डिफरेंशिएट कर सकते हैं इससे। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। Correct acidic strength order of the following is, देखिए यह ट्राइक्लोरेसिटिक एसिड, ये आपके पास है नाइट्रो एसिटिक एसिड और फॉर्मिक एसिड। तो यहाँ देखिए बच्चों विड्रोविंग ग्रुप आ रहा है सी सी एल थ्री, तीन ग्रुप का बहुत ज्यादा इफेक्ट आ गया आपके पास। फिर यहाँ एन ओ टू का एक ग्रुप का इफेक्ट आ रहा है, तो फर्स्ट सेकंड थर्ड ये आपका करेक्ट हो जाएगा। देखिए एरोमेटिक में अपन कहते हैं एरोमेटिक जो होते हैं वो सारे के सारे एलिफेटिक से स्ट्रॉन्ग एसिड होते हैं, लेकिन एक्सेप्ट फॉर्मिक एसिड, तो पहले थर्ड आएगा और फिर आपके पास फोर्थ आएगा। Name, name of the following reaction is, निम्न अभिक्रिया का नाम है। अभी थोड़ी देर पहले बताया बच्चों, ये एमाइड है, ब्रोमीन एन की प्रेजेंस में रिएक्शन कराते हैं, ये आपका वन डिग्री एमीन बन रहा है। सो और मैंने बताया था कि सी ओ टू जो होता है कार्बोनेट के फॉर्म में रिलीज होता है, इसको हॉफमान ब्रोमेमाइड रिएक्शन कहते हैं, हॉफमान डिग्रेडेशन रिएक्शन भी कहते हैं। एमीन में आपके एक कम कार्बन का एमीन मिलता है बच्चों, तो हमारे पास सेकेंड आंसर आ जाएगा। बाईस नंबर में in the following reaction identify A, देखिए बच्चों ये हमारे पास डाई एजोटेशन रिएक्शन हो गई है और यहाँ प्रोडक्ट बन रहा है एल्कोहल बन रहा है। तो देखिए हमारे पास जो भी एमीन आता है, एलिफेटिक एमीन में हम ये कहते हैं, जैसे सी एच टू और एन एच टू आ गया और ये हमने रिएक्शन कराई N A N O two और प्लस एच सी एल से, तो यहाँ आपके पास क्या बनता है, कार्बोकेटाइन इंटरमीडिएट बनता है, आर सी एच टू ये पॉजिटिव इंटरमीडिएट बनता है और इसके ऊपर वाटर अटैक करता है तो R C H two O H बन जाता है। लेकिन बच्चों एक इसमें एक्सेप्शन होता है, वो है मेथिल एमिन। मेथिल एमिन में मेजर प्रोडक्ट जो बनता है C H three O C H three बनता है और इसमें बनता है आर ओ एच। अब इसमें देखिए ये तो आपका टू डिग्री है, इसमें तो ऑयली लिक्विड बनता है, तो ये तो एक अलग रिएक्शन होगी, थ्री डिग्री भी अलग रिएक्शन हो गई, तो ये वन डिग्री एमीन आना चाहिए, वन डिग्री में हमारे पास फर्स्ट आंसर आ जाएगा जिसमें एल्कोहल बनेगा, और यदि जो ईथर बनता तो हमारे पास सेकंड आता। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं।
In the following reaction C six H five C H two N H two, और ये आपके पास आ गया बच्चों हिंसबर्ग रीजेंट, हिंसबर्ग रीजेंट। तो ये पहले तो देखो इसके साथ रिएक्शन होगी, तो ये बन जाएगा सी एच टू, ये हो गया एन एच, ये हो गया बच्चों एन बेंजिल, एन बेंजिल सल्फोनेमाइड बन गया। अब इसमें ये हाइड्रोजन आपका एसिडिक होता है, एसिडिक होता है तो बच्चों ये क्या करता है, बेस में डिजोल्व हो सकता है, तो NaOH क्या होता है, बेस होता है आपका, बाकी ये सब एसिड है, इसमें डिजोल्व नहीं होगा। तो हमारा first answer is correct. Arenium ion in not involved in the bromination of the aniline. Aniline की रिएक्शन करवा रहे हैं अपन बच्चों, ये एनिलिन आपके पास है, ब्रोमिनेशन करवा रहे हैं, बी are to से रिएक्शन करवा रहे हैं। तो ब्रोमिनेशन के अंदर देखिए ये आपके पास या तो ऑर्थो पे अटैक करेगा या पैरा पे करेगा, मेटा पे नहीं करेगा। ये ऑर्थो है, ये ऑर्थो है आपका, ये पैरा है और ये मेटा हो गया बच्चों, ये मेटा पोजीशन हो गई। तो मेटा पे कभी भी अटैक नहीं करेगा। ई एस आर में इलेक्ट्रोफिलिक में ध्यान रखोगे जो एनिलिन होता है वो ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप होता है विद एक्टिवेटिंग ग्रुप, रिंग को एक्टिवेट भी करेगा और इसमें इंटरमीडिएट बनता है एरेनियम आयन और कार्बोकैटायन। तो हमारा थर्ड आंसर इसमें करेक्ट जाएगा। Which of following reaction will not give primary amine? तो देखिए बच्चों इसमें प्राइमरी एमीन ये CO गायब हो जाएगा, यहाँ बनेगा C H three N H two, one degree amine बन गया और ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, तो यहाँ बनेगा C H three C H two N H two और इसमें बन जाएगा C H three N H C H three, ये टू डिग्री एमीन बन गया बच्चों, ये टू डिग्री एमीन हो गया हमारे पास। और यहाँ पर भी आपके पास C H three C H two N H two बन जाएगा, वन डिग्री एमीन। तो थर्ड आंसर में प्राइमरी एमीन जो है आपको नहीं मिलेगा, बाकी रिएक्शन में मिल जाएगा। Rate of reaction is a faster when Z is, देखिए यहां पर जो ये न्यूक्लियोफाइल अटैक कर रहा है, Z आपके पास बच्चों क्या है, लीविंग ग्रुप होता है, लीविंग ग्रुप। तो लीविंग ग्रुप जो है गुड लीविंग ग्रुप अपन कहते हैं कि जैसे स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट होता है वीक बेस, और weak base are good leaving group, weak base are good LG, good leaving group होते हैं। तो यहां आप ये देख लीजिए, जैसे Cl है, ये आता है बच्चों HCl से, और ये स्ट्रॉन्ग एसिड हो गया, स्ट्रॉन्ग एसिड का कॉन्जुगेट वीक बेस हो गया। और बाकी देखिए ये एसिटिक एसिड हो गया आपका, ये अल्कोहल हो गया है, और यहाँ पर भी नेगेटिव चार्ज है ये, इसका मतलब ये अमोनिया एन एच थ्री हो गया आपके पास। तो यहाँ बच्चों फोर्थ आंसर आपका करेक्ट जाएगा, क्योंकि लिविंग ग्रुप जो है आपका वीक बेस और गुड लिविंग ग्रुप, ये सी एल माइनस आता है एच सी एल से, तो यहाँ पर, अ, ये S I L N S R reaction हो गया। S I L N S R की जो रेट डिपेंड करती है carbonyl carbon positive charge density पर, और दूसरा हमारे पास नेचर और लिविंग ग्रुप के ऊपर। तो आंसर हमारा fourth is correct. When the ethane amide is treated with the CH3MgBr, the product formed is। देखिए बच्चों CH3MgBr यहाँ रिएक्शन जो है एसिड बेस्ड रिएक्शन बहुत फास्ट होती है। इथेन एमाइड में आपके पास एसिडिक हाइड्रोजन है, C two H five C H three C O N H two, ये इथेन एमाइड हो गया है। इसके बाद में ये है C H three M G B R है, तो यहाँ बच्चों नेगेटिव आएगा, इस पर पॉजिटिव आएगा। ये हाइड्रोजन आपका क्या है, एसिडिक हाइड्रोजन है, एसिडिक एच है इसमें, तो एसिड बेस की रिएक्शन होने से यहाँ बनेगा सी एच फोर। तो third answer is correct. Acid base reaction जो होगी उसको हम प्रायोरिटी दे देंगे। What is the product of the reaction of aniline with a bromine ion non polar solvent such as C H two? जब एनिलिन ब्रोमीन के साथ अध्रुवीय विलायक जैसे कार्बन डाइसल्फाइड अभिक्रिया करता तो उत्पाद होगा। तो what is the product of reaction of aniline with bromine non polar solvent such as C H two? जैसे यहाँ पर ये थोड़ा सा ध्यान रखना, आयन नहीं है, ब्रोमीन की रिएक्शन नॉन पोलर सॉल्वेंट से है बच्चों यहाँ, तो नॉन पोलर सॉल्वेंट में कराएँगे तो ऑर्थो भी बनेगा और पैरा भी बनेगा, और यदि पोलर लेते हैं तो वहाँ ऑर्थो, ऑर्थोडेस और पैरा सब पे अटैक हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ ये ऑर्थो प्रोडक्ट है, ये आपका पैरा है और mixture of the ortho para, तो थर्ड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। नॉन पोलर में ऑर्थो पैरा ये दोनों का मिक्सचर बनता है, और पोलर लेते हैं तब तीनों जगह अटैक हो जाता है आपका, जिसको अपन ब्रोमीन वाटर टेस्ट भी कह सकते हैं पोलर प्रोटिक में, क्योंकि रिंग हाईली एक्टिवेट हो जाती है बच्चों। 29 आइडेंटिफाई हिंसबर्ग रीजेंट द फॉलोइंग, ये भी बताया था कि benzene sulphonyl chloride, benzene direct ring से अटैच होना चाहिए SO2Cl, third answer is correct.
End product in the following series of the reaction is, देखिए फर्स्ट आपके पास यहाँ पर बन जाएगा बच्चों C H three C O N H two, ये ए बन गया है। और फिर इसको अपन फर्दर हीट करेंगे तो एच टू निकल के यहाँ पर बन जाएगा सी एच थ्री। देखिए यहाँ पर मैं दोबारा बता देता हूँ, पहले देखिए, पहले एसिड बेस रिएक्शन करवा रहा है ये C H three C O N H four, फिर ये ए बन रहा है, इसको फिर ये हीट कर रहा है, तो ये बन रहा है C H three C O N H two, यहां से एच टू रिलीज हो गया बच्चों। इसके बाद में पी टू ओ फाइव क्या होता है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट होता है, तो in presence of P two O five dehydrating agent, तो यहां से एच टू निकल के ये बन जाएगा सी एच थ्री सी एन, तो सेकेंड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। Identify the compound A B C in the following reaction. देखिए C H three B R की रिएक्शन कराएंगे एम जी के साथ में, तो C H three M G B R बन जाएगा बच्चों, ये हो गया ए, और फिर सी ओ टू की रिएक्शन करवाएंगे तो ये नेगेटिव वाला पार्ट इस पर अटैक करके और इसको एसिड में कन्वर्ट कर देगा, हाइड्रोलाइसिस भी हो जाएगा। और मैं डायरेक्ट प्रोडक्ट लिख रहा हूँ C H three C double O H, फिर आपका एस्ट्रिफिकेशन होगा सी एच थ्री ओ एच, ये लिविंग ग्रुप है, ये अटैक कर लेगा तो C H three C O O C H three ester बन जाएगा। तो देखिए पहले C H three M G B R बन गया, फिर एसिड बन गया और C H three C double O C H three, तो ये सेकेंड आंसर जाएगा आपका। In which the reaction soda lime is used. Soda lime क्या होता है बच्चों? सोडा लाइम होता है N A O H plus C A O का मिक्सचर, थ्री इस टू वन में आता है ये। तो आप यहाँ क्या करते हो, कार्बोक्सिलिक एसिड लेते हो या फिर कोई भी सॉल्ट लेते हो, उसको सोडा लाइम की प्रेजेंस में हीट करते हो तो ये बन जाता है आपके पास एल्केन बन जाता है। एल्केन प्रिपरेशन मेथड है ये, तो डी कार्बोक्सिलेशन बोलते हैं इसमें। और ये यहाँ पर सी ओ टू निकल जाती है N A two C O three के फॉर्म में, सोडियम कार्बोनेट के फॉर्म में रिलीज हो जाती है, सी ओ टू एल्केन बन जाती है।
Which of following has maximum K, K maximum मतलब एसिडिक स्ट्रेंथ होगी, रिलेटिव एसिडिक जो स्ट्रेंथ होती है directly proportional to conjugate anion और के ए बोल दो, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल पी के ए बोल दो। तो यहाँ पर आप देखिए के वैल्यू सबसे ज्यादा, तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग एसिड देखिए यहाँ पर थर्ड आ जाएगा आपका, क्योंकि ई डब्ल्यू जी आपके पास तीन आ रहे हैं, यहाँ पर दो क्लोरीन आ रहे हैं, या एक है आपके पास, इधर कुछ है ही नहीं, तो सबसे ज्यादा विड्रोविंग ग्रुप आपका यहाँ ई डब्ल्यू जी इफेक्ट आपके पास एनायन को क्या करेगा, स्टेबल कर देगा कॉन्जुगेट एनायन को। तो थर्ड आंसर is correct हो गया बच्चों। कार्बन एमीन और isocyanate test is given by, मैंने ये बताया भी था अभी थोड़ी देर पहले, this test is given only by one degree amine, और वन डिग्री एमीन में बी एलिफेटिक और एरोमेटिक बोथ। तो ये आपके पास देखिए ये वन डिग्री एमीन है बच्चों, ये अल्कोहल हो गया, ये आपका एमीन है, तो ये third answer is correct. Main product in C H three when C H three N H two reactive H N O two, तो मैंने ये बताया था कि इसमें मेन प्रोडक्ट पूछ रहा है यानी मेजर प्रोडक्ट पूछ रहा है, तो यहाँ देखिए C H three O C H three ये मेजर बनता है। इसका रीजन क्या है बच्चों, इसमें आपके पास में सी एच थ्री ये कार्बोकेटाइन बना और एक बार आपके पास C H three O H ये अल्कोहल बनेगा, तो ये इसके ऊपर क्या कर लेता है, अटैक कर लेता है, और अटैक करके और ये इसको कन्वर्ट कर देता है। अभी प्रोडक्ट बनना तो ये चाहिए था कि अल्कोहल, लेकिन मेथिल कार्बोकेटाइन हाईली रिएक्टिव होता है और इसके ऊपर वापस फर्दर मेथिल अल्कोहल का तुरंत अटैक हो जाता है, और मेथिल अल्कोहल क्या होता है, एक अच्छा न्यूक्लियोफाइल भी होता है, तो इस वजह से हमारा आंसर जो है <clears throat> ईथर आ जाएगा। Second answer is correct. Question number thirty six बच्चों, among the following strongest base in the aqueous medium, देखिए रिलेटिव बेसिक स्ट्रेंथ जो है अपन सबसे ज्यादा बेसिक होता है टू डिग्री एमीन, दो सौ तेरह A when R is C H three group, और एक है दो सौ इकतीस A when R not equal C H three. बस ये याद रख लीजिए। तो ये टू डिग्री एमीन जो है ना सबसे ज्यादा बेसिक होता है एक्वस मीडियम में, ये है इन एक्वस मीडियम, तो ये आपका सेकेंडरी एमीन आ जाएगा।
The correct order of the increasing acidic strength is, देखिए ये है क्लोरोएसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड से विड्रॉइंग ग्रुप हो गया, EWG से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो जाएगा आपका। और फिर फिनॉल है, इसमें आपको पता है इक्विवेलेंट रेजोनेंस स्ट्रक्चर बनती है, नाइन ज़्यादा स्टेबल होते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड के फिनॉल से। और फिर एल्कोहल तो सबसे बेस्ट, सबसे वीक एसिड हो गया, तो फर्स्ट आंसर आपका जा रहा है। देखिए ये यहाँ गलत हो रहा है, यहाँ पर भी गलत हो रहा है, तो ये आपके पास आ जाएगा first. Which formed when the benzene diazonium salt react with the aniline. देखिए बच्चों एनिलिन आपके पास आ गया, ये है एनिलिन, और डायजोनियम सॉल्ट आपके पास, तो ये क्या करता है बच्चों, यहाँ पर अटैक कर लेता है और ये बन जाएगा आपका, ये कलर डाई बन जाएगी, <clears throat> yellow colour की पिग, येलो कलर का पिगमेंट बन जाएगा। इसमें एक्सटेंडेड कॉन्जुगेशन होता है और ये फिनॉल के केस में बच्चों यहाँ ऑरेंज कलर की डाई बनती है, तो येलो पिगमेंट आ जाएगा आपका, ये है येलो कलर का। ये आपके पास एजो कपलिंग रिएक्शन के नाम से जाना जाता है, इसको एजो कपलिंग रिएक्शन बोलते हैं इसको। और दूसरा ध्यान रखना है इसमें <clears throat> mild acidic medium में होता है ये, ठीक है बच्चों। तो ये हमारे पास बेंजीन डाइजोनियम सॉल्ट की रिएक्शन, एजो कपलिंग रिएक्शन, पीला रंजक बन जाएगा, सेकंड आंसर आ जाएगा आपका। C H three M G B R C O two reaction करेगा, तो देखिए बच्चों ये है सी ओ टू और C H three M G B R में आपके पास ये न्यूक्लियोफाइल है, तो इस पर आपके पास नेगेटिव आ रहा है, इस पर पॉजिटिव आ रहा है, ये अटैक कर लेगा इसके ऊपर, तो ये बच्चों बन गया सी एच थ्री सी, यहाँ आएगा ओ एम जी एक्स, इस कार्बन पे जुड़ गया आपका, और इस नेगेटिव के जुड़ गया आपका ओ एम जी, तो ये न्यूक्लियोफिलिक एडिशन हो गया। सेकंड आंसर आपका करेक्ट जाएगा बच्चों, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन।
Which of following true statement is aniline does not undergo the Friedel Craft reaction. ये तो ट्रू स्टेटमेंट है बच्चों, क्योंकि एनिलिन क्या करता है, एसिड बेस रिएक्शन कर लेगा, ये एनिलिन होता है, और फ्रीडल क्राफ्ट में क्या होता है, लुईस एसिड होता है, और लुईस एसिड की रिएक्शन इसके साथ में हो जाती है। तो यहाँ पर आपके पास में क्या बन जाता है, <clears throat> जैसे मैं लुईस एसिड ले लिया A L C L three, तो ये बन जाएगा आपका एन एच। अब देखिए रिंग यहाँ पर डीएक्टिवेट होना चालू हो जाएगी, तो पहला आपका फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन नहीं शो करेगा। Ethyl amine is soluble in water when where the aniline is not, ये एच बॉन्डिंग कर लेता है, एरोमेटिक में स्टेरिक हिंड्रेंस आ जाती है, ठीक है बच्चों, तो एच बॉन्डिंग का ये सोल्यूबल हो गया पानी में। PKB of aniline is more than that of methyl amine. देखिए पीकेबी एनिलिन का क्या ज्यादा है, इसका मतलब है <clears throat> केबी क्या है इसका बच्चों, केबी क्या हो गया इसका, कम हो गया एनिलिन का, और केबी कम का मतलब मेथिल, मेथिल एमिन जो है आपका ज्यादा बेसिक हो गया, ये भी करेक्ट है, तो ऑल आर करेक्ट. देखिए पहला aniline Friedel Craft reaction show नहीं करेगा, और एथिल एमिन जो है पानी में ज्यादा घुलता है, एनिलिन नहीं घुलता है, और इसका हम रीजन एच बॉन्डिंग बता सकते हैं। एलिफेटिक वालों में, एरोमेटिक में एच बॉन्डिंग ज्यादा इफेक्टिव नहीं होती, और पीकेबी, और यहाँ अपन देखें मेथिल में एलिफेटिक एमिन जो होते हैं एरोमेटिक से ज्यादा बेसिक होते हैं, तो इसका केबी ज्यादा है और इसका केबी कम है, तो ये भी बोल सकते हैं, क्योंकि देखिए पी के बी जो होते हैं ना इन्वर्सली प्रोपोर्शनल केबी होते हैं। देखिए बच्चों ये N N O two H C L बन गया, तो ये आपके पास जीरो डिग्री लो टेम्परेचर पर ये एनिलिन बन रहा है, तो ये आपका एरोमेटिक जो है एमीन होते हैं उनके एक मेन रिएक्शन होती है, इसको बोलते हैं डाइएजोटेशन रिएक्शन। तो फोर्थ आपका करेक्ट हो जाएगा। डाइएजोटेशन रिएक्शन में हमको क्या करना बच्चों, ये एन टू और ये बनेगा C L minus, diazonium salt बन जाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, एरोमेटिक एमीन का मेन फीचर है, मेन कैरेक्टरिस्टिक रिएक्शन है। Maximum dipole moment, dipole moment जो है वो ई एन पे डिपेंड करता है। अब देखिए मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एल एटम का ग्रुप कौन सा आपके पास एल्कोहल आ रहा है, तो सेकंड आ जाएगा आपका। एल्केन तो ऑलमोस्ट नॉन पोलर होते हैं बच्चों, तो ये हमारा थर्ड आंसर करेक्ट हो जाएगा। डाइपोल मोमेंट में कई फैक्टर अपन डिसाइड कर सकते हैं, तो यहाँ पर वैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से पता चल रहा है, ये OH और NH2 दोनों में पता चल रहा है कि एल्कोहल क्या होते हैं, ज्यादा डाइपोल मोमेंट रखते हैं एमीन से भी।
A compound Z with molecular formula C4H11N react with C6H5SO2Cl to give the solid insoluble in alkali. Insoluble in alkali मतलब एक सॉलिड देता है which is insoluble, थोड़ा ध्यान रखिए, which is insoluble in alkali, identify Z। थोड़ा सा लैंग्वेज यहाँ पर सही कर लीजिए क्वेश्चन पढ़ने में, जो सॉलिड बनेगा वो इनसॉल्युबल होना चाहिए एल्कली। इसका मतलब देखो 1 डिग्री वाला जो बनता है बच्चों वो क्या होता है, सॉल्युबल होता है, और 2 डिग्री वाला क्या होता है वो इनसॉल्युबल होता है। तो 2 डिग्री एमीन देखिए आपके पास ये फर्स्ट आ जाएगा, और ये 1 डिग्री वाला इसका तो सॉल्युबल होता ही होता है, और 3 डिग्री तो रिएक्शन ही नहीं करता है आपके पास, हिंसबर्ग रिएजेंट से रिएक्शन ही नहीं कर पाता है। तो हमारे पास first answer is correct. Which of following on hydrolysis form acetic acid. देखिए बच्चों C H three C N जो होता है इसका कंप्लीट हाइड्रोलाइसिस करते हैं एसिडिक मीडियम, तो ये बन जाता है C H three C double O H, और पार्शियली करते हैं तो एमाइड बन जाता है। तो थर्ड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। H N O three H two S O four, तो यहाँ पर आपको पता चल गया कि इलेक्ट्रोफाइल आपके पास है एन ओ टू पॉजिटिव है, तो ये पैरा पे अटैक कर लेगा, पैरा भी बनता है इसमें, लेकिन इसे मेजर पूछा है, बनते सारे हैं, ये भी बनता है, तो थर्ड आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा बच्चों। थर्ड आंसर सही है, क्योंकि मैंने बताया भी तो परसेंटेज भी 51 बनता है, ये तो ये बनता है 47%, ये 2% बनता है आपका। Which of following is 3 degree amine. अब ये देखो नेम से आप 3 डिग्री एमीन, एन मेथिल साइक्लोहेक्सेल हेक्सेन एमीन बोल रहा है, एन मेथिल साइक्लोहेक्सेन एमीन, ये आपका 2 डिग्री हो गया। टर्सरी ब्यूटिल एमीन ये बच्चों 1 डिग्री हो गया। ट्राई मेथिल एमीन ये आपका 3 डिग्री हो गया। ट्राई मेथिल एमीन का मतलब है ये ट्राईमेथिल एमिन है, ये थ्री डिग्री एमिन है आपके पास। फिर N methyl aniline, N methyl aniline का मतलब है कि एनिलिन आपने ले लिया एन एच, और यहाँ आपके पास क्या आ जाएगा, सी एच थ्री आ जाएगा, तो ये है एन मेथिल एनिलिन। फिर टर्सरी ब्यूटिल एमिन जो है, टर्सरी ब्यूटिल एमिन आप समझ गए बच्चों, वन डिग्री एमिन है ये, ये वन डिग्री एमिन है आपके पास। और एन मेथिल साइक्लोहेक्सेन एमिन, देखिए साइक्लोहेक्सेन एमिन आपके पास, ये साइक्लो, और यहाँ पर एन, एन एच जोड़ के, और ये मैं जोड़ देता हूँ सी एच थ्री, ये एन मेथिल साइक्लोहेक्सेन एमिन हो गया, तो ये आपका टू डिग्री है, तो थ्री डिग्री आपका थर्ड आंसर आ जाएगा। स्ट्रक्चर बना के एक बार चेक कर लीजिए। एसिटेमाइड लिया बच्चों, P two O five percent A बना, एसिटेमाइड होता है C H three C O N H two. अब ये आपके पास पी टू फाइव है, डिहाइड्रेटिंग एजेंट है, इसकी प्रेजेंस में हीट करेंगे तो ये बनेगा C H three C N, और ये आपका रिडक्शन हो जाएगा, रिडक्शन, तो ये बन जाएगा C H three C H two N H two. तो फर्स्ट आंसर आपका आ जाएगा बच्चों, बिल्कुल सिंपल सा क्वेश्चन है। Which of following है the highest P K A value? Highest P K A, देखिए यहाँ पर अपन कहते हैं रिलेटिव बेसिक स्ट्रेंथ लेते हैं, तो वो क्या आता है के बी के डायरेक्टली, पी के बी और पी के ए के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल। तो पी के ए वैल्यू हाईएस्ट बोल रहा है, इसका मतलब बेसिक स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा बेसिक जो नॉर्मली मीनिंग क्या होता है बेस, वाटर में या एल्कलाइन उसमें एक्वस मीडियम में होता है। तो सेकंड आंसर आपका आ जाएगा, टू डिग्री एमिन ज्यादा बेसिक हो जाएंगे। The reagent which does not give acid chloride on the treating with the carboxylic acid is, कौन सा अभिकर्मक कार्बनिक अम्ल से क्रिया कर अम्ल क्लोराइड नहीं देगा? देखिए कार्बोक्सिलिक एसिड से रिएक्शन करवाते हैं, यहाँ ये OH रिप्लेस बच्चों SOCl2 में Cl से हो जाएगा, यहाँ पर PCl5 में भी Cl से हो जाएगा, PCl5 में PCl3, PCl5 सब में OH रिप्लेस बाय Cl, लेकिन Cl2 में बच्चों नहीं होगा। इसमें आपके पास अल्फा हाइड्रोजन जो होते हैं ना, alpha H containing acid H V Z reaction show करते हैं, तो उसमें ये आ जाएगा। तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। तो यहाँ आप SOCl2, PCl3, PCl5 ये कोई भी ले सकते हैं, और ये बन सकता है RCOCl।
In a set of reaction propionic acid yielded a compound D, the structure of D would be. दिए गए प्रोपियोनिक अम्ल के विक्रिया समुच्चय में एक यौगिक डी प्राप्त होता है, तो डी की संरचना क्या होगी? देखिए यह प्रोपियोनिक एसिड SOCl2 करवाया बच्चों, तो सबसे पहले आपको मिल जाएगा यहाँ Cl, ये बन गया आपका B बन गया B। फिर आपके पास में NH3 से रिएक्शन कराएंगे तो ये बनेगा CH3 CH2 CO NH2, ये बनेगा आपका C। फिर आगे रिएक्शन हो गया आपकी हाफमान ब्रोमामाइड रिएक्शन, तो ये CO group आपका गायब होगा, ये बनेगा CH3 CH2 NH2, ये हो गया D। तो CH3 CH2 NH2, third answer is correct. Hofmann bromide reaction का लास्ट स्टेप आ जाएगा आपका, <clears throat> स्टेप रिएक्शन हो गई। Hofmann bromamide degradation reaction is shown by, अभी बताया था Hofmann bromamide reaction is given by the amide compound, second answer is correct. ये आपका एनिलिन हो गया, नाइट्रोबेंजीन है, ये बेंजिल एमिन हो गया, तो ये रिएक्शन मेन किसकी होती है, एमाइड की होती है। अब एलिफेटिक भी हो सकती है, एरोमेटिक भी हो सकती है। रिएक्शन कराते हैं Br2 के साथ in presence of basic medium which give the amine, 1 degree amine. Acid anhydride on the reaction with primary amine gives, ये है एमीन। तो बच्चों ये आपका है लिविंग ग्रुप, ये न्यूक्लियोफाइल है, इस पर अटैक कर लेगा तो प्रोडक्ट बनेगा R C O N H R, तो ये बन गया आपका 2 डिग्री एमाइड, 2 डिग्री एमाइड बन जाएगा बच्चों। तो ये हमारा 2 degree amide, first answer is correct. ये आपकी एसाइल एनएसआर रिएक्शन हो गई। Which of following amines can be prepared by Graham-Bell phthalimide synthesis?
देखिए ग्रेम्बिल थैलिमाइड से हम क्या प्रिपेयर कर सकते हैं, ओनली वन डिग्री एमीन और उसमें भी aliphatic can be prepared in good yield. तो आइसोब्यूटिल एमीन देखो बच्चों, ये बना सकते हैं अपन, वन डिग्री एमीन है। एन मेथिल एमीन, बेंजिल एमीन आ गया, ये ये नहीं कर सकते, एनिलिन नहीं कर सकते, ईथर नहीं कर सकते। तो फर्स्ट आंसर आ गया only one degree aliphatic amine can be prepared by Gamble synthesis in with a good yield. अब आपको पता है इसमें रिएक्शन हम थैलेमाइड से स्टार्ट करते हैं, फिर पहले केओएच की रिएक्शन कराते हैं, फिर हम यहाँ एलिफेटिक हेलाइड लेते हैं, एल्किल हेलाइड, और फिर उसके साथ एनएसआर रिएक्शन होकर के और हाइड्रोलाइसिस एल्कलाइन होने के बाद लास्ट में आपके पास एलिफेटिक वन डिग्री एमीन जो है गुड यील्ड में मिल जाते हैं। Which of following reaction belong to a electrophilic aromatic substitutions reaction? <clears throat> The diazotation of aniline reaction. देखिए ये यहाँ पर कोई एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन नहीं है। एसाइल ऑफ एनिलिन, एनिलिन का एसिलीकरण ये भी नहीं है आपके पास में। Methylation of one degree amine, one degree amine की मिथाइलेशन करवाएँ तो ये भी नहीं होगा। Coupling reaction of aryl diazonium salt ये हो जाएगा बच्चों। कपलिंग रिएक्शन में देखिए हमारे पास क्या होता है, एनिलिन की रिएक्शन जैसे हमने करवा दी डाइएजोनियम सॉल्ट से, तो ये क्या करता है, इस पैरा पोजीशन में अटैक कर लेता है, तो रिएक्शन होती है E S R electrophilic substitution reaction, और यह एक कलर्ड सब्सटेंस बन जाता है, कलरफुल डाई बन जाती है। तो coupling reaction the example of a E S R electrophilic aromatic substitution बोल दो, या इलेक्ट्रोफिलिक एरोमेटिक सब्स्टिट्यूशन बोल दो, एक ही बात है। करेक्ट और decreasing order of basic strength पूछ रहा है। देखिए H two N H three O H N H two minus, तो देखिए सबसे पहले एनाइंस ले लीजिए, एनाइंस जो होते हैं अच्छे बेस होते हैं, और उसमें भी नाइट्रोजन जो होता है अच्छा बेस होता है क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम होती है। उसके बाद में N H three H two, तो फर्स्ट आंसर आपका आ रहा है।
Which which of reagent are used for the reducing nitrobenzene into aniline? Nitrobenzene बच्चों जैसे आपके पास है और इसको कन्वर्ट करना है एनिलिन में, तो यहाँ रिड्यूसिंग एजेंट देखिए एस एन एच सी एल हो सकता है, एफ ए एच सी एल हो सकता है, एच टू पी डी हो सकता है, ये सब कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड कन्वर्ट नहीं करेगा बच्चों, ये नहीं करेगा। ये देखो ये जो है ना इसको कन्वर्ट कर देता है <clears throat> उसमें एजोबेंजीन में, ये कन्वर्ट करता है एजोबेंजीन में कन्वर्ट, लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। ये क्वेश्चन आया हुआ भी एग्जाम में। नाइट्रोबेंजीन को एजोक्सीबेंजीन में, मतलब एजोबेंजीन में कन्वर्ट कर देता है लिथियम एल्यूमिनियम हाइड्राइड। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड जो है हमारे करेक्ट है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, तो सेकंड आंसर जाएगा आपका correct. The end product of the following series of the reaction. देखिए सबसे पहले C H three N O two, देखिए यहाँ आपके पास क्या है, ई डी जी है, ई डब्ल्यू जी है, तो इलेक्ट्रोफाइल किसके अकॉर्डिंग जुड़ेगा बच्चों, ये जुड़ेगा आपके पास में ई डी जी के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आपके पास सबसे पहले ये आ जाएगा बी आर, इसके बाद में इसका रिडक्शन हो जाएगा, अगला स्टेप ये बनेगा आपका ए, रिडक्शन करा देंगे, रिएक्शन कराने के बाद में आपके पास आ जाएगा बच्चों एन एच टू। फिर डाइएजोटेशन हो गया आपके पास, डाइएजोटेशन से ये बन जाएगा आपका N two C L minus C हो गया। अब अगला स्टेप आपका रिडक्शन का स्टेप आ गया। रिडक्शन के बाद में बच्चों ये डायरेक्ट है, यहाँ आपके पास बेंजीन में कन्वर्ट हो गया, ये रिड्यूसिंग एजेंट हो गया, ये डी बन गया आपका। इसके बाद में अगला स्टेप आपका KMnO4 alkaline medium में ऑक्सीडाइजिंग एजेंट हो गया, इसको एसिड में कन्वर्ट कर देगा ये, तो ये आएगा सी डबल ओ एच और ये आ गया बी आर. तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। सीक्वेंस रिएक्शन है, मिक्स, जैसे अब आपने ऑर्गेनिक काफ़ी पढ़ ली है तो मिक्स क्वेश्चन है मेरे हिसाब से, ये कोई ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं, इजी क्वेश्चन है।
Two reactions are given below, A R N two X C A two C L H C L. ये आपका है बच्चों सैंडमेयर रिएक्शन है, सैंडमेयर रिएक्शन। इसके बाद में नीचे वाली रिएक्शन है, ये गाटरमान रिएक्शन है, गाटरमान रिएक्शन। अब आपको पता है प्रैक्टिकली यील्ड जो आता है इसमें सैंडमेयर में ज्यादा आता है, इसमें मोर यील्ड आता है, मोर यील्ड, और इसमें आता है लेस यील्ड। अब इसमें कारण क्या है, जैसे कॉपर है बच्चों, या कॉपर का पाउडर होता है, ऊपर वाले में सॉल्यूशन स्टेट में रिएक्शन आ रही है, सॉल्यूशन स्टेट में आपके देखिए इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर इजीली होता है, तो रिएक्शन भी इजीली होती है, प्रोडक्ट बहुत ही अच्छी यील्ड में बनता है और एन टू आपका साइड प्रोडक्ट बन जाएगा। और यहाँ पर आपके पास साइड प्रोडक्ट जो है वो ज़्यादा बनते हैं, सी you x भी बन रहा है या एन टू बन रहा है, तो गुड यील्ड नहीं बन पाएगी इसकी ए आर सी एल की। तो आपका first will get the maximum percentage of product A आपका आ जाएगा answer correct. Rosenmund reaction is, Rosenmund reaction आप बत-, जैसे एसिड क्लोराइड जो होते हैं वो P D B S O four के प्रेजेंट पी डी कैटलिस्ट हो गया, ये कैटलिस्ट पॉइजन हो जाएगा बच्चों, कैटलिस्ट पॉइजन है ये। तो ये क्या करता है, इसको कन्वर्ट कर देता है एल्डिहाइड तक, और एल्डिहाइड की प्रिपरेशन मेथड है रोजेनमुंड, फेमस रिएक्शन है। तो ये फर्स्ट आंसर आपका आ जाएगा। ये आपकी जो रिएक्शन आ रही है C O C L A L C L three, ये फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन बेंजीन की आ रही है, फ्रीडल क्राफ्ट एसाइलेशन बोल सकते हो आप इसको। फिर ये आपके पास आ रही है एच वी जेड रिएक्शन, ये फ्रीडल क्राफ्ट रिएक्शन हो गई है। ये आपका एच वी जेड रिएक्शन हो गया है। और ये स्टीफन रिडक्शन हो गया बच्चों, पहले स्टीफन रिडक्शन है, फिर पार्शियली आपका रिडक्शन हो जाएगा स्टीफन और फॉलोड बाय रिडक्शन हाइड्रोलाइसिस, तो आपका फर्स्ट आंसर चला जाएगा। अब हम आगे बच्चों लास्ट क्वेश्चन में, through which of the following reaction number of, through which of the following reaction number of carbon atom can be increase in the chain. Carbon की चेन में कार्बन बढ़ाने हैं आपको, तो ग्रिनार रीजेंट ले लीजिए, ग्रिनार, ग्रिनार्ड, ग्रिग्नार्ड रिएक्शन या ग्रिनार रीजेंट बोल दीजिए, आर एम जी एक्स जो होता है ना, ये आपके पास एल्किल ग्रुप क्या करता है, कार्बन की चेन में चेन बढ़ा सकता है। जैसे मान लो आप CO2 की रिएक्शन ही करा रहे हो आप इसमें, तो CO2 की रिएक्शन भी कराओगे तो इसमें कार्बन आपका बढ़ के ही आएगा प्रोडक्ट। देखो R C double O H product बनेगा आपके पास, तो यहाँ एक कार्बन आपका बढ़ गया। इस तरह से बहुत सारी रिएक्शनों में आप कार्बन यदि बढ़ाना चाहते हो तो ग्रिग्नार्ड रिएक्शन या ग्रिग्नार्ड ग्रिग्नार्ड रीजेंट को यूज कर सकते हो। तो फर्स्ट आंसर आपका करेक्ट हो जाएगा। तो होप करता हूँ बच्चों आपका पेपर काफ़ी अच्छा हुआ होगा। मैंने एनसीईआरटी बेस्ड पेपर लिया है, कोई एक आधा क्वेश्चन थोड़ा सा हो सकता है कि ऑर्गेनिक में मिक्स प्रॉब्लम बनती है, ठीक है बच्चों। तो एक्सपेक्ट करता हूँ आपने बहुत अच्छा स्कोर किया होगा और मैंने पूरा एक्सप्लेनेशन जो है पॉइंट टू पॉइंट करने की कोशिश करी है। होप करता हूँ कि सब लोग अच्छा कर रहे हैं और लास्ट पेपर बचा है, आप और अच्छा करें। ओके बच्चों, thank you, जय जय CLC.